नमस्कार साथ हैं मैं प्रियंका गुप्ता लरें टुगेजर पर आप सबस्कार करती हूँ कैसे हैं आप सब लोग बच्चों ने भी एकलब मॉडर रेजी देशी स्कूल में फॉर्म फिल किया है वो सारी अपनी तयारी कर रहे होंगी बिना अपना टाइम बेस्ट किये हुए ठीक है जैसा कि हम लोग administrative aptitude complete कर चुके हैं ठीक है इसके बाद आपकी जो act की classes है वो भी complete हो गई है आपकी GS और GK चल लगी है जो education से related है ठीक है उसी का आज एक topic है समगर सिच्छा अभियान और PM पोसर ये आपकी important schemes है इनसे question बनते हैं आपकी और ये education से related है जैसा कि आपक आपका जो GS और GK आएगा उसमें लिखा है special reference to education तो ये सारी schemes आपको पता होने चाहिए तो हम लोग दिरे दिरे ये सारी complete करते हो चलेंगे इसके आद आपकी ICT की classes चलेंगे तो उसको भी हम लोग complete करेंगे ठीक है डेली आपके alternate day पे classes होते रहेंगी इसके अलावा आपकी कल से Hindi और Reasoning की भी classes स्टार्ट हो जाएंगे ठीक है और हम लोग 15 सितंबर के बाद अपने MCQs बगारा स्टार्ट करतेंगे करना ठीक है तो आप लोग पढ़ते रहें सारी चीजे आपके साथ मैं भी काफी मैनत कर रहे हूं कि कोई भी चीज छूटे ना आपकी अच्छे से तायारी हो जाए मैं अम लोग होस्टर बॉर्डन को लेके चल रहे हैं लेकिन जैसे की कॉमन टॉपिक है आपका GS और GK का आपको पता है कि जितने भी पोस्ट है आपकी बाइस प्रेंस्पल है ठीक है इसके लाबा टीजीटी है पीजीटी है और होस्टर बॉर्डन है इसक में यह कॉमन टॉपिक है यह आपका सब के लिए बरावर है तो सारे लोग इसकी क्लासिस देख सकते हैं ठीक है तो स्टार्ट करते हैं तो आज हमको क्या पढ़ेंगे समगर सिच्छा अभ्यान और पीम पोसर यह दो स्कीम्स हैं इनके बारे में आज हम लोग अच्छे से ज इसको क्या बुलते हैं र-m-s-e ठीक है? क्या बुलते है? और सिच्चक सिच्छा जिसको बुलते हैं Tem &at Teacher Education है इसे राष्ट्य माद्मिकல सिच्छा भ्यान ठीक है? तो ये बी SAA है, राष्ट्य माद्मिकसिच्छय भ्यान! teacher education है, इसे किसे secondary education जो आपकी है? उससे relate करते हैं यह सारी चीज है कि पूरवर्ती प्रयोजीत युज्राओं को उचल्व कर दो हजार 18 में इसकूली सिच्छा के लिए एक क्रत्स प्रयोजी युजना शुरू द्ग घई गई तो इन सब अन्च को मिलने एक सबने मिलने फिर्ट। के लिए 2018 में समग्र सिच्छा स्टार्ट की किसके लिए आपके जो सेकेंडरी एजुकेशन होती है मलच आपको जैसे आपके जो एकलब सेकेंडरी एजुकेशन बच्चे हैं तो यह अपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है ठीक है यह प्रियस्कूल से बारवी कच्छा तक फैले सिच्छा चेत्री के लिए व्यापक कारकरम है कब से कब तक प्रियस्कूल जो आपके प्रियस्कूल से लेके बारवी तो आपके ये वारेस में भी तो ख्लासे से कब तक हैं 6 से 12 तक ठीक है और इसका उद्देश स्कूली सिच्छा के सभी स्तरों पर समावेसी और समान गुरुबत्ता वाली सिच्छा सुनिश्चित कराने हैं और समावेसी और समान का क्या हो गया इंक्लिउजिव जिसको हम लोग बोलते हैं इंक्लिउजिव एजुकेशन मतलब जितने भी बच्चे हैं कोई भी जात से हैं धर्म से हैं कोई अलग एरिया से बिलोंग करते हैं सबको एक जगा एक साथ मिलाके उनको सिच्छा प्रोवाइट करवाना ठीक है और गुरुबत्त में सुधार के लिए राज्यों और केंद सासित प्रदेशों को समर्थन देना है ठीक तो राज और केंद साथ मिलके दोनों ही इस योजना पर काम करते हैं यह योजना सिच्छा के लिए सतत विकास लच्छ SDG 4 अब हम लों ने एक बार जब चाइल्ड मॉर्टिली रेट चीज भी आपको जानना भहुत जरूरी है तो उसमें जो गोल नमबर चार था उसके अनरूप है वरना उसको ध्यान मिलके किया गया है अब समावेशी और न्याय संगत गुडवत्तापूर और समग सिच्छा स्कूली सिच्छा सुनिशित करने के लिए इसे राश्टी सिच बेरी हो पर काम कर रही है तो इस लिए सारे लोग मिलके सिच्छा को और अच्छा बनाने के लिए एक साथ मिल की ही काम करेंगेarten थिक है को अब मैने के में और समिच्छी सिच्छानीते अब्जेक्टिव है या उद्देश है तो उनको पूरा करने के लिए ऐसे से भी काम करें बच्चों को निसूल को अनिवार सिच्छा का अधिकार अधनियन 2009 के कार्यानोर में राज्यों को समल्थन करना तो किसका समल्थन करेंगी जो आपका RTE है 2009 जिसमें बोला गया है कि 6-14 साल के बच्चों को निसूल को सच्छा सिच्छा दी जाएगी ठीक है प्रारंबिक बच्चमन देखवान और सिच्छा पर ध्यान दे मलब जो आपकी ECC होता है अर्ली चाइल्धूड केर और एजूकेशन उसमें क्या है कि जैसे आपका NEP है ठीक है जो लोंने NEP की क्लास न स्कूल से जाने के पहले बच्चों को एक अलगी environment प्रोवाइड करवाय जाएगा ठीक है उसके बाद उनकी क्लास एक क्लास दो स्टार्ट होगी ऐसा NEP 2020 कहती है ठीक है बुनियादी साफचर्था और संक्यात्मक पर जोर जो आपकी foundation, literacy, numeracy है बच्चों को उनका जैसे वो कोई दुकान पर सामाल लेने गए हैं मालों पांच रुपए लेके गए ठीक है तो उनको यह पता होना चाहिए कि अगर उन्हों तीन रुपए की सामाल लिये तो उनके कितने रुपए बापस होंगे ठीक है यह सुरुवाती बच्चों का जब दौर होता है उसमे कर दिये ठीक है तो बच्चों को इसी सा ज्यान होना चाहिए इसके चात्रों में 21 सदी के कौशल प्रदान करने के लिए समगर एकिकरव समावेशी और गतिविती आधारित पाठकरव सिच्छा सास्त पर जोर देना चाहिए बच्चों को एक्टिविटी के द्वारा सिखान बहुत सारे बच्चे हैं इनको कोई प्रक्टिकल करके दिखाना पड़ेगा तो मतलब जैसे जैसे बच्चे की नीड है उस प्रकार से आप बच्चों को सिखाएंगे ठीक है गुरवत्ता पूर सिच्छा का प्राभान और चात्रों के सीखने के परड़ामों को बढ़ाना म इसको सिलाई बुनाई कडाई आना चाहिए लड़का है तो यह बिजनेस ही करेगा या कुछ भी तो यह सब चीजों को भी आप बैसे भी आप लोग देखा है कि अब सिच्छा की वज़े से ही कितनी सारी चीज़े हैं यह सब चीज़े खतम भी वह रहें लेकिंगे बहुत स चीजों को कम करना चाहिए ऐसा नहीं है कि जैसे बहुत से जगाँ पर मैंने देखा है आप लोग ने भी देखा होगा आप लोग भी समाज या एरिया से आते हैं वहां पर ऐसे सब चीजें होती है ठीक है क्या होता है कि इसे मानलों अपने घर में मम्मी की तवियत हराब है ल ममिक तवियत खराब है वही खाना बनाएंगी चाहिए तवियत खराब है कुछ भी है ठीक है उससे कोई नहीं है ठीक है यह बना हुआ है कि पूरस्दान देश है तो यह सब चीजों को ही यहां पे खतम करने की बात किए क्योंकि हम लोग बच्चों को यह सब चीजे सब्सक्राइब बनाव जिसको डाइट बोलते हैं का सुद्री करना वल्लब जो सिचक जाएंगे पढ़ाने के लिए उनको कहीं न कहीं से ट्रेनिंग प्राप्ट होनी चाहिए इसकोली सिच्छा प्राप्धानों में सुरच्छित सरच्छित अनकूल सिच्छड वातावरण और नेउन्तम मानक सुनिश्चित करना इसके अद्विवस्चा इस सिच्छा को बढ़ावा देना वोकेशनल एजूकेशन पे भी काम करना ये सब समझ सिच्छा में बताये गया इसके अबजेक्टिव है ठीक है अब क्या क्या चीजे लागू नहीं इंटर्वेंशन नहीं इस योजना के अंतरगाद स्कूली सिच्छा के सभी इस्तरों पर बुनियादी धांचे के विकास और अभधारर सहीत सारभों में पहुंच मूलू सारच्छा साक्षरता और संख वेसी सिच्छा सबको साथ में लेके सिच्छा ली जाए गुडवत्ता और नवीनता क्वाल्टी हो सिच्छा में और नवीनता मतलब जिसे आज कर देखो आप चांद पर हम लोग पहुंच गए तो कहीं ना कहीं ये क्वाल्टी और जो नवीनता है उसकी वज़े से ही आर्टी में जो भी पात्रता है बोलेगे उस पे काम करना ECC के लिए समर्थन करना ECC के अभी बात की जो प्रारंबिक एज में बच्चे होते हैं बलब NEP जिलोंने क्लास देखी उनको अच्छे समझ में आ रहा होगा कि ECC में बताया गया है कि बच्चे सबसे पहले आज सा environment मिलेगे वो अपनी मर्जी से खेलेंगे फुदेंगे सब कुछ एकदम से उनको पढ़ाई नहीं दी जाएगे हां लेकिन तीन साल से बच्चे स्कूल जाने लगेंगे इस पॉल्सी के according इसके द्वेवसाइक सिच्चा खेल और सारी रिक सिच्चा सिच्चक सिच्चा और प्रिशिच्चड को सुद्रण बनाना निगरानी कारकरम प्रबंदन और राश्ट्री घाटक ठीक है इसके अधर नेपी की क्या recommendation है कि समगर सिच्चा इससे मिलके काम कर रहा है तो नेपी HPC का प्राबधान होलिस्टिक प्रोग्रेस कार्ड एक बनेगा जिसे मैंने आपको एनीपी बढ़ाया था 360 बच्चे का मुल्यांकन किया जाएगा मतलब उसके सारे पहलों पे मुल्यांकन किया जाएगा उसके फिचकल डवलमेंट पे मेंटल डवलमेंट पे ठीक है उसके म पोर्ट कार्ड बनेगी बाकाइदा सीखने के परड़ामों के साथ साथ बच्चों के संक्रमन पर नजर रखने की सुरुआत ठीक इसके बाद चरणबर तरीके से मादमी को वरिष्ट मादमी इस तर पर योग परामस दाताओं को सामिल करना मतलब जो भी कांसलर से इसके बाद जो गयल हिंदी भासी राज्यों के लिए भासा सिच्च को भी विवस्तर करना आपने देखा है कि लेंगविज के टीचर होते हैं आपके जिसे मराथी हो गया ठीक है और तमिल है कंणर है तो इनके लेंगविज टीचर होते हैं कि जहां पर हिंदी नहीं बोली जाती है तो उनके लिए वह बच्चे भी तो उसी धारा में जोड़ने एक मेन स्ट्रीम जो इंक्लिउजन की बात कर रही है ऐसे से तो वह कैसे आएंगे यह सब चीजियों को करके ही ठीक है चलता भी है आपके के भी बगारा में इस सब होता है 16 से 19 वर्स के आई वर्ग में OAC के लिए सहायता ठीक है इसके परक की पत्विदियों के प्राभधान अब एक बनाए गया है कि किसके थुरू हम लोग assessment मतलब मुल्यांकर करेंगे बच्चों का तो एक अलग से इसकी तो आपको और अच्छे सौन में आएगा तो उसके थुरू बच्चे का मुल्यांकर किया जाएगा इसके CWSN बालकाओं के लिए अलग बजीफा का प्राभधान CWSN बालकाओं का क्या मतलब हो गया है जो CWSN भी जो आपका early childhood care and education है उससे ही relate करता है तो जो उसमें बालकाओ आती है उसके लिए अलग से प्राभधान किये गए ब्लॉग इस तर पर किये हैं CWSN और संस्थान के पैचान का प्राभधान मतलब है इनके अलग से केंदर भी खोले गए है ठीक है ब्लॉग लेवल पे आपके district लेवल पे इसके आवासी चात्रवासो केजी वीवी आदिसा स्कूली सिच्छा सुद्धाओं का विस्तार करना के सिक्या कस्तूर्वा गांदी बाल का विध्यालेज है उनको बहाना ठीक है वेवसाइक सिच्छा में हाव एम स्पोक मॉडल का प्राभधान करना इसके इसमार्ष कच्छा के लिए प्राभधान और दीच्छा के लिए सा समग शिच्चा के तहर्ट EFC ने 2021-2225-26 तक पांच वर्सों की अविदि में 2,94,283 करोड कुल परिवए को मंजूरी दिये हैं, तो आपका देख सकते हैं, यहां 2021-2026 तक इतने करोड रुपे दिया गया है, इस सब पर काम करने के लिए, ठीक है, अब में हाइलाइट क्या है, स सिच्चा का सारभौमी करड करना, मतलब सारभौमी करड का मतलब क्या है, कि जितने भी इलाके हैं, भारत के जितने भी एरिया है, चाहिक कैसे भी है, आदिवासी एरिया है, स्टी, स्टी से है, या फिर जहां पर सिच्चा पहुँचना असंबव है, वहां भी सब को एकिकरत दरश्ट को बनाने के लिए प्रारंबिक मादमिक सिज्जा में सम्मंदित विविन पूर्व कारकुर्म पहलों को एकिकरत करना है। बड़ता में सुधार कैसे होगी जब हम एजुकेशन क्वालिटी प्रोवाइड करेंगे बच्चों को ठीक है। राश्टिय मादमिक सिज्जा अभ्यान जिसको आरेम ऐसे बोलते हैं कि ये सेकेंडरी एजुकेशन के लिए बनाई है। बादमिक सिज्जा को कवर करने के लिए सेसे का विस्तार किया गया है जिसका उद्देश मादमिक सिज्जा की पहुँच और गुर्वता को बढ़ाना है। तो ये अलग से ही प्रोग्राम चलता है सेकेंडरी एजुकेशन के लिए बन्यादी धांची का विकास तो कच्छाओं, पुस्तकालों, प्रियोग, सालाओं, सोचालों, सहीत आवस्यक बन्यादी धांचों के निर्मार का सवर्तन करना है। इसके अद्मिड्डे मिल, इसकी ये सब भी चलाना वा, इसके ध्यान देना, ये सब चलते भी हैं बच्छों को अच्छा पोसर प्रदान करने के लिए, बच्छों की हेल सहीर है इसके लिए। करेंगे, कुछ नया करने की कोसिस करेंगे, सिच्छा में इस सब भी ध्याम दिया जाएगा, ब्रिज पाठ क्रम्। अब ये bridge platform क्या होता है? ऐसा होता है कि बहुत सारे area होते हैं, बहुत से बच्चे हैं जो नहीं पढ़ सकते हैं किसी बज़े से या किसी कारफ से नहीं पढ़ पाएं, तो उनके लिए bridge course चलाया जाता है, उसमें क्या होता है? कि उनको classes अलग से चलती है, जो normal बच्चे हैं, ज कि ऐसे से राज्यों केंद्सासर प्रदेशों को उनकी विशिष्ट आवसरताओं, प्राथ्मत्ताओं के आधार पर हस्थेप करने के लिए लटचीला फंड प्रदान करेगा, जो भी चीजे चल लई हैं, केंद्र में, केंद्सासर प्रदेश में कहीं भी, तो उसके लिए तो उसको भी ध्यान दिए तो उसको सिच्छा से जोड़के सिखाये जा जिसके की और अच्छे बच्चे बनके निकले समाज में और अच्छा काम करें ठीक है यह साइक सिच्छा वो केसनल एडिकेशन की आतर बात शीची गई है तो यह सब ध्यान दिया रहा है तो यह में पोसर सकती निर्मार ठीक है इसकूल से चलाएगी यह किसलिए चलाएगी यह में बच्चों के खाने पीने को लेके चलाएगी जो बच्चे को पोसर आपने देखा है कि चाल्ड मॉटिरीटी रेट है जेंडर रेसियो बगरा इन सब में कहीं ना कहीं बहुत सरे रीजन होते कि खाने पिलने की वज़े से यह सब चीज़ें होती है ठीक है तो यह अलग से स्कीम चलाई ही कि बच्चों को न्यूट्रेशन की कोई भी धिक्कत का सामना न करना पड़े कि जब बच्चे स्वस्त नहीं होंगे तो कैसे अच्छे पढ़ाई कर पाएंगे तो पीम पोस्तर योजना शरकारी ओस सरकारी सायता पर आप स्कूलों में बाल बाटिका अच्छा एक से ठीक पहले तुक्वे बाल बाटिका की बात किसे की गई और एक से आज सच्छाओं पढ़ने वाले सभी स्कूली बच्चों को कवर करती है इसके प्याइम पोसर भारत सरकार की एक पहले जिस्सा उद्देश को पोसर को सम्भोधित करना और भारत में महिरा और बच्चों पोसर की इसकीदी पर सुदार करना ठीक है तो बच्चे मां क कि गर्व में है तब से ही उनके पोसर के ध्यान दिया जाएगा ठीक है उपस्तति और प्रतिधाराण को बढ़ाने और साथी बच्चों को पोसर में सुदार करने की दरश्टी से एक केंद प्रयोजित योजना प्रात्मिक सिच्छा के लिए पोसर संबन्दी सायता कि जारा जारा बच्चे एड्मिसर्ट ले आकर यूपस्तती हो ठीक है कि बच्चे हैं अब खाने पीने कब मन कर रहा है ऐसे या फिर बहुत है गरीव परवार से बच्चे हैं नहीं खाने पिने इस बच्चे से स्कूल नहीं आपाते हैं तो स्कूल में यह सी विवस्ता की वो लो इस्कूल में आएं और पढ़ें ठीक है शुरुआत कब हुई थी इसकी 15 अगस 1995 को इसके दोजार आठ नौ में इस योजना को उच्च प्रात्मे कच्छाओं के बच्चों के तक बिस्तारित कर दिया गया और इस योजना का नाम बदलकर स्कूलों में मद्यमान भोजन का राष्टिय कारकरम कर दिया गया तो यह 1995 में स्टार्ट होई थी प्राइमरी एजुकेशन पर आपकी सेकेंडरी में फिर इसको उच्च प्रात्मे कच्छाओं में भी लागू कर दिया गया दोजार आठ से नौ में ठीक है इसके आठिक मामलों की केंडरी मंत्री मंत्र समिती CCA ने केंडर सरकार ने 54,000, 61 करोड के विट्टिये परिवे के साथ पांक साल की अवेदी 2021-22-2026-25-26 के लिए स्कूलों में प्रधान मंत्री पोसल सकती निर्मार को जारी रखने की मंजूरी दी ठीक है इसमें राज सरकार के सरकार मिलकर आपके 31,733 करोड रुपे खर्च हुए है इस स्कीम पे ठीक है इसके अब्जेक्टिव क्या है इस स्कीम के ये भी हम लोग देखते हैं भारत में अधिकांस बच्चों की दो गंभी समस्याओं का समाधान करना एक तो भूंक और सिच्छा मतलब उनको इसलिए खाना प्रोवाइट के है कि उनकी भूंक नहीं लगी तो सिच्छा प रात्मी स्कूल में बाल बाटका कच्छा एक से ठीक पहले ठीक है तो पढ़ने वाले बच्चों की पोसल स्किति में सुधार करना वंचित वर्गों के गरीब बच्चों को अधिक नियमीत रूप से इसकूल जाने के लिए प्रोशाहित करना उन्हें कच्छा की गदवतियो पर ध्यान केंदरित करने की मदद करना जो वंचित वर्गों के बच्चे है या बहुत गरीब है ठीक है यहाँ पर बोजन की सही से विवस्ता नहीं हो सकती है तो उनको भी कहिना के स्कूल आने के लिए प्रोशाहित करने के लिए इसकी में बनाईए यह गर्मी की प्रारमी स्कूल के बच्चे है उनको यह सब चीज़े प्रोवाइट करवाई जाए ठीक है अब इंप्लिमेंटेशन कैसे हुआ इस स्कीम का यहाँ पर देख सकते हैं पात्र बच्चों को पका हुआ पौश्टिक माध्यान भोजन उपलक कराने के लिए समग्र जिम्मेदा इजर राज सरकार और केंट शासे प्रतिशं initial की है ठीक राज्यों केंट शासे प्रतिश talk यह सुनिश्चित करना होगा कि प्रतिव पात्र स्कूल में पॉस्टिक और पका हुआ भोजन नेमित रूप से परोसना सुनिशित करने के लिए सभी लॉजिस्टिक और प्रसास के विवस्ताइग की जाए मतलब ऐसा नहीं कि आप उनको कैसा भी भोजन दे सकते हैं प्रॉपर एक गाइडलाइन्स बनाई गई हैं क्या की चीज़े बच्चों को दी जाएगी मंडे को क्या मिलेगा ट्यूज्डो को क्या मिलेगा जिसे आप लोग देखा हॉस्टल बगरा में भी मीनू बगरा लगे ह होते हैं उसी प्रकास के प्रॉपर है जिससे की बच्चों को ज्यादा से ज्यादा nutrition मिल पाएं ठीक है इसमें पर्यात बुनियादी धांचे का विकास सामेले है योजना के तह्त उपलब्द कराएगी धर्राशी के मद्द्र जेमसे किचिन कम स्टोर का निर्मार और रसोई उपकरणों की खरीद और अन विभागों के अन विकासात्मक कारक्रमों या राज केन साथिर प्रदेश की बजटिये समस्थन के साथ अभिसरण के मार्देव से अतरिक समसादन जुटाना ठीक है तो किचिन कम इस्टोर मतलब ऐसा किचिन बनाए जाएगा जिसमें सारी चीज प्रदान करना तो समग सिच्छा के अंतरगत भी यह सब चीज आती है कि अच्छा उनको भोजन मिले अच्छा खाना मिले अच्छा पीना मिले ठीक है सोचाले बगर की सई से विवस्ता हो इसका क्या इंपक्ट पड़ा है यह भी हम लोग देख सकते हैं कई अधिनों से पता चला है कि पीम पोसल योजना ने कच्छा में भूब को रोकने की मदद की है स्कूल की भागी देरी को बढ़ावा देना और सामाजी समांता को बढ़ावा देना लेंगी समांता को बढ़ावा देना जिससे बच्छों के समग और स्वस्त विकास में मदद मिली है तो इससे क समिक्चा करता है ठीक है आपका जो सुप्रीम कोड है तो वो भूसारी कल्यार कारी योजनाओं के थुरू इन सब चीजों की समिक्चा भी करता है कि सारी चीजे सही से हो रही है या नहीं हो रही है ठीक है उन्होंने देखा है कि पीम पोसल को भारा सरकार की सबसे सफल पातरत योजना में से एक के रूप में व्याप्पा रूप से सुईतार किया गया है इसके परणाम सरूप प्रारम में कच्छाओं में बच्चों के नामांकन और ठैराओं में ब्रद्धी हुई है तो इसका ये impact रहा है कि बच्चों के नामांकन में ब्रद्धी हुई है ठीक है और जितनी भी योजना चलाएगी है ये योजना सबसे कारगर साबित हुई है ठीक है इसके कुछ important इसके highlights है वो भी हम लोग देख लेते हैं तो से परज़े तो उद्देश क्या है पीम पोसड क सिकार होते हैं जो उनकी कारण है किस वज़े से हो रहे हैं उनको कम करना इसके लक्षित लावाती ये योजना मुख रूप से बच्चों गर्वती महलाओं इस्तनबान कराने वाली माताओं को लक्षित करता है तो जीवन के इन महतपूल चरोडों के दवरान उचित पोसड तरह लागू किया जाता है ठीक है तो ये मंत्राले इसको लागू करता है काउसा महला एवं बाल विकास मंत्राले इसके अद कवरें मनलब कितरा एरिया क्या कवर करता है कारकरण पोसर सम्मझनी हस्चेप को समधर प्रवावसाली में सुदार के लिए अनसरकारी पहलों कार करते हैं कि जो प्रग्रेंड लेडिस हैं नको पॉसल इन सब इसके थ्रू ही मिलते हैं ठिक जब उनको पॉसल मिलेगा तो बच्चे भी स्वस्त होंगे ठीक है इसकी बाद है प्रधोग की और निगरानी पी-म पॉसल में पोशल संबन्दी परडामों की वास्तविक समय की नि टेक्नलोजी से भी जोड़ा गया है कि अगर कहीं पर कोई कुछ गड़बर कर रहा है, यह सई सिचे नहीं हो रही है, तो आप एप के थुरू कम्प्लेंट कर सकते हैं, या अपनी जैसे आपको कुछ अलग से जानकारी चाहिए, तो भी आप एप के थुरू पता कर सकते हैं, तो यह सब चीजों का भी प्राप्धार रखा गया है, जिससे कि जो डिश्टल वर्ड हम लोग बोलते हैं, उसको भी इसमें बढ़ावा मिले, और उनके थुरू नहीं नहीं इन सब चीजों को जो पोसड की वज़ा बनती हैं, उनको रोका जाए, ठीक है, इसके पोसड यूट्रिसन चाहिए, यह सब चीजों की निगरानी करती है, इसके बढ़ आई, वाई, सीएफ, सिसु और छोटे बच्चों को दूद पलाने की प्रथाएं, पीम पोसड इस्तम आई, वाई, सीएफ प्रथाओं को बढ़ावा देने में केंद्रित करती हैं, जिसमें पहले ध्यान रखा जाएगा, ठीक है, आपको पता है कि बच्च जब पैदा होता है, उसके छे महने तक मा का जो दूद होता है, उसके लिए अमरत साविन होता है, तो उन सब चीजों का भी इसमें काफी अच्छे से जिक्र किया गया है, उन सब के काम भी होता है, ठीक है, इसके विवहार, परवतर, संचार, कारकर में पोसड और स्वस्त अहार प्रताओं के महत के बारे में देखवाल करने वाले संबदाय के बीर जागरुकता, पढ़ाने के लिए विवहार, परवतर, संचार का एक मलबूद घटक सामिल है, जन आंदोलन, पीम पोसड को पोसड निप काम हो रहा है, क्योंकि ये बहुत अच्छी साबित भी हुई है, कि एक पूरा जन आंदोलन टैक का है, कि लोग भी इसके प्रतित जागरुक हो, इसके सक्चम आंगनवाडी ये पोसर 2.0 इसके अलाबा ये सब स्कीम्स भी इसके थुरू चलाएगी है, क्योंकि जो चलाएगी है, आपका पोसर 2.0 करके स्कीम्स चलाएगी है, ठीक है, उसमें ये सब ध्यान दिया जाता है, ठीक है, बच्चियों की जो भी समस्या है, इसके बाद प्रगनेल लेडीज की समस्या है उन सब पे, और किस वज़े से पोसर को रोखने के लिए ठीक है, और ये योजना विबिन पुरुसकारों, पुरुसामें उसे माद्व से पोसर के छेत में उतकरष्ट प्रदरस्तर नवाचारों को मानता देती है, और पुरुसकुत करती है, मतलब जो लोग इस इच्छा, ये जो स्कीम्स चल लएए, जिसे सच्च में बहुत अच्छे से करते बहुत से लोग हैं, इस पे बहुत काम करते हैं, और कुछ अच्छा करते हैं, कुछ नया करते हैं, ऐसा करते हैं कि उनको फिर पुरुसकार बगएरा भी दिया जाता है सरकार की तरफ से, ठीक है, तो ये आज आज आपकी दो स्कीम्स मैंने कराएं, एक तो समझ उसे पड़ है, ठीक है, तो ये क्या है, क्योंकि ये से कुस्टन, KBS में भी पुछी जाते हैं, NBS में भी पुछी जाते हैं, इसके अलावा, एक लब मॉडर रेजिदेंस स्कूल में जितनी भी पोश्ट हैं, उन समय ही ये स्लेवर्स में दिया हुआ है, तो ये सारे जितनी भी सब के लिए important होने वारी है, तो आप लोग इसको अच्छे से समझेंगे, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, जब हम लोग Google पर सर्च करते हैं, ये परक कुछ इस पकार से देखता है आपको, ठीक है, ये main front page है आपका, जो किसके दोरा बनाया गया है, सबसे पर देख है, जो student का 360 degree, ये term भी काफी यूज होता है, 360 degree, तो लग holistic development करेगा, ठीक है, जाद असना किसके दोरा launch किया गया, AICTE के दोरा, इसके बार क्या है, student learning assessment, बच्चे जो भी सीखते हों, उसका मुल्यांकन करने के लिए, और नाम क्या है, इसका परत, ठीक है, तो इसके बार और भी हम लोग देख लेते हैं, introduction वगरा, राष्टिय सिच्छा अनुसंधान और परिशद NCART ने भारत की पहले राष्टिये मुल्यांकन नियामक परख, समग रिज्गास के लिए, प्रदर्शन मुल्यांका समीक्षा और ज्यानका विसलेशर को अदसूचित किया है, जिसका सभी बोर्डों के लिए मुल्यांकन दिसा नियुक्त करना है, NCRT, आपका जो NCRT है, NCRT प्लस AICTE के द्वारा ये बनाया गया है, और जितने भी स्कूल्स हैं, बोर्ड हैं, ठीक है, उन सम्में ये बताया गया है कि अच्छे का इस परक के according भी आप assessment करेंगे, मतलब मुल् 2020 के कार्यानवन के हिस्से के रूप में भी लॉंच किया गया है, जो आपकी National Education Policy 2020 है, इसमें भी परक को बताये गया है कि परक की तुरू बच्चे का assessment या मुल्यांकन किया जाएगा, जिसमें नए मुल्यांकन पैटर्न और नवींतम सोथ के बारे में स्कूल बोर्डों को सल देने और उनके भी सहियों को बढ़ावा देने के लिए मानक निधार निकाय की परिकल्पना की गई है, ठीक है, इसमें कुछ standard बनाएगा है, मानक बनाएगा है, रूल और regulation बनाएगा है, कि किन बेसिस पे हम बच्चों का मुल्यांकन करेंगे, इसके जारा परक के दौरा, ठीक है, यह NCRT की एक घटक इकाई के रूप में कार करेगी, NCRT का एक इकाई है, ठीक है, इसे राश्टी उपलब्दी सर्वेक्षड, N.A.S. और राज उपलब्द सर्वेक्षड जैसे समय समय पर सीखने के परिक्षड आयोजित करने का भी काम सौपा गया है, तो इसमें टाइम टू टाइम आप लोग देख सकते हैं कि नेशनल अचीमें सर्वेक्षड भी होता है कि काहां पर कैसा हुआ है, इसके बाद इस्ट्रेट लेवल पर भी सर्वेक्षड होता है, इसके बाद कुछ एक्टिविटी भी कंड़क्ट करवाई जाती है, जैसे वी हाल की इने भी हो चुकिए, ठीक है, ये तीन प्रमुख मुल्यांकन चेत्रों पर काम करेगा, बड़े पहँआने पर मुल्यांकन, इसकूल आधारित और परिच्छा सुधार, इस पर एक तो ये हायर एजुकिस मतरब लार्ज सिस्टम स्केल मुल्यांकन पर काम करेगा, इसके बा परिच्छा सुधार का मतलब क्या है, बच्चे की कमियों पर ध्यान दिया जाएगा, उस हिसाब से काम किया जाएगा, तो अपने आप से परिच्छा में सुधार होगा, ठीक है, अब इसका बैक्ग्राउंड देख रहेतें कि क्या है, हाना कि भारत में तकनीकी चात्रों की संख्या में तेजी से व्रधी के बाबजूत, उनकी गुर्वत्ता के बारे में बहुत कम जानकारी है, अलब बच्चे टेक्निकल चीजे सीख रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं क्वाल्टी अभी उस लेवल पे नहीं गई है, जहां अधर कंट्री बिलोंग करती हैं, विसेश पी कारणवस, उनकी अंदर सॉफ्ट स्किल्स जैसे कम्पूटर में MS Word अच्छे से कैसे यूज करना है, MS Excel कैसे अच्छे से यूज करना है, बहुत देली की चीजे हैं, कम्पूटर की थिरू, क्योंकि इतना सारा डिजिटल इंडिया आपका हो रहा है, सारा और कौसल का आकलन करना चाते हैं, इसलिए ये परक बनाए गया है, जिससे बच्छों के अंदर क्रियेटिविटी हम लोग और बढ़ा सकें, ठीक है, उनके टेकनिकल चीजों को लेके और इंट्रेस्ट उनमें बढ़ा सकें, इससे पहले इसी तरह के परियोजना अमेरिका क इसलिए द्दवारा लागू की गया थी, कहां पर अमेरिका की स्चैन पोर्ड युंठ्या असेस्में लागू किया गया था। तो जहां पर लागू हुई थी उन्होंने ही और अमेरिका और चीन में मुल्यांगिन के लिए एक सो सरसर टखनीकी संसानों को अपने अध्यन के लिए चुना है ठीक है नहीं न कहीं यह वहां से भी ब्लॉंग करता है इसके बाद देखते हैं कि इसका स्कोप क्या है चार्ट क कि उपलबदी के बारे में डेटा एकत्र करना अब चार्ट मालों क्लास वन से स्टार्ट हुआ है फिर दो में उसकी कितनी क्या उपलबदी रही है या फिर कौन चीज़ें कमी आई है जिसके और काम करने की आवसकता है और उसका विसलेसर करना सभी सार्थक जब जानकारी क अब चार्ट के लिए परणामों को बेहतर बनाने के लिए किया जाता है और सारी चीज़ें क्यों की जाएंगी इससे की चार्ट की जो लाश्ट में कर सकते हैं कि फाइनल विजल्ट आएगा या फिर वो जो भी करना चाहता है अपने फील्ड में उससे रिलेटर सारी जानक लिए परियोजना द्वारा एकत कि लिए डेटा का उपयोग नीचे ले इस तरह सैच्छिक लाब और उच्छ क्रम के सोच कोसल लाब के प्रदर्शन का मुल्यांकन करने व्रदी के तरीके प्रदान करने के लिए किया जाता है जिसके द्वारा भारती चाहत अपने पेसे औ अब सर्थ करते हैं और इसे क्या फाइदा होगा जब उनको अच्छे चीज़ें सीखी जाएगे वालोब बच्छफन से ही उनको पराख्यदार असेस्मेंट किया जाएगा मुल्यांकन किया जाएगा फिर उनकी कमियों पे काम किया जाएगा तो फिर आगे चलके बच्छे पूरी अपनी एजुकेशन प्राक्ट कर लेंगे तो वो एक अच्छे जॉब भी पा सकते हैं ठीक है अपने मन मुताविक क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं बच्छों में यह रहता है कि मुझे तो यह सब चीज आती नहीं है कि आपको जब भी कोई चीज सीखनी है हमेसा सीखें उसके सर्माना नहीं चाहिए कोई भी चीज पोचनी है पोचें क्योंकि अच्छा है ना कि आप सर्माते ही रहेंगे आपको चीज़ें तब तक पता ही नहीं होगी तो सीखें क्योंकि जो इंटरनेट कह सकते हैं उसका लोग क्योंकि 95 परसेंट कह सकते कि रीव देख रहे हैं कुछ देख रहे हैं जोamaan आपके स्किल्स को और भी बढ़ा सकती है आपको अच्छी चीज चीज़ सिखा सकती है जैसे आपको किने सारे प्लेटफॉम है स्वैम है स्वैम प्रभा है ठीके पीम विद्ध्या है बहुत सारी चीज़े हैं ठीके NCRT का भी ऑफिसियल एक यूटूब चैनल है वहां पे भी बहुत सारी चीज़े सिखाए जाती है ठीक है लेकिन लोग जायतर उनके बारे वह जानते नहीं क्यों क्यों कि वही चला रहा है कि चलो यह देख लें वह देख लें जिसमें केवल टाइम वेस्ट होता है ठीक है तो हमेंसा अपने समय का सबेदियों भी करना चाहिए इसकी बोलते हैं AICTE देश बरके AICTE अनमोदित तखनीकी संसानों में भारत में इंजीनीरिंग शात्रों के कौसल का आंकलन और सुदार करने के लिए बड़े परमयाने का कारकर्म लागू करने जा रही है ठीक है तो यह परक्त मुल्यांकन भी इनीके द्वारा बनाए गया है वि जो भी यह बनाए गया किसके लिए कि शात्रों के क्या परड़ाम रहे हैं और एक दूसरे से कंपेर नहीं करना है हमेसा यह देखना है कि मैं पिछली साल कैसा था और इस बार मैं कैसा इंप्रूव होके आया हूँ ठीक है यह चीज अपने जीवन में भी लागू करनी चाहि कि आप अपने आप में कितने इंप्रूव्मेंट कर रहे हैं या अपने ऊपर कितना काम कर रहे हैं ठीक है इसके बाद है अधिक विसेस रूप से प्रतेक ऑनलाइन मुल्यांकन को चात्रों की छमता की सीमा को मापने के लिए एक आयामी विस्विसनी और अच्छा माना जाएगा अधिक चात्रों भी जो मलोचिक सी साइकलोजिकल करेक्टर इसक्रिक्स हैं उनकी विसेस्ताओं को भी जाना जाएगा तो यह है स्टुडेंट लर्निंग असेस्मेंट एसे ले क्या पुलफोर्म भी आप लोग याद रखेंगे क्या है स्टुडेंट लर्निंग कि वह सकता पताने कैसे ही घुमा के कॉस्टर पूछले तो आपके सारे पॉइंट क्लियर होने चाहिए तो इसमें आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं यह थोड़ा से स्टुरियर पिक्चर नहीं है एबिल्टी है वालब आपसे माइन से रिलेटेड एक्सपीरियेंस आपक इसे अद्विजन क्या है कि एस एल ए परत का द्रश्टी कोड वैस्विक प्रतिसपरदा स्रिशित करने के लिए चात्रों संकाय सदस्यों में ज्यान और 21 सदी की कौसल शमताओं के आत्म मुल्यांकन के लिए मंच प्रदान करके सिच्छा विजों और उद्ध्यों के बीज इस अंतर को पाटने के लिए भी प्रेरिफ किया गया है अब इससे क्या होगा विजन क्या है कि जैसे आजकल बहुत समस्या रहती है कि जॉब नहीं मिलती है प्राइवेट सेक्टर में भी जो मतलब थोड़े कह सकते हैं कि जाओं से बच्चे जाते हैं जाना सारे लोग नह अच्छे चीज़े जानते हैं लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़े होती है जो नहीं हो पाती है कुछ एरियास को लेके ठीक है तो इसका में उद्देश क्या रखा गया है कि बच्चों का मुल्यांकन करेंगे फिर उनकी जो कमियां उन पर काम करेंगे तो क्या होगा कि आगे जॉब लेने में भी ज्यादा इतनी दिक्तत का सामना नहीं करना पड़ेगा ठीक है इसके मिशन ऐसे लिए परक नीती निर्माताओं संस्तानों के देश में सिच्चा की अधिक प्रभावी प्रडाली बराने के लिए आवस्यक हस्तिच्यक शुरू करने के लिए चात्रों स सारे ही सक्षम भी बनाएगा कि कैसे मुल्यांकन करना है इसका परपस इस्टुदेन लर्निंग असेस्मेंट प्रोजेक्ट भारत के तकनीकी चातों का मुल्यांकन करना और उप्युक्त रोजगार पाने के लिए अधियन के ज़रान उनके समग्र गुडात्मक और मात्रात् ठीक है उनके holistic development पे ध्यान दिया जाएगा और उनका 360 degree assessment किया जाएगा यह टर्म आपको मैं इसलिए बार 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 बोल नहीं है कि इससे कुस्टन आये हैं जिसे के वी का वी जो एक्जाम हुआ था वहां पे भी एक दो कुस्टन इससे देखें गये हैं ठीक है अखिल वारतिय तक्नीक्सी सिच्छा परिषद AICT SLA परक परियर्णा को भारत वर के तक्नीकी संस्तानों में सहच्छी क्विकास को प्रभावित करने वाले विबिन कारकों को समझने के लिए चात्रों संकाओं के सहच्छी को उच स्तिरिय सोंच कौसल में बेंचमार्क इस दिया जाएगा वह यहां पर बताएगा है आप लोग यहां देख सकते हैं अद्धिन दौरां सहच्छी सामाजी संग्यानात्मक आलोचनात्मक विभार विकास मुल्यांकर करके उन्थी गुरवत्ता का आंकलन करेगा चात्र सिच्छर मुल्यांकर और अधिक बढ़ाने की स समावना है क्योंकि इस जानकारी का उपियोग संकाय सदस्य और संस्थाना द्वारा किया जाएगा बड़ी-बड़ी संस्ताय सदस्य आएंगे इसमें असेस्में वह भी कर सकते हैं चात्रों को आत्म विस्वास बढ़ाएं और व्यक्तियत और व्यक्षाई करियर में उसे रिलेट करके सीख पाएं क्योंकि उसमें उनका मन ज्यादा लगेगा सीखने में ठीक है इसके वादे चात्रों संकाय सदस्य लिए अगले सीखने के चरणों की पहजान करना फिर है कि अभी जो सीख रहे हैं उसके बाद आगे की क्या प्रोसिस होनी चाहिए फिर क्या का यौजणा होने चाहिए उसपे ध्यान दिया जाएगा सीखने की कठनाईयों का विस लेशल करना और बच्छे क्यों नहीं सीख पा रहे हैं उनका भी काइस्लेशल करेंगे, दिया जाएगा ठीक है इसके गोल भी है कुछ जैसे कुसल इसना तक तयार करना वह नब एक स्किल्ड ग्रेजूइट तयार करना जो ग्रेजूएशन के बाद बच्चे सुचते कि अब क्या कर लें जॉब का कुछ है नहीं यह नहीं है तो उनको इस तरीके से तयार कर देना कि उनको यह सब प्रस उनके मन में ना आए इसके प्लेस्मेंट देश में उतीड और चैने चा पास हुए है और सबको ज्यादा से ज्यादा जॉब मिले क्योंकि वह पहले से ही पैयार किये जा चुके है इसके जाद है परोपकारी बारत के चात्रों में नागरिक सामाजिक और व्यक्तियत जिम्मेदारी विक्सित करना ठीक है जो इस्टूडेंट है वह भी अपनी सामा कॉसल को विक्सित करना चात्रों में भी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स क्रियेट करना जिससे कि कोई का समस्या है तो खुझ भी सॉल्ब करने की कोसिस करें इसके संपतिक कुसल इसना तक उत्पादक्ता और नवाचार में योगदान दे सकते हैं जिससे उच आर्थिक विकास को बढ़ावा मिल सकता है ठीक है जब वो स्किल्ड होंगे अच्छे से जॉब में जाएंगे ठीक है तो कुछ नया होने को है तो उसमें भी अपना योगदान दे सकते हैं ठीक है अब इसके मेन एरिया कौन-कौन से यह भी हम लोग देख लेते हैं आपको जिसे अब का एक्जाम में काफी पूछी जाती है क्यूंकि अभी आपको पता है कि कोवीड की वजए से काफी चीजें बच्चों पर भी प्रभावित हुए थी ठीक है बच्चों के मेंटल को काफी डिस्ट्रैक्ट भी किया था तो उसी के दवरान यह मनोदरपड बनाए गया है बच्चों की मेंटल चीजों को समझने के लिए सही करने के लिए थीक है तो मनोदरपड यह आप आप लोग देख सकते हैं जब आप गूंगल पे सर्च करेंगे तो इस प्रकार से आपका यह पेज ओपन होके आएगा आप लोग इस पे भी देख सकते हैं तो तो सबसे पर अपके लिए और पेजुकेशन गुवर्मेंट ऑफ इंडिया का पार्ट है जो आप मेरे में भारत का भी एक पार्ट है ठीक है मनोदरपड का क्या मतलब है साइको सोसल सपोर्ट पोर मेंटल हेल्थ वेल्विंग ओफ इस्टुडेंट दूरिंग दा कोविट आउट्रेक और वियॉंड वियॉंड कोविट की टाइम पे जो इस्टियन का मेंटल डिस्वैलेस हो गया था कि घर में ही रहे रहे कि कोई एक्टिविटी नहीं करना इस् कि बहुत से बचों का ऐसे सैट होता है कि मुझे यह यह करना है ऐसे है तो सारी सीरे एकदम से गरबड होए थी उसी को ध्यान में रखते हुए यह मनों दरपर बनाए गया कि अगर कोई बच्चा इस कोई समस्या से जूज रहा है तो उसकी हेल्प की जाए ठीक है यहाँ ब परिशान है या कुछ भी है तो यहां पे आप लोग बात कर सकते हैं ठीक है शिच्चा मंत्राले जिसको MOE भारत सरकार ठीक है गवर्मेंट ऑफ इंडिया की एक पहल प्रदेश सी ओ भी आ-इढी प्रकोफ मतलब कोविड है जो आपका यहां पर देख सकते हैं कोविड प्रकोफ उसके बाद चाट्रों के मानसिक स्वासते कल्यान के लिए मनों सामाजिक सायता प्रदान करना उनकी जो मानसिक स्वास्ते हैं उस पे काम करना ठीक है कि कोविड काफी लंबे टाइम तक रहा था बहुत से चीज़ें हुई थी बहुत से परवारों में अपने प्रियजन भी खो दिये थे तो बहुत सारे मेंटल एकड़ अलग सही एफेक्ट हुआ था जिसका कभी नहीं हुआ था उस सब को ध्यान में रख कि यह बनाए गया है जिससे कि उनकी जितने भी लोग है कि कुछ भी हो कितने भी स्टॉंग है कुछ भी है लेकिं कहीं ना कोई चीज़ें होती है जो उनको लगता है कि कोई उन्हें सुनने वाला हो या जान में रख कि यह मनोदर पड़ आपका बनाया गया है ठीक है कोविड महामारी के प्रकोप ने दुनिया बर में सभी के लिए एक चुनोती पूर समय प्रस्तुत किया था महामारी के कारण आगामी लोगदाउन जिसमें सैच्विक्स असानों का बंद होना परिक्षाओं क इस्तिवन या रद धोने की कारण अनिस्ट्रा ओनलाइन सिच्छर को अपनाना बविस में प्रिवेस करियर समद्नी निर्डर आद ही सामिल है चात्रों सिच्चकों और वागों की कुछ चिंताएं है ठीक है इसकूल टीचर पैरेंस सबकी ही कुछ चिंताएं उन पे इसके क साम किया जाएगा ठीक है यह चुनोत्य को समय ऐसी स्थितियां लेकर आया अलगाओं की भावना सामाजी खेलने का कोई समय नहीं परवारिक आए बेरोजगारी का डर ठीक है परवार में मिरत्यू भी हुई परवार में बिहार संबंदिक मुद्दे बीमारी का डर पा रहे होगी कि उस टाइम पर कैसी मनोदसा हो गई थी इसके मनोदरपर का पहल उद्देश नए सामान की समझ का रिमार करके और घर और स्कूल की बीच की दूरी को कम करना है और सहकर्मी समर्थिं की सुब्दा प्राप्त करना सकारात्मक होना ऑनलाइन सीखनों को प्रोस हमारी रही है उससे आगे फच्चों को निकालना है ये टीचर्स भी बहुत परिशान होगे सब के उपर ही ध्यान रखे ये काम किया गया है ठीक है मनोदरपर का पहल का उद्दाटर 21 जुलाई 2020 को मानिये सिच्चा मंत्री द्वारा किया गया था तब से ये अपनी कई गत् परिशान हो सकती है इस मनोदरपर के द्रू चात्रों के बीच सामाजी कल्यार को बढ़ारा देने के लिए मार्क दर्सन करने पर ध्यान देने के साथ साथ PME विद्द्या चैनल पर चात्रों कच्चा छे से बारा ठीक है सिच से ट्वेल्थ क्लास के लिए हर दें साम पांस स साथ 5 वे तक सहयोग एक लाइव आता है सहयोग जिसमें इन सब के बारे में ही बात की जाती है इंट्रेक्टिव सत्थ आयोजित किये जाते हैं मनोदरपर पहल आद्मे वे भारत अभ्यान का हिस्सा है ठीक है तो जो PME विद्द्या चैनल है वहाँ पर क्लास 6 से 12 से जाती है कौसा है सहयोग ठीक है यह भी कॉस्टन ही है आप प्रेक्जाम में पूछा जा सकता है तो यह मनोदरपर है आपका हम लोग देख चुके हैं किसका है मिनिस्ट्री ओफ एजुकेशन की तरफ से तो कोविट के दोरान इस्टुडेंट का जो हाल हो गयाता है या फिर इसके बाद रमसा है आपका हिंदी पखवाड़ा है नेशनल एवार्ड टू टीचर्स तो इन सबके बारे में आज हम लोग देखेंगे कि यह क्या है क्योंकि इन से कॉस्टन पूछे जा सकते हैं जैसा कि अपने एकलव मॉडल एज इडियंसिक स्कूल में जो जीके और जी इसमें साइंस के कॉस्टन है हिस्ट्री के है या फिर तो आपका जो जीके और जीएस है ठीक है इसमें यह सारी चीजें ही इंक्लीड हो जाते हैं उन्होंने बोला है कि स्पेसर रिफेरेंस टू एजुकेशन लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि वहां से कॉस्टन नहीं पता है जीके और जीएस का ऐसा होता है कि पताने कहां से ही कुस्टन पूछ लें ठीक है तो आज लोग देखते हैं स्टार्ट करते हैं सबसे पहले तो है सफल तो यह सफल क्या है स्ट्रक्चर असेस्मेंट पॉर एनलाइजिंग लर्निंग वल्लब एक स्ट्रक्चर पुरा मुल्ल्यांकन है लर्निंग को एनलाइज करने के लिए ठीक है सीखने के इस्तर के विशलेसर के संशरित मुल्ल्यांकन सफल को सीवेसी द्वारा विक्सित किया गया है जो 29 जुलाई 2021 को लॉंच किया गया था कब किया गया था 29 जुलाई 2021 को यह लॉंच किया गया था ठीक ह क्लास के लिए किया गया है जो बच्चों को कोई भी अप्लीकेशन के आधार पर या किसी चीज की आधार पर प्रस्नों को पूँचकर बच्चों का मुल्यांकन करेगा ठीक है वालो एक पूरा structure बे होगा मुल्यांकन करने के लिए जिसे हम लोग ने परक भी पढ़ा था उसमें भी क्या बताएगे कि बच्चों का मुल्यांकन किया जाएगा ये भी मुल्यांकन के लिए ही है grade 3, 5, 8 के लिए ठीक है और ये NEP का एक हिस्सा है ठीक जिसे की क्या है कि जो योगता अधारित मुल्यांकन है कि कि उस पर ध्यान दिया जा सके causal के उपर ध्यान गिया जा सके सफल विल इन स्वेर progress throughout school years by providing diagnostic information about student learning to school and thus support school education to move toward वाद शफल क्या करेगा जो school learning है जब तक बच्चा school में है तब तक उसकी assessment पर ध्यान देगा यहाँ पर हिंदी में यह convert नहीं हो पाया है किसी वज़े से ठीक है तो मैं आपको जो PDF दूँगी उसमें convert करके दे दूँगी बाकि मैं हिंदी में बता दे रहे हैं तो आप लोग यहाँ समझ सफल इसलिए बनायेगे स्कूल के दौरान बच्चे हैं उनकी कमियों को देखा जाएगा फिर उसी प्रकार से उन पर ध्यान दिया जाएगा फिर उनको assessment किया जाएगा और जो भी अगर कमिया है तो उसको उसी आधार पे और भी चीज़ें की जाएगी ठीक है पाइलेट और की स्टेज असेस्मेंट और तीन पांच आध यह आपको याद रखना है कि सबसे पहले असेस्मेंट जब स्टार्ट हुआ था तो तीन पांच आध क्लास के लिए वा था पाइलेट का मतलब क्या होता है कोई नई चीज़ जब बनी है तो उसको हम लोग जब स पूर सकते हैं कि कौन सी क्लास के लिए है कौन सी आपकी कच्छा तीन पांच और आठ के लिए खीक है इसकाद इंप्लिमेंटेशन कैसे हुआ तो इनहांस दा क्वालिटी ओफ लगनिंग इसकूर्स बाइ इनेबलिंग टीचर्स तो असरेटन लगनिंग इसकिल्स मोर एकु किया जाएगा कि बच्चे की जो लर्निंग अपर्चनिटी हैं उनको और अच्छे से बढ़ाये जाए ठीक है उसके लिए कोई अच्छे से इस्टेप लिये जाए एंसी आटी है डवलब लर्निंग आउटकम्स इसको क्या मोलते हैं एलो फोर ओल दा थिरी स्टेज ऑफ इस अपर प्राइमरी ठीक है है हायर सेकेंडरी स्टेज तो इन सब के लिए ही लर्निंग आउटकम्स निकल क्या है इसके लिए एसेस्मेंट बनाए गए इसके बाद हम लोग नेश्ट देखते हैं हिंदी पकवारा अब हिंदी पकवारा क्या है दैनिक सरकारी कामकाज में प्रोड सिच्छा निदेश साल है यहां पर डाइरेक्टर ओफ एडल्ट एजिकेशन में 16 से 30 सितंबर 2021 इस डेट भी आपको याद रखने है तक हिंदी पकवारा मनाया गया है पकवारे के दौरान निवंद लेखन टिपड़ी एवं प्रा रूपर हिंदी सुलेख हिंदी प्रतियोक्ता जैसी कई प्रतियोक्ताओं का आयोजन किया गया है ठीक है तो यह हिंदी पकवारा है इससे बाइचांस को सल पूछते इसलिए मैंने या पर थोड़ा सा इसको भी इंक्लिट कर दिया है तो आपको डेट याद रखनी है इसलिए बनाये गया है कौन सा इसका म अंत्रा रहे है यह आपको पता होना चाहिए इसके बाद एक और है नेशनल एवार्ड टू टीचर्स सिच्चिकों के लिए राष्टियो पुरस्कार पहली बार उन्निस सो अठावन में युवाओं के दिमाग और भविस को आकार देने में सिच्चितों की उतक्रष्टा औ यह राष्टियो पुरस्कार आवार्ड सुरू किये गए थे 1958 में तुकि माना जाता है कि टीचर्स ही होते हैं जो बच्चों की दिमाग को अच्छे से यूज करके मतलत जो भी उनके लर्निंग आउटकम्स है उस पे ध्यां देके उस प्रकार से पढ़ाके सारा अपना पू इस वार भी आपका नेशनल एवार्ट तो टीचर्स दोजाद थेस हुआ है तो वह भी मैं एक दिन करवा दूगी हो सकता है कभी करेंट से रिलेट करके से पूस लें नेक्स्ट यह है यह पुरुस्कार प्रात्मिक, माधमिक और विध्यालों में कार्यत मेधावी सिच्चकों को सारुजनिक मानता प्रदान करना था राश्टी सिच्चा पुरुस्कार योजना के बिसा मिर्देसों को वर्ष 2018 में संसोदित किया गया था अम्मूल आधार यह है कि नई योजना पारदर्ची निस्पच और मेधावी सिच्चकों को पुरुसुत करने वाली होनी चाहिए ताकि उन्हें अन सिच्चकों की उधारन और प्रदान के रूप में रखाया सके और यह इसके लिए भी रखा गया कि जो अन सिच्चक पढ़ा रहे हैं और फिर नई भरती होती है तो वो लोग भी एक प्रदास रोत के रूप में देखें कि इन्होंने कि इन्हों ने अच्छा काम किया था हम लोग भी स्कूल के भवे से या बच्चों के भवे से काम करें इसके बाद हम लोग नेश देखते हैं राष्ट्रिय मादमिक सिच्चा अभ्यान जो सेकेंडरी एजूकेशन के लिए बनाएं गया था ठीक है पड़े चलो बड़े चलो अदर यह पूरा सेकेंडरी एजूकेशन पर ही ध्यान देता है इसको सौट पर क्या बोलते हैं रमस 2009 में शुरू की गई थी 2009 में इस्टार्ट हुआ था योजना का क्रियानवन 2009-10 से प्रारम हुआ था किसी भी बस्ती से उची दूरी के भीतर एक माधिव उध्याले प्रधान करने की योजना कार्यारून के मद में चरण में 2006 में 52.26% से 75% नामांकन दर्ख रात करने की परिकल्पना की गई थी इसका ये भी था कि बच्चों का ज्यादा से ज्यादा इन्रोल्मेंट हो सेकेंडरी एजुकेशन में थी कि अन उद्देशों में सभी माधिविक विध्यालों को निद्यधारत मांदन्डों के अनुरू बनाकर माध्मिक सिच्चा पर प्रदान की जाने वारी सिच्चा की गुडवत्ता पर सुधार करना ठीक है सिच्चा की जो भी गुडवत्ता है उसपर सुधार करना qualitative education provide करवाना link सामाजिक आर्थिक विकलांकता बाधाओं को दूर करना ठीक है कोई भी जो discrimination समाज में होते ह हैं उनको दूर करना आर्थिक मामले के हिजाब से समाजिक के हिजाब से या फिलिंग के आधार पर 2017 तक यानि वारी कच्चा के अंत्र तक माध्मिक सिच्चा तक सार भौमिक पहुँच प्रदान करना तो यहां पे लच्च भी रखा गया था 2017 तक की एक सार भौमिक उनिव 2020 तक सार भौमिक प्रतिधार प्राप्त करना और 2020 तक की पूरी तरह ही जो सेकेंडरी के बच्चे हैं वो इन्रोल कर पाएं स्कूल्स में ठीक है इसके दिया पर कुछ इंपोर्टेंट फिजिकल फैसिलिटी भी है रमसामे जैसे एडिशनल क्लास रूम बनाया जाएं जो ब एक्स्ट्रा को करिकुलम एक्टिविटी होती है उनके पेज ध्यान दिया जाएं ट्वालेट ब्लॉक होट डिंकिंग वाटर प्रोवीजन रेजिडेंशियल हॉस्टल फोर टीचर से रिमोट एरिया जो थोरे से वैसे एरिया है जहां पर आना जाना या सुद्धाओं का अ एक टीचर होगा तीस बच्चों पर ठीक है तक कम करने के लिए अतरिक सिच्चकों की निफ्ध किया जाए जैसे कि आपके आरटी के हिसाब से है कि टीचर का अनपार बताएगे तो इसमें उन्होंने बोला कि और सिच्चकों की भरती की जाए इससे कि ये रेशियो कम किया कि जितने कम बच्चियों होगी टीचर उन पर उतना ज्यादा ध्यान दे पाएगा विज्ञान गलेत ओंगरेजी सिच्चा पर ध्यान दे ठीक है सिच्चों का सेवा कालिन प्रिशिच्चल अब सिच्चों का भी जो प्रिशिच्चल होता है टाइम टू ट्रेनिंग होती है उन पे भी ध्यान दिया जाएं, विज्ञान प्रियोग साला है, ICT सक्षम सिच्छा, प्रलब ICT का पूरी तरह एक क्लास में प्रियोग हो, इस प्रकार की कच्छाएं बनाए जाएं, पाठकरम में सुधार हो, सिच्छड अधिगम सुधार हो, ठीक है, तो इन सब पहलों पे रमसा ध्यान देता आ रहा है, कब से 2009 से, मेंटेशन मेकनिजम और इसकी कैसे इंप्लिमेंट हुआ ही है, योजना का कार्यानवन राज सरकार दारा, योजना की कार्यानवन के लिए स्थापिश समीटियों दारा किया गया, इसके लिए अलग समीटियों बनाए गई ठीक है, फिर इसका कार्यानवन इसको इंप्लिमेंट किया गया, केंद्री के हिस्सा सीधे कार्यानवन एजनसी को जारी किया जाता है, लागु राज का हिस्सा भी सम्मनित राज सरकारोगारा कार्यानवन एजनसी को जारी किया जाता है, ठीक है, मालब इस्टेट गवर्नमेंट इस उसको उस प्रकार से चीज़े प्रोवाइड करवाना और एक आपकी होती है equality, equality में क्या होता है कि जितने भी लोग है सब को बरावर चीज़े देना ठीक है, अब मलगा उनकी need करना ध्यान रखके सब को ही बरावर equality, equality में होता है जिसको जितनी जरूरत है, जिसको जितनी need है उसके हिसाब से चीज़े प्रोवाइड करवाना ठीक है, तो सूच नियोजन में विशेश ध्यान तो माइक्रो प्लानिंग होती है, उस पे सबसे ध्यान दिया जाएगा, उन्नेयन के लिए आस्रम विध्यालों को प्राथ्मिक्ता, ठीक है, आस्रम विध्याले जिसे आपक एस्टी, एस्टी, अल्व संक्यक, छेत्र है जहाँ पर, ठीक है, कमज़ोर वर्ग के लिए विशेश नामांकन अभियान, अब जो कमज़ोर वर्ग में लोग आते हैं, उनके लिए अलग से ही नामांकन के अभियान चलाना जिससे की वो ज़्यादा ज्यादा एड्मिस्न ल अधर आते हैं, क्योंकि इसको जैसी नीड है, मनलब नीड है ना, कि सेस्टी एरिया है, तो वहाँ पर ज्यादा स्कूल हो, उनको प्रात्मिक्ता दी जाए या फिर उस चेत्र से जो बच्चे आते हैं, ठीक है, उनके नामांकन पर ध्यान दिया जाए, तो यह इकोटी की ही उसमें क्या क्या है, तो यहाँ पर आप लोग दे सकते हैं, सबसे पहले आपका जिसे 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 इस्ट्रक्चर है, इस वार तो 5 में क्या है, सबसे पहले क्या होगा, कि सबसे पहले बच्चा जब 3 साल का होगा, ठीक है, यह question भी पूछा गया, यहाँ तक कि मे सबसे पहले किसमें जाएगा, आंगनवारी जो होगे, प्री स्कूल होगे, बाल वाटका कितनी यह तीन से 6 साल तक, ठीक है, तीन साल तक बच्चा इन में जाएगा, यहाँ तो कोई पढ़ाई, मतलब कोई किताबी पढ़ाई नहीं होगी, बच्चे को खेल के द्वारा, य सिखी, वो स्कूल में बैठना सीखें, अच्छे से, और उसी द्वारा, वो, मतलब, जो उनकी कह सकते है, क्वाल्टी है, बच्चों की, क्या होता है, कि 6 साल तक, बच्चों के दिमाग का विकास, बहुत अच्छी तरीके से होता है, उस तार पे बच्चों का आप जिस प्र है कि उसके बाद जब 3 से 6 साल का हो जाएगा, फिर उसके बाद बच्चा जाएगा, क्लास 1 और 2 में, ठीके, एज कितनी होगी, 6 से 8 साल तक की, ठीके, तो इसको क्या बोला गया, फाउंडेस्नल स्टेज बोला जाता है, इसको दूसरा है, फिर बच्चा 6 से 8 साल के बाद, तब 8 से 11 साल का होगा, तब वो क्लास 3 से 5 में जाएगा, जिसको क्या बोला जाएगा, प्रप्रेटरी स्टेज, फिर बोला जाएगा, क्लास 6 से 8 तक तब उसकी एज कितनी होगी, 11 से 14 साल, इसको बोला जाएगा, फिर बोला जाएगा, क्लास 9 से 12 में, तब एज कितनी होग तक बच्चा जो है पूरी अपनी 12th class complete कर लेगा ठीक है तो यह काफी important है यह structure अगर आप याद कर लेते हैं तो बहुत अच्छी चीज़े हैं इससे काफी question बनते भी हैं ठीक है और क्यों यह मैंने अभी आपको बताया है सारा कुछ figure समझाया है इसको भी आपको समझना जाएगा प्रारंबिक बच्चपन देखवार और सिच्छा ECC उन प्रक्रियां और तंत्रों की एक स्रंकला को संदर्वित करता है जो जीवर के प्रारंबिक वरसों के दोरान विकास क भी आपको समर्तन करते हैं ठीक ही, ECC क्यों होता है गया जो आपको यह वाला पार्ट है आगनवारी प्री इसकूल बालवाड का इसमें ही efficiency का यूज होता है यह इस पे धियान देबैदा है बच्चे को उसके शुरुवाती ताइम में या सुरुवाती प्रारंबिक इसकू बास्ते देखवाल और पोसड़ ECC कारकरब में सामिल है तो ECC में क्या क्या सामिल है आपका यहां पर आप लोग देख सकते हैं एजूकेशन सामिल है ठीक है फिजिकल सोचल इमोशनल केर सामिल है इसके बादप इंटलेक्टुल वसकों का जो मान्ड है उसको कैसे हम अच्छी भिषां में कैसे कह सकते हैं कि बढ़ा काँ हैं कौसी गतवीतिएं के जारह यह सब ऐसके सामिल है उसके बच्चों की एसल्ट ह सामेल ने ठीक है तो जो शुरुवारती दौर होते ECC प्रोग्राम इसलिए बनाएगा है कि इन सब पहले हो पे ध्यान दिया जा सके अधिकांस ECC कारकरम मातापिता की सिच्छा और छोटे बच्चों की देखवाल और विकास में भागिदारी पर महतपूर जोर देता है भारत ECC ध्यान देता है ठीक है NCF जो आपका 2005 है उसमें इसकी बात की गई थी भारत में एक ही किरतबाल विकास सेवा जिसको ICDC बोलते हैं ठीक है ECC का घटक जो बच्चों के भी सिच्छा और सीखने पर ध्यान के इंद्रिश करता है उसे प्रारंबिक बच्च्पन सिच्छा ECE या पूर्व स्कूली सिच्छा भी कहा जाता है ECE मतलब Early Childhood Education G1 के पहले 8 वर्स जिने सीखने के मूलवूट वर्स FYL का क्या मतलब Foundational Year of Learning मतलब जब बच्चा सुरू में सीखता है उस यर को मतलब 8 साल तक तब उसको क्या बोला जाता है Foundational जैसे NEP में Foundational stage भी रखी गई है इसलिए तो इसी को ध्यान रखें के रूप में जाना जाता है विकास की विभिन अवधियों को सामिल करते हैं प्रतेक अविदी को विशिष्ट विखासा तक मील के पत्थर द्वारा पहचाना जाता है प्रारणबिक बच्षपन की पृतियक अवधी बड़े सांस्कृतिक सामाजिक परवेश द्वारा सुगम होती है जिसमें बच्चे बड़े होते हैं और विविन संस्था हैं जो पृतियक चरण का समर्थन करती हैं ठीक है तो ECC समर्थन में आगया किस लिए है किस पर काम करत है आपको अच्छे से समझ में आगया होगा इसके बड़े इस अवधी की मुख विसेशता तेजी से समर्थ विकास जिसमें मस्तिस्क का विकास सामिल है जो ठोस और प्रतियत से सीखने के अन्वहों को सुगम बनाता है ठीक है क्योंकि 6 साल तक यह question भी है आपसे पूछा ज होता है तो कितनी 6 साल तब होता है ठीक है इसी बड़े एसी सी प्रापधानों का एक समुह है ठीक है बादर एसी की अंदर ही आपका एसी आता है हमारे देश ने सामान साइटें जिन पर 3-6 वरसों पर विसेश ध्यान देने के साथ इसी कारकरव सभी 36 जारा प्रदान किया जाता है वह सरकारी नीजी स्वेचिक संगठर जो आपकी जैसे बाल वाटका खुले होते हैं आगलवाडी होते हैं आगलवाडी तो सब को भी पता होगा इसका त्री स्कूल्स है यहाँ पर गवर्मेंट की तरफ से प्राइवेट तरफ से एंग्यों की तरफ से इन सब के ध्य जान दे जाता है और इनकी इंस्टिटूट भी होते हैं ठीक है अब सरकार की तरफ से यह मुख रूप से एक इकरत बाल विकास योजना जिसको ICDS के मार्धियम से प्रदान किया जाता है और केंद्रों को आमतर पर आंगनवाडियों के रूप में जाना जाता है ठीक है तो सरकार की तरफ चलती है आंगनवाडी वो ECC मतलब जो सुरुवाती यह होते हैं बच्चे के उनकी पढ़ाई रिखाई पर ध्यान देता है उनकी जाते हैं जिनने किंडल गार्डन, नर्सरी, प्ले, स्कूल, मॉन्टेशरी कहा जाता है तो आपने इन सबके भी नाम सुनेंगे किंडल गार्डन बोलते हैं ठीक है खिट जी आपका एक स्कूल होता है तो यह सारी प्राइविट समस्ता है इसकाई NGO के दारा गैर सरकारी का सभरतर करते हैं तो NGO क्या करते हैं जो सरकार के द्वारा ही फिजेंश आहती है वहाहां पर आपके पैसे सारी चीजह कह सकते हैं कि उनको प्रोवायट कर वाइए तो NGO उसके काम करते हैं ठीक है अब यह पूरा इस अपर हम कि कहां कहांपर कैसे होता है सबसे परदे जैसे इंफेंसी मलब दो से जब से बच्चा पैदा होता है तब से दो साल तक ठीक है और उसके बाद टूडलर हुड वलब दो से तीन साल तक क्योंकि घर में ही रहता है तो क्या होता है कि इसके और शेंटरस होते हैं जो प्रग्नेल लेडिज हैं आप्में सुना ओधान वाडी की तरफ से उनको भी बहुत सारी चीजे प्रोवाइट की जाती हैं थीक है तो यह इसीची के अंदर ही आते हैं काफि प्रोग्राम इससे चलते हुए इसका प्रीश्गूर्स यह तीन से इसके बाद ये किसके ये तो दोनों है जो 3-6 साल और 6-8 साल ये पूरा जो आपका इस्ट्रक्चर है ठीक है ये किसके अंदर आता है इसमें में ECC आपका वर्क करता है ठीक है इस फिगर से आपको समझनी भी आ गया होगा ठीक है तो ये सारी चीजे हैं जो ECC के अंदर काम करती है प्रतम दो वर्सों की अविद को सैसल काल कहा जाता है दो-3 साल की अविद की उम्द जब बच्चा निर्भता से स्वतर काम काल आत्म देखवार की और बढ़ता है उसे बच्पर कहा जाता है ठीक है तो ये पूरियेड है जह ध्यान देते हैं या डेकेर और क्रेंच में जब माता पिता दोनों आर्थिक अद्विदियों में सामिल होते हैं मतलब कभी-कभी डेकेर स्कूल भी होते हैं ठीक है कि माता पिता दोनों काम करना है तो डेकेर स्कूल होते हैं वहाँ पर बच्चों पर ध्यान दिया जाता है बच्पन से ही कई छोटी अवे दिख लिए play school चला जाते हैं ठीक है तो फिर से यह यहाँ पर दिखाया गया है आप लोग फिर से समझ सकते हैं यहाँ पर मैं बता भी चुकी हो foundational preparatory middle secondary तो यह figure आपको बहुत अच्छे से तयार करना है ठीक है यह काफी important है paper के लिए अब प्री स्कूल बालवाट का आंगनवाडी यह क्या है अभी देख भी चुके और भी देख लेते हैं बच्चों के आपचारिक स्कूली सिच्छा में प्रिवेस करने का चरण है यह यह आमतर पर तीज से छे वर्स की आयो की अविदिकी होते हैं इस उम्र के अधिकांस वच्चे आंगनवाडी केंद्रों बालवाडी यों नरसरी स्कूलों में पूर प्रात्मिक पर्गों में आपचारिक या गयर आपचारिक कारकों में भाग लेते हैं ठीक है यह अब अब तक भारत में स्कूल प्रणाली के दायरे से बाहर रही है क्योंकि भारत में इन सब चीजों पर इतना वो नहीं हुआ लेकिन आपकी जो NEP 2020 है और चारिक स्कूल प्रणाली में तीन से छे वरसों बच्चों को सामिल करके स्कूल सरजना में एक महतपूर बदला लाने की बात हो रही है यह भारत में एक संपन छेत्र के इसमें कई सार्वरिनिक निजी और स्वैचिक संगठन सेवाएं प्रणाल करने में सामिल होंगे यहाँ पर बहुत सारी संगठन साथ मिल के काम करेंगे आपकी गवर्मेंट है प्राइवेट है एंगियोज है तो यह एन एपी ने इसमें काफी अलग से ध्यान दिया है इसके बाद है चौथा चरण प्रारमिक प्रात्मिक ग्रेड का जिसमें 6-8 वर्म भारत में चरण आमतर पर प्रात्मिक ग्रेड स्कूल का हिस्सा रहा है जिसमें गत्विदी आदारिश सेचल द्रस्ट कोड को सीखने के पसंदीदा द्रस्ट कोड के रूप में व्यापक रूप से मानता दी गई है इसे अब प्री स्कूल से कच्छा दो तक एक निरंतरता के रूप में देखा जाता है ठीक है? 6-8 साल तक प्राइमरी ग्रेड में बच्चे पढ़ते हैं और इसमें भी अलग अलग तरीके से चीड़ें करवाई जाती है 3-8 वर्स की आयूप के प्री स्कूल साइटों के माद्य में से प्रदान किये गए विकास के सभी चेतर में बच्चों की समग और विकास पर ध्यान केंदित करने को सीखने के मुलभूत वर्सों के रूप में जाना जाता है 3-8 साल का जो उमर है वहाँ पर बताएगे कि बच्चों का जितने जादा ज्यादा अच्छे से विकास हो सके करना चाहिए उनकी करीकुलों एक्टिविटी है उन पर ध्यान देना चाहिए इसको क्या बोलते हैं? पाउंड नेशनल इयर ओफ लर्निंग बोलते हैं ठीक है? तो जो आपका निश्टा 4.0 है उसको क्या बोलते हैं? ECCE ही बोलते हैं ठीक है? निश्टा हम लोग नेश्ट लास में देखेंगे उसको डिटेल में निश्टा के चार चरण होते हैं 1.0, 2.0, 3.0, 4.0 तो जो आपका 4.0 है वो किसमें होता है? ECC में अब ECC को समझने के बाद ये भारत में कैसे समझते हैं? आईए प्रारमिक वर्सों के महत को समझें गुडवत्तापूर्ज ECC कारकरम को प्रहावित करने वाले विविन कारकों अप्रतेक सिच्छक को जो भूम का निभानी होगी उसे समझेंगे तो ECC निश्टा में ये चीज़ बताएगे है कि टीचर कैसे तयार अलग टीचर को कैसे तयार किया जाएगा इन एज के लिए इन बच्चों के लिए ठीक है? तो ये आप निश्टा देख सकते हैं निश्टा क्या है? निश्टा में टीचर्स पे ध्यान देता है इसमें आपका जैसे सबसे पहले निश्टा 1.0 जो एलिमेंटरी लेवल की टीचर्स को प्रिपेर करेगा ठीक है? निश्टा 2.0 है सेकेंडरी लेवल से रिलेट करेगा निश्टा 3.0 है फलन ये भी NEP आपकी जो है उस पे काफी जोर दिया है FLN पे कि मतलब को बच्चों को नॉर्मल चीजें है मैस से रिलेटिड हिंदी भासा से रिलेटिड ये सब आनी चाहिए ठीक है सुरुआती येर में तो इसको भी अब लोग देखेंगे इसके निश्टा 4.0 अरली चाइडूट केर एजुकेशन इसमें जो टीचर्स आते हैं उनको कैसे प्रिपेर होना चाहिए क्या-क्या चीजें होनी चाहिए इन सब के बारे में निश्टा पूरा वर्क करता है फूरे इंडिया में ठीक है इसके बारे में लोग निश्ट क्लास में देखेंगे क्योंकि यह अपने आप में ही अलग ही एक टॉपिक है ठीक है अब यह आप बस यह समझें निश्टा 4.0 इसीसी पे वर्क करता है इसमें टीचर्स ही रिलेट करते हैं तो यह आपके थे यहाँ पे जिसे आपका यहाँ पे सफल था एसीसीई था रमसाम लोग ने पढ़ा थी कि हिंदी पकवाड़ा पढ़ा नेशनल एवार्ट टीचर्स पढ़ा तो यह सारे इंपोर्टेब परेंगे इसकी क्लांसे जहां पर हम लोग देखेंगे कि देख्चा क्या होता है इसके निपन भारत क्या है और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभ्यान ठीक है क्योंकि इसे एक्जाम में प्रस पूछे आते हैं जिसे आपके क्या है तो सबसे पहले पर दिख्चा के बारे में पढ़ेंगे तो सबसे ज्यार्य है कि दिख्चा की फूलपॉण क्या होती है तो Digital Infrastructure for Knowledge Sharing ठीक है क्या है? Digital Infrastructure for Knowledge Sharing has been formally launched by the Honorable Vice President of India on 5 September 2017 ठीक है मतलब 5 सितंबर 2017 को यह launch किया गया था माननी है उपराश्टपती के द्वारा ठीक तो इसकी date याद दखनी है कि कब launch किया गया था जब आप Google पे जाके दीच्छा ऐसे type करते हैं ठीक है? तो कुछ लोगो आता है इसका यहाँ पे दीच्छा लिखा होता है ठीक है यह तो इसकी full form और कब launch हुआ था? यह काफी important है पूछा जाता है exam में अब इसके बारे में देखेंगे जब हम लोग इसको open करते हैं तो यह आपके ऐसी screen आएगी Google पे ठीक है? जो क्या है नेशनल डिश्चर इंफर स्ट्रक्चर और अवर टीचर्स मनले टीचर्स के लिए एक अलग से यह platform बनाए गया है ठीक है टीचर्स ट्रेनिंग के लिए उनके course के लिए कैसे पढ़ाना चाहिए कैसे बच्चों की need है उसे साफ से पढ़ाना चाहिए तो हम लोग सारी चीज़े देखेंगे दीच्चा सिचकों के लिए राष्ट्य डिश्डल वुनियाद धांचे के रूप में काम करेगी ठीक है किसके लिए सिचक के लिए काम करते हैं देश पर के सभी सिचक उन्नत डिश्डल टक्नीक से लेस होंगे जितनी भी डिश्टल चीज़े चल रही हैं सारी चीज़े टीचर्स को बताए जाएंगी क्या क्या है कैसे ICT का यूज कर सकते हैं क्लास रूम में ठीक है इसके अब दीच्छा पोर्टर सिच्छक सिच्छा के छेतरे समाधानों को सक्षम तेज और विस्तारित करेगा यहां पर है कि बहुत सारे लेशन बगरा होते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं कैसे बच्छों को पढ़ाना है और सारी चीज़े इस प्लेटफॉम पर प्रोवाइड करवाई गए हैं इससे सिच्छकों को सीखने और खुद को प्रसिचित करने में मदद मिलेगी जिसके लिए मूल लियांकर संसादन उपलब्ध होंगे ठीक है टीचर मतलब अप टू डेट रह सकते हैं इस एप के थुरू ठीक है कोई भी नई चीज एड हुई है या फिर मूल लियांकर से जुड़े हुई चीज है तो टीचर उसपे काम कर सकते हैं यह सिच्छकों को प्रसिच्छ सा हुए होते हैं जिससे की कच्छा में ऐसे हम लोग बच्चे की नीट के संसादन जुटा सकते हैं क्या टीचिंग मेथड यूज कर सकते हैं ठीक है कोई चीज अगर बच्चों को नहीं समझ में आ रही है तो कौन कों से तरीके ICT के द्वारा अपना सकते हैं जिससे के पोर्टर सिचक सिचक की छेतरे समाधानों को सक्षम तेज विस्तारित करेगा इससे सिचकों को सीखने और खुद को प्रसिचित करने में मदद मिलेगी इसके लिए मूल्यांका संसादन उपलब्ध हैं किया सिचकों को प्रसिचक सामगरी प्रोफाल कच्छा में समाधान और उप्योग कर रहे हैं और इंडिया में होता भी कि बहुत सारे सिचक हैं तो नई नई टेक्नोलोजी का यूज़ करके इसको बहुत ही अच्छी तरीके से बच्चों को सामने प्रसुत करते हैं कि बच्चे खेल खेल की जो बोला जाता है कि एक्टिविटी मैथेड करवा कि इसने MSRD और NCT को राश्टिए इस थरपन इन प्रयासों का समय करने और दीच्छा का निर्वान करने के लिए प्रेयृत किया है तो MSRD NCT कि एक संस्ता है जो सिचक के लिए काम करती है उनकी ट्रेनिंग करवाती जैसे जो आपके सिचक बनने वाले हैं प्री ट्रेनिंग बोलते हैं टीचर्स की या फिर टीचर्स जब बन जाते हैं उसके बाद जो ट्रेनिंग होती है उसका कौन देखता है एंसीटी देखती है आपकी ठीक है इसके दर राज सरकारी निकाय और जहां तक की नीजी संगठन भी अपने लक्षे और जरूरतों छमताओं के अधार पर दीच्छा को अपने संबंदि सिच्छा पहल में एकिकरिद कर सकते हैं जैसे आपकी नेशनल एजिकेशन पॉलसी है उसमें भी इसकी बात की गई है कैसे इसका यूज करके टीचर्स नएने तरीकों से बढ़ा सकते हैं वे निमलिकित बनाने के लिए दीच्छा की सुधां क उपयोग कर सकते हैं जैसे कि इन क्लास के अंदर कैसे सवसादल उपयोग कर सकते हैं कोई भी वैसा मैटरीर है खराब है उसको कैसे यूज करके मॉडल बना सकते हैं ठीक बच्छों को प्रस्तुत कर सकते हैं उसे या बच्छों से कोई क्रिएटिविटी करवा सकते हैं इसक teaching training content है वो कैसे बना सकते हैं इसके मूल लियांकन साइक बच्चों को कैसे अलग अलग तरीके से मूल लियांकन कर सकते हैं जो बच्चे बच्च प्यान्य जो कोई कर रहे हैं जो आसेस्मेंट गोष्णा सब्लग और निजीव संगठनों के परामर से उबरी हैं तो यह जो प्लेटफॉर्म बनाए गया है, बहुत सारे लोगों से बातचीत करके, उनके विचार विवाज करके फिर इसको बनाए गया है, जिरों ने दिक्षा में योगदान देने में सहायत, सहयोग किया है, अब इसमें बहुत सारे चीजें भी काम करत तो यह mobile app भी है आप देख सकते हैं जिसे अगर आप दीख्षा एप श्टोर पर डाउनलोड खरेंगे तो यह mobile app भी आ गया है जहां पर कहा है जिए दीख्षा प्लेटफॉर्म और इंगेजिंग लर्निंग मैटेरियर्च आपको लर्निंग मैटेरियर प्रोवाइड करवाए है इसके अलावा पैरेंट्स के लिए भी है पैरेंट्स भी उस पे बहुत सारी चीज़ें देख सकते हैं डाउनलेट दीख्षा एप एंड इसके qr-codes in your text books for easy access to all your lessons ठीक है आप दीख्षा एप डाउनलोड कर सकते हैं उसमें qr-code का function है उसको इसको इसके आप अपनी classes वगारा देख सकते हैं ठीक है इसके या कैस के features हैं यह हम लोग देख लेते हैं तो सबसे पहले qr-code इसमें qr-code की विवस्ता है सिचकों चात्रों के लिए राश्टी डिशल बुन्यादी डाचे तक उनकी ncr-t पुस्तकों में दिये गए qr-code को scan करने के बाद पहुंचा जा सकता है qr-code को scan करने के बाद portal उन सुझाओं विश्यों के साथ आएगा इनका आप अध्यन करना चाहते हैं ठीक है जैसे आप आपने ncr-t की बुक्स देखिया है वहाँ पे qr-code दिया होता है उसको आप दीख्चा एप से scan करेंगे तो उस चीज से related जितनी भी important चीजें है या पिर कुछ भी है teaching material है ठीक मूल यांखन को कोई है तो वह सारी चीजे आपको दीख्चा एप पर दिखाई पड़ेगी ठी दीख्चा एप है जो पोर्टल अंग्रेजी विन विस्यों में उपलब्द है जिसमें हिंदी है मराथी है तमिल है तेलगू आपकी आद 18 भासा हैं सामिल है कितनी भासा हैं तो 18 भासा हैं सामिल है 18 भासा हों में आप अपना content देख सकते हैं आप अपनी सुवदा के आधार पर कोई भी भासा चुन सकते हैं ठीक है आपको हाँ पर भासा चुनने का option होता है आप किसी भी भासा में देख सकते हैं यह नहीं कि इंग्लिस में ही है जो किसी के समझ नहीं आएगा 18 भासा हों में यह चीछ दी गई है इसके बाद है इस्थान आधारित पोर्टर सबसे प इस अलाके में रहते हैं तदा अनुसार है आपको उस छेत्र में चल रहे है पाटकम दिखाएगा जिससे कि आप अपने kawesal set के अनुसार वांचित पाथ कम चुन सकते है ठीक है अविस्थान क्यू पोस्ता है कि आप कौन से स्कूल में है या कोश भी दिल जिसे आप कच्छा आधारित दीक्षा पोर्टल के लिए उपयोग करता को वह कच्छा चुरने की आवसकता होती है जिसकी अध्यान सामगरी तक पहुंच बनाई जानी चाहिए उस मानक पर क्लिक करें जिसकी अध्यान सामगरी आप ऐसेस करना चाहते हैं और सब्मिट बटन दर्ज करें अब आपको जिस भी क्लास की सामगरी चाहिए जिसे अब उसमें भी सब्जेक्ट आपके साइंच चाहिए मैच चाहिए ठीक है या फिर हिंदी चाहिए तो वह सब आप सेलेक्ट करके उस चीज को उस एभ पर देख सकते हैं ठीक है इसके और एडवांटेज और टीचर नहीं बता पा रहे हैं तो वहां पर और जो टीचर कमिल्टी अइड है उससे आप डिसक्स करकी एक कोई सरल उपाय या तीर मैटेरियल आप देख सकते हैं जो अपने चाहिए आप को बढ़ाने के लिए पार्ट को में सामिल हों, और पूरा होने पर बैच और प्रिवार पर अरजित करें, अब टीचर्स ट्रेरिनिंग का भी यहां पर प्राप्धान है, अगर आपको किसी जिसे पर्टिकलर छेतर में कोईश्किल्स हासिल करने हैं, तो इसमें कोर्स भी है टीचर्स के लिए, वह आप कोर्स सेलेक्ट करके उसको पुरा देखें, सीखें, ठीके, फिर उसका आपको प्रमारपत मिलता है बैच मिलता है ठीक है तो यह सारी सुगदाइं आपकी दिख्षायत में हैं एक स्कूर सिच्छा के रूप में अपने करियर के दोरान अपने सिच्छर इतियास को देखें ठीक है इसके अदराज विवाग से अधिकारिक गोसनाइफ राप्त करें यहां पर मुल्यांतन का भी बहुत अच्छा साधन दिया हुआ है जो टीचर्स कर सकते अपने स्टूडेंट के लिए इसके आद है कि इस्टूडेंट को कैसे इससे लाब हो सकता है दीख्षायत तक पहुंचने दीख्षायत तक पहुंच रखने वाले चात्र आसान औ सक्षम होंगे इसमें बहुत इंट्रेक्टिव वे में बताया गया है जिससे कि एक कोई भी आपका लेशन है जिसको आप नहीं अच्छे समझ पा रहे हैं तो यहां पर क्लास बगरा भी पड़ी हुई है तो आप लोग उसको देख सकते हैं ऐसी विसेस्ता है जिनके माध्य कि एक सब्सक्राइब इसका जाने हैं जिन अवाबों के पास अपने मोगाइल में देख्षा आप है वे अच्छा की गत्वतियों पर नजर रख सकते हैं और इसकूर समय के बाहर संकाओं का समादा कर सकते हैं तो अब किसा पढ़ाए जा रहे हैं जट्वतियों पर भी जो parents हैं वो नज़र रख सकते हैं अपनी बच्चों की अगर कोई समस्या है तो फिर बाद में teacher से मिलके उसको solve कर सकते हैं ठीक है ये इसमें सामिल सभी हितकार हित धारकों के बीच परेशानी मुक्त बाचीत के लिए एक प्यापक मंच है या फिर उसमें भी बहुत सारी teachers हैं किसे से related आपको लगता है कि मेरे बच्चे को इस बारे बात होनी चाहिए तो आप वहाँ भी पूश सकते हैं ठीक है यह देखो बोर्ड लिखा है कि आप कौन से बोर्ड से हैं आप सेलेक्ट करेंगे फिर मीडियम फिर क्लास तो उससे रेटी जितनी भी बुक्स हैं आपके सामने आ जाएंगी ठीक है यह यह पर गूगल पर जाके अच्छे से देख लेते हैं जिसे कि आपको और अच्छे से क्लिर्टी हो जाएगे। यह आपने गूगल एप ओन कियाँ यह पर बता जा रहे हैं यहां पर आप देख्णा तरीक्षा करेंगे क्लिप करेंगे तो सब्बसे पहले यह आपका दीख्छा पोर्ट करके में वह बहू है तो अगर और स्टेट कौन सा है सारी चीजे तो यह आप लोग देख सकते हैं भारत में कितनी जगा पर करेंट यूज है आप लोग देख सकते हैं यह अब क्लिक करेंगे कौन साब का बोड है यह सारे बोड आपके दिये गए है ठीक है तो जिस भी बोड से आप जिस स्टेट्स हैं वो सेलेक्ट कर सकते हैं इसके अड मीडियम आपका क्या है अब देखो यह आप यह आईगा टीचर साफ है यह स्टूडेंट है पैरेंट है एस्कूल के कोई है या फिर अदर कोई है तो आपको जिसे आपने student सेलेक्ट कर लिया continue करेंगे फिर आपका board आएगा यहां पर आपने board डाल दिया ठीक है उसके बाद है आप medium डालेंगे आप देखो यह भासा है जो 18 भासाओं के लिए बात कर रहे थे तो यहां पर सारी भास इसका content है तो मालो हम लोग class 10th select करते हैं आप क्या करेंगे submit कर देंगे ठीक है अब क्या है जो आपकी class 10th से related जितनी भी चीज़ें है यहां पर दिखाई देंगी ठीक अब जिसे accountancy है यह सब चीज़े है आप देखो biology की यहां books पड़ी हुई है ठीक है business study है chemistry है आपकी तो स सारी चीज़ें यहां पर उपलब्ब हैं अब हम लोग को यह open करके देख लेते हैं यहां पर कैसी यह सब चीज़ें होंगी अब यहां पर फिर से पूछेगा कि आपकी जो भी data वगर है वो पूछ के आप open कर सकते हैं और अपना जो भी books चाहिए उसके पूरा देख सकते हैं ठीक है और उसके कोई material है वो देख सकते हैं लेकिन आपको अपनी जो भी location है आपका नाम क्या है सारी चीज़े फिल करने नाम के पड़ेगे बड़े यहां ठीक है जैसे हाँ गेस्लियौ पश्टी स्टूडेंट हो गया अब इस अब यह ओपन होके आएगा यहां guest में आप लोग अपना नाम भी लिख सकते हैं जिसे यहां पर अब देखो यह submit होके आगया अब हम लोग यहां पर कोई अगर book open करेंगे वालो हम लोग यहां पर यह computer की book open करते हैं इसको open करेंगे तो यह देखो आपकी पूरी classes हैं यहां पर अप लोग ऐसे class यहां पर पुरा content दिया जो ncr.t में आपका होता है आप ऐसे भी देख सकते हैं इसके लावर जैसे आपको वीडियो देखने है तो यहां पर आप देख सकते हैं यह और लिखा है यहां वीडियो पर क्लिक करेंगे जब ठीक है तो इस से रिलेटेड़ सारी वीडियो जो भी क्लास इसकी है आपकी यहां पर आजाएंगे अब देखो यह पूरा दिया गया है कि चैप्टर 2 है चैप्टर 3 है 4-5 इस पकार से अब यहां पर वीडियो इंट्रक्टिव यह डॉकुमेंट फॉर्मेट यह कुछ भी तो भी वीडियो पर क्लिक हो नहीं रहा है अब लोग और कोई इसे यह एकोनोमी की खोल के देख लेते हैं इसके वीडियो देखते हैं यह देखो वीडियो पर क्लिक करेंगे इसका यह आ गया ठीक है अब इसके वीडियो पर क्लिक करते हैं तो यह आपकी वीडियो से रिलेटिज यहां पर चीज़े देखा है एक्स्प्लाइशन कंटेंट इसके क्लिक करेंगे इसका खुछ दिक्तत हो रहे लेकिन इस पतार से आप करके इसको यूज कर सकते हैं ठीक है तो समझ देखा हम लोग ने ऐसे आ सकते हैं आप आप लोग सारी चीज़ें यह कहके देख सकती है स्थिख देख लेतें लिए कि मेन हाइलाइट कि इसे पाठ्ट चर्य और संसादन दीख्षा राष्टिय पाठ्करम के अनुसार डिश्टल सामगरी और संसाद्रों की विस्तर स्रंखला खजान करता है सिच्छक अपने सिच्छक में सायता के लिए पाठ, योजना, कार, पत्रक, वीडियो, और अनित, सैच की सामगरी तक पहुं सकता है क्यूर कोड का सिस्टम है, इसमें क्यूर कोड आप अपनी बुक से स्कैन करके अपने कंटेंट तक कहुं सकते हैं, ठीक, इसके सिच्छक को प्रसिच्छित होना है, कोई चीज अलग से सीखनी है, वो यहां पे कोस्ट कर सकता है, और उसको जो भी डिप्लोय या डिग्री भी करवा दी जाती है, ठीक, इसके मूलीख अउप करर, तो दीख्छा, आप कोई भी भासा में देश भर में, आप कोई भी भासा कहीं से भी बिलोग करते हैं तो आप इसका कंटेंट देख सकते हैं, ठीक, विविद प्लेट्फोर्म के साथ एक ही करण, आप दीख्छा है तो आप इसलिए यहां पे बहुत आसान तरीके से आपको सारे कंटेंट भी हो जाता है मोबाइल आप के माद्यम से पहुंच इसका मोबाइल आप भी है जो आप लोग अपने मोबाइल में भी इसका यूज आसानी से कर सकते हैं ठीक है और जो भी अलग-अलग जगा पे टीचर से हैं उन से आड हो सकते हैं ठीक है अपने बच्चे की गत्वितियों पे नजर रख सकते हैं तो यह आपका दीख्चा था आसा करती हैं आपको समझ में आ गया होगा इसके हम लोग देखेंगे कि निपुन भारत क्या है एनीपी 2020 के अनसा सिच्छा प्रडाली के सरवोच प्रात्मिकता दोजार पच्चिस तक प्रात्मिक विध्याले में सार भामिक मूल पुत्ष साक्षर्ता और संख्यात मक्ता हासिल करना है जो हम लोग FLN की बात करते हैं फांडेशनल लिटरेसी और निमिरेसी वो प्राइम के लिए तभी प्रासंगिक होगा जब यह सबसे बुनियादी सीखने की आवसकता यानि बुनियादी इस तरफे पढ़ना लिखना और अंक्रगरित पहले हासिल की जाएगी इसके अंसार से बताएगे कि जो चात्र है जब तक वो बेसिक चीजे नहीं सीख पाएंगे जैसे कि आधार पर मूनबूत, साक्षर्टा, संख्यात्मक्ता और एक राष्ट्री मिसन इस्थापित किया गया है ठीक है तो यह एफलन के लिए मेन बनाया गया है सभी राज की अंदर सासे प्रदेश सरकारे सभी प्रास्मी स्कूनों में सार भॉमिग मूनबूत, साक्षर्टा और संख्यात्मक्ता राष्ट करने के लिए तुरंत एक कार्यान में योजना तयार करेगी, 2025 तक राष्ट किये जाने वाले चरण वाले लक्षों की पहचान करेगी, उनकी प्रदत पर बारिकी से नजर और निगरानी रखेगी, ठीक है, कि बच्चों को डेली बेसिसी जो नौर्मल रीडिंग, राइटिंग और गड़िस से रिलेटेज जैसे बच्चा कोई सामाल लेने गया है, तो दस रुपे लेके गया है, पांच रुपे सामाली तो उसको पता होना चाहिए, कि पांच रुपे उसको वापस लिखे आने, ऐसी नौर्मल चीजां बच्चे को आने चाहिए, ठीक है, तो निपुन भारत है, यह आप जिसे हम लोग ना भी गूगल पर देख्चा का देखा, ऐसी हम लोग जब उसके निपुन भारत डालेंगे, तो यह लिखे आता है, कि कहा से, डिपार्टमेंट ओफ स्कूल एडुकेशन और लिटरेसी, ठीक है, इसक लोग इन करते हैं, तो यह ऐसे लिखे आता है, आपको डिपार्टमेंट पता होने चाहिए, किस डिपार्टमेंट कहा ही है, और किस के लिए छोटे बच्चों के लिए बनाए गया है, ठीक है, इसके बाद यह है आपका निपुन भारत, इसमें आप लोग देखते हैं, एन के लिए है, ठीक है, तो उसको और टीचर्स के डाइट में ट्रेनिंग वगरा होती है, वो कैसे काम करती है, यहां पर राजसरकार कैसे काम करती है, ठीक है, इन सब को ध्यान रखके यह बनाए गया है, ठीक है, राश्टी सिच्चा नीथी 2020 के अनुशार स्कूली सिच्चा प्राली करें सर्वोच प्रात्मिक्ता दोजार पच्चिस तक प्रात्मिक इस तर पर मूल बूश साक्षर्ता और संख्यात्मक्ता कौसल का सारवभी में अधिगर्ण हासिल करना है, तो कब तक यह किया गया है, यह भी आप से पूछा जाता है कि NEP ने FLN जो आपका नहीं बात कर रहे हैं साक्षर्ता और संख्यात्मक्ता कौसल, ठीक है, पौंडेशन, लिटरेसी और नुमेरेसी यह कब तक राप करनी है, दो हजार पच्चिस तक, ठीक है, मूल बूश सिच्चा एक बच्चे के लिए सबविस की सभी सिच्चाओं का आधार है, समझ के साथ पढ चीजें बच्चे को आनी ही चाहिए, टीचर की पूरी रिस्वाक्समिल्टी है, क्लास तीन के बाद मैच का थोड़ा सा लेवल हाई होता है, तो बच्चे फिर उस चीज़ को समझने में दिक्कत मैसूस करते हैं, इसलिए यह बनाये गया है आपका क्लास तीन तक के बच्च अनी है समझ का गठन किया गया है, ग्रेड बन मनला क्लास वन के लिए विद्ध्या प्रवेस दिसान देश को मॉडूल विटास बनाये गया है, एक विद्ध्या प्रवेस से इसको हम लोग एक दिन कभी अलग से भी पढ़ेंगे, तो यह भी इसके लिए बनाये गे, क्लास बन मनला जब बच्चा क्लास में एंट्री करेंगे, जा उसका इड्विशन होगा, उसको क्या बोला गया, विद्ध्या प्रवेस, प्री स्कूल से ग्रेड फाइव तक सिच्चकों और स्कूल प्रमकों के लिए निश्टा एफलेन, एफलेन तो अभी समझ गया है ना, कि र इस्था भी एक प्रोग्राम है, इसके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे, ECC हम लोग पढ़ चुके हैं, जो लोग क्लास देख रहे हैं, उनको पता होगा, तो इनिश्था ECC, ठीक है, तो मूलबू सिच्चड अधनियम, जिसको क्या बोलते हैं, FLS का संचालन किया गया, Foundation Learning Study, तो समझगे ने, Class 1, 2, 3 के लिए, आपका निपन भारत ये अभ्यान चलाया गया है, जिसमें included है कि बच्चे को Foundation Literacy and Numeracy आनी चाहिए, बेसिक जो चीजे है, Class 3 तक, वो फुल्पिर होनी चाहिए, और ये सारी जगा लागू होना चाहिए, कब तक 2025 तक, ठीक है, इसके FLN संसदादनों की उपलबता है तो, दीक्षा FLN Portal का निर्मार किया गया है, अब देखो दीक्षा का भी निर्मार दीक्षा को भी यहां पे include कर लिया गया है, इस चीज को फुल्पिर करने के लिए, ठीक है, सो दिशिये पठन अभ्यान का संचालन किया जाएगा, स्कूल ब दिशान दोते हैं, तब माता पिता कैसे बच्चे को हैंडल करेंगे, उसकी पढ़ाईल का अपके से ध्यान देगे, इन सब के लिए भी दिशानिर्देश है, ठीके मूल वो सिच्छा में सामदाई, भागजाहरी के लिए दिशानिर्देशों का विकास, सैच्छी कारबल, AT DTF और जिलाकार बल सदस्यों DTF का प्रिशिच्छर, ठीके सब की ट्रेनिंग का यहां प्राभ्धान दखा गया है, जिससे की बच्चे को पूरी तरह सिच्छा पर बहुत अच्छे से ध्यान देने की विवस्ता की गई है, मूल वो सिच्छा में पहल पर राश्य सम्मेलन, स तरवोत्तम प्रिथाओं का आदान, प्रदान, इस्तिति साजा और चुनोतियों को समझने के लिए जमीनी इस तर से आवाज है, इसका क्या मतलब है कि पूरा एक ग्राउंड लेवल पे इस सीच्छ को किया जाएगा, जिससे की यह नहीं हो कि यह तो मतलब जो हाइपाई है अच्छे संस्थान है, वहाँ पे यह सब चीजे है, पुरा ग्राउंड लेवल पे ही इसको अपनाया जाएगा, ठीक है, सभी राजियों केंसाजी प्रदेसों में मिसन कार्यान, वेन की निरंतन ट्रेकिंग एवन निगरानी, मासिक, त्रमासिक और वार्सिक में की जाएग का मन्तली भी होगी, आपकी और त्रमासिक और वासिक भी होगी, ठीक है, अगर निपुन भारत यह किसलिए बनाए गया है, में क्लास 1, 2, 3rd के बच्चों के लिए, ठीक है, जहाँ पे सारे लोग मिलके, सारी चीजे मिलके, इसके काम करेंगे, ठीक, इसके इंडिकेटर से म कौन लोग इसमें सामील है काम करने के लिए निपुल भारत विसन की प्रगर्ति पर नज़र रखने का काम 12 संकेट कों के मादर से किया जाएगे, जिसमें सेच्छित को प्रसासनिक दोनो संक्यतिक सामिल हैं, सेच्छितियों में सिच्छिक और बच्चों के लिए विद्या अधिक्म सामगिरी का विकास विद्या प्रवेस का कार्यानवेन, सिच्छिकों का निष्टा, EFलN, प्रसिच्छड, सैच्छिरिक कारबल, ATF, सदस्यों का बच्चों को भी सिच्छित क्या या और पैरेंट्स के लिए अलग से दिसा निर्देश बनाए गए हैं ठीक है टीचर को बीच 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 पे प्रसिच्छड भी दिया जाएगा इसके अलावा जो एकाड़मिक टास्क पोस है अमलब टीचर के अलावा भी तो इसकूल भहु है यह सारे सिस्टम वह तो आगे की सिच्छा बहुत अच्छी होने वाले है इसके इसके कुछ हाइलाइट है निपुर भारत के वह हमें देखेंगे मूलवूत कौसल में सुधार ठीक है निपुर भारत का प्रात्मिक फोकस समझ और संख्यात्मक्ता के साथ पढ़ने में च चाहिए तब ही वह आगे की सारी चीजे हैंडल कर पाएगा और अच्छे से सीख पाएगा प्रारंबिक ग्रेट सीखना कारकरम मुक रूप से प्रारंबिक ग्रेट कच्छा एक से तीन के चात्रों को लक्षित करता है तो यह बात भी आपको याद रखने है यह किन बच्छ के लिए बच्छा एक से तीन के लिए इसका लक्ष बना हुआ है ठीक है क्योंकि सोद से संकेत मिलता है इन वर्सों की दोरान मजबूत मुल्वूस कौसल का निर्मार एक बच्चे की समक्र सहचिक सफलता के लिए मैशपूर है क्योंकि इसे आपको बताए कि छे वर्स का पिरलब हो रहा होता है तो उसका हम लोग अच्छ से यूज़ करेंगे तो आगे के वर्सों के लिए बच्चे के लिए बहुत अच्छा हो जाएगा ठीक है इसे अब मुल्यांकन और सुधार निपन भारत उन चात्रों की पहचान के लिए नियमित मुल्यांकन सामिल है जो पढ़ने और संख्यात्मक और पिछण रहे हैं एक बार पैचाने जाने के वाद इन चात्रों के अपने ग्रेड इसका तक पहुंचने के लिए लक्षित उप्चार और सहायता राप्त होती है ठीक है मुल्यांकन किया जाएगा देखा जाएगा कहां पे क्या कमी आ रही है इसके हसाब से सारी चीजें प्रोवाइड करवाई जाएगी इसलिए टीचर की ट्रेनिंग भी रखी गई है तो उनको बच्चे की जो भी कमिया है उनके हसाब से उनको भी ट्रेंड किया जाएगी वो इस प्रकार से पढ़ा पाएं ठीक है तो आगे की सिच्छा भी बहुत है और हर टाइम आपको अपडेट रहने की भी आवसकता है सिच्छक प्रसिच्चड कारकरम साक्षर्ता और संख्यात्मक प्रड़ामे सुधार के लिए सिच्चकों को प्रभावी सिच्चड रढ़ीतों में लेस करने के लिए सिच्चक प्रसिच्चड और छमता निर्वान हैं और टीचर्स के अलावा जो भी स्टाफ है वो सब मिलके इस पर काम करेगा प्रोदोग की उप्योग कुछ मावलों में कारकरम के तरह सिच्च्छ और सिखने में सायता के लिए प्रोदोग की का लाव उठाया जाता है ठीक है तो यहां पर टेक्नलोजी का काफी अच्छ इसे कर पाएंगे तो यह हमारा था निपुन भारत आसा करती है आपको समन में आ गया होगा तो में आपको याद रखना है किस ग्रेट के लिए बनाए या क्या इसका में उद्देश है ठीक है इसके बाद हम लोग देखनेंगे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभ्यान यह किस लिए जरूरी है बेटीयों को पढ़ाना सबसे पहले जब बचाना है क्योंकि बहुत सारे अभी ऐसे एरिया है जहां पर यह चीजें आती हैं कि लड़की नहीं लड़का होने चाहिए ठीक है तो इस अब भारणा को भी चेंट करना सारे लोग ही इक्वल हैं सबको ह इक्वल देखना भी चाहिए ठीक है तो यह लड़कियां भी आप लुग देख सकते हैं अलग अलग उसमें इस्ट्रीम में जाती हैं आर्टिस्ट बनती हैं लॉयर होती हैं टीचर्स वी होती हैं पाइलेट आज कल सारे फिल्ड में लड़कियां जा रही हैं अच्छा इस पर कीनियुए अकीड़ antisी देखते हैं इसके क् yo और स財्श को शक्ति हैं इसका क्या है यहाँ इसका मूँल मंत्र ये है बेटा और वी एक सामान ठीक है फियाको मूल मंतर पता होना चाहिए आई बेटियों कि जन्म का जस्म वनाई heißt हमें अपनी बेटियों पर अतना ही नाजक्रों से उन्होंने यह बात कही थी जब यह अभ्यान चला गया था ठीक है वल्लों कि बेटी के जन्वरी से पांच और लगाने है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की सुराज प्रधान मंतरी ने 22 जन्वरी 2015 अभी ये डेट आपको याद रखनी कब की गी थी 22 जन्वर में गिरावट को रोपने में मदद करती है और महिला ससिक्ती करण से संबने मुद्धों का समाधान करती है तो यह तीन मंतरा ले जो इसको चलाते हैं ठीक है योजना के मुख गटकों में पहले चरण में PC और PNDD अतिनियम का कार्यान में राष्ट व्यापी जागुक्ता औ हर्षार अभ्यार्याद और चैनीस सौझ फों जिलों अब सौझ फों कॉं से जहां पर लिंग अनुपाट कम था थी कर है चार्षा इकार सामिल है तो यह पहलें सोझ फो में चलाया है तो जहां पर लिंग ंपाफी कम था gefुि निये इस तbecस्रण दे सम्मेधन सील और रही है क्योंकि अब भारणा को बदलने में ही बहुत साल भी लग चुके हैं कब से इन सब चीजें पर काम भी वह रहा है फिर भी अभी पूरी तरह कहीं नहीं हो पाते हैं ठीक है और कहीं नहीं होता है कि लड़की है तो मतलब इसका काम है यह सब चीजें करना नजरी से जाता है इसलिए यह जना में चलाए गई ठीक है एंडिये सरकार बालकाओं के प्रेट समाच की द्रिस्तिकों में परवस्तनकारी बदलाव लाने की कोसिस कर रही है प्रदान मंतरी मोदी निम्मन की बात में सेल्फी वीड डॉटर पहल सुरू करने वाले हर्याड़ा के बी बेटियों के साथ अपनी सेल्फी बेजने का भी अन्रोग किया और यह जल्दी दुनिया भरग में हिट हो गई थी तो यह काफी उस टाम पे चल भी गया था ठीक है तो मतलब कहीं न कहीं है कि अब धारणा हम लोग ही चेंज करते हैं जैसे आप लोग यहाँ दे सकते हैं सर सेल्फी बेजी बारत तो दुनिया भर के कई देशों के लोगों ने बेटियों के साथ अपनी सेल्फी बेजी हो यह उन सबी के लिए गर्व का अफसर बन गया जिनकी बिटिया है ठीक है तो बहुत सारे लोगों में इससे परवरतर भी आया उन्हों सुचा कि जब एक नौ ना की ऐसा कि आपको गलत तरीके से इंडिकेट किया है या पिर आप समाज में रहे हैं लिके आपके आपको समाज में कोई आपका हिस्सा ही नहीं है किसी जिसके आप काम नहीं कर रहे हैं institution पढ़ाई करना जॉब लेना ही सीमत नहीं होता है बहुत सारी चीज़ें और भी हो योजनाय चलाएगी जिला इस तरी करमचारियों और फ्रेंट लाइन कारकरताओं की चमता को बढ़ाने के लिए चमता निर्माण कारकरम संचालिट किये जा रहे हैं और प्रसिचिकों को प्रसिचट दिया जा रहे हैं ठीक है तो इस पे अभी भी भी सारे काम होते हैं इस अक्टूबर 2015 तक सभी राज के अन्साशित प्रदेश के महिला एवन बाल विकास मंत्रानों को सामिल करते हुए ऐसे नौ प्रिसिच्छर कारकरम आवेजित किये गए थे ठीक है तो आप लोग यहां देख सकते हैं कि इसके कितने लंबे टाइम तक काम हुआ और काफी अच्छा काम हो ऐसे काफी इंप्रूव्मेंट भी देखने को मिला लोगों के भी जागरूपता भी देखने को मिला बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजरा 22 जरवरी 2015 को देश के बा आयोग अवेज में यह योजना मिसन सकती की संबल उप्योजना के एक घटक के रूप में संचालित की जा रही है तो इस योजना से जुड़ी हुई और भी चीज़ें चलाएगी जिससे भी कीस धाराड़ा पर काम किया जाए और मेन कहां स्टार्ट हुआती है 22 जनवरी 2015 को स्टार्ट हुआ था ठीक है अब इसके कुछ की पॉइंट है जो लोग डिसकस करेंगे यह अभयान भारा सरकार जारा 22 जनवरी 2015 को शुरू हुआ था इसके दो मुख प्रमुख चीजें हैं इन पर मेन ध्यान दियां कि सबसे पहले तो बेटी को बचा हुए क्योंकि बेटी है इस पहल का उद्देश बालकाओं के महत के बारे में जागरुता बढ़ाना करने अब ब्रूड हत्या और सिस्व हत्या जैसी प्रताओं को हतोसाइद करना इसका उद्देश लड़कियों और महिलाओं के अद्कारों की रक्षा करने वाले कानून लागू करना का भी है समाज में देखने को मिलता है तो उसके उनको पता कर लेते हैं कि बेटी है तो वहीं पर खतम कर देते हैं यह सब चीज़े देखी गई है इसके बाद दूसरा है बेटी पढ़ाओं अब लड़कियों को सिच्छित कैसे करें सिच्छा पर काफी काम किया गया यह घटक समदायों को लड़कियों की सिच्छा और विकास में निवेस करने के लिए प्रोसाहित करता है जिससे यह सुरिष्चित होता है कि उन्हें गड़वत्ता पूर्व सिच्छा और समान अफसर प्राप्थ हो इसका उद्देश लड़कियों को सिच्छा के मादिने से ससक्ट ब बनाना जो भी वह बनना चाती है उसके काम करना ठीक है उसको सही योग भी करना इसके की फीचर्स हैं जो लोग देखेंगे आश्टी और जमीनी इस तर पर बकालत और जागरुपता अभ्यान चात्रवती और प्रोसायन के मादिन से बालका को सिच्छा को बढ़ाना लड़ बहुत सारे कानून भी बनाएगे ठीक है जिससे की करन्या भूड हर्थ्या जैसे समस्यां भी खत्म हो अभयान में समधाई भागदाई को प्रोसाय तर लिंग भेद्वाव करने ब्रूड हर्थ्या से समधिन बुद्दों के निगरानी करना उनका समाधान करना ठीक है लिं के अधिकारों को बढ़ावाद देने के प्रयास का एक हक है तो जो अपनी बच्चियां है उनको एक अलग सकते हैं उनको ससकती करण बनाना वो अपने खुद के पैरों पर खड़ी हो पाएं इन सब ध्यान में रखके अभ्यान चलाए गया इसका उद्देश लड़कियों के प्रति भेदवाव करने वाली गहरी जड़े जमाम चुकी रूड वात्ता और प्रथाओं को चुनोती देना एक ऐसा वात्तावर बनाने जहां लड़कियों को मैत दिया जाए सिचित किया जाए और सुसक्त बनाए जाए ठीक है तो आप लोग भी इस सब में कार्श कर सकते हैं जहां पर आपके कुछ एरिया हैं भूट सारे लोग हैं मैंने के ती हर जगा है कहीं न कहीं सब चीजें अपने घर से ही स्टार्ट होती हैं तो आप लोग भी इस सब ध्यान ने खीक है अगर ऐसी कोई चीज होती है तो आप भी एक अच्छे नागरी की तरह उनको जाग पूछें पूछें लेक्स टॉपिक है जिसमें आप प्यम स्री एफ एलेन और विद्ध्य प्रिवेस के बारे में जा रहेंगे और यह जो करेंट अफेर है आपकी एकलब मॉडर रेजिदेसर स्कूल इसके अलावा डी ट्रॉपल एस भी जो आपका एक्जाम करवाता है इस तो सारे जो जितने भी टीचिंग के में आपके एकजाम होते हैं यह समें ही पूछा जाता है तो सबसे पहले हम दोग देखेंगे कि PM3 इस्कूल क्या है यह क्यों बडाए गया है तो आपको सीजय से यह पता होना चाहिए कि PM3 इसकूल जो है जो आपकी NEP 2020 बनी है ठीक है उ इसमें कैसे बताएगे कि बच्चे पर कैसे काम किया जाएगा टीचर क्या क्या चीजें यूज करेंगे बच्चे को quality education provide करने के लिए तो पूरा उसी पर depend होके इस school बनाएगे हैं और कि अंदर सासित ये school है जैसे आपके KVS होते हैं और NVS होते हैं ठीक है तो ये कौन से department से belong करता है department of school education and literacy इसके PM सिरी यहां पर सिरी की आप लोग full form देख सकते हैं तो ये आपको याद रखने है Schools for rising India तो PM सिरी जो लिखा हुआ है तो सिरी का मतलब है Schools for rising India और PM मतलब फृधान मंतिर ठीक है तो थोड़ा से इसका introduction से देखेंगे कि सबसे पहले कि केंदर सरकार की एक योजना है ठीक है जो KVS और NVS की ही तरश पर बनाएगी है कि इस पकासे KVS और NVS आपके केंदर सर KVS NVS में ही लागू होता है तो PM सिरी पर भी इसी प्रकासे चीजे रखी गई है ठीक है तो यह 14,500 से अधिक PM सिरी इसकूर्स विक्सित किये गए है जहां प्रतेख चार्त का स्वागत देखवाल किया जाएगा ठीक है फ्लस उनकी holistic development पर ध्धान दिया जाएगा उनको ऐस यहां पर यह चात्रों को पोसित करेगा मनला सारी वो चीजे प्रोवाइड करवाएगा जो NEP 2020 में बताई गई है ठीक है यह योजना में जब बनाई गई थी मनला इसमें बात हुई थी एक जर्वरी 2017 से खीक है और इसको बोला गया थी कि पांच मर्स के अरद्ध में लागू करने का प्रिस्ताव भी आएगा तो यह 2022-23 में मनला पहले स्कूल खोले गए इसके 2026-27 तक इसका पुरा प्राप्धा रखा गया है ठीक है अब में चीज देखते हैं कि यह कब स्टार्ट हुई तो 7 सितंबर 2022 को प्रायोजी तीड़ना को मंजूई दीगी तो इसकी आपको लागू होने की डेट या रखनी है कब लागू ही 7 सितंबर 2022 को ठीक है यह स्कूल राष्ट्रे सिच्छा नीती की कार् बच्चों ने नहीं देखिए वो लोग देख सकते हैं तो उसके जो भी पैमाने पैरा मीटर्स हैं ठीक है उसमें जो बात बोली गई है उनके उपर डिपेंड होके ही यह स्कूल पूरे खोले गए ठीक है वे अपने समधी छेत्रों में न्याय संगत सवावेशी आनंद में स्कूल बातावरण में उच गुडवक्ता वाली सिच्छा प्रदान करने में नेतरक्त करेंगे ठीक है बच्चों की जो भी मतलब कहां से वो आये हैं उनकी मातर भासा क्या है वो सब पर ध्यान दिया जाएगा और उनका पूरी तरह खयाल लखा जाएगा ठीक है अब कि अनुप रेखा है कि अनुदेश सात्मक नहीं होगी मतलब एक बच्चे को पूरा ही इन्वाइरमेंट प्रवाइड करवाएड जाएगा ठीक है और जितने भी संबब प्रिव्यास हैं जितने भी संसादन है वो सब इसको दिये जाएगे स्कूल में ही ठीक है एनिपी में कि अनुदेश को केंदर में रखते हुए कोई भी सम रूपी करण एक रूपी करण या कठोर सरशना उत्रश्टता की विसेस्ता की अनुमत नहीं है कोई कठोर स्ट्रक्चर नहीं होगा कि एक ही चीज फॉलो करने हैं हाँ पूरा विजन एनिपी का रहेगा लेकिन जो जो रख जिस विकार से भी लगती है तीचर अपने इसाब से कर सकता है ठीक है एक विकासिल दस्तावेज है जिसमें कोई भी परवलतन भी किया जा सकता है ठीक है अब इसके छे पिलर है जो आपको याद रखने है और छे पिलर भी आपकी नेशनल एजुकेशन पॉल्सी दोज यह इनलोंगो जो है कि कर दो चैप्तर है और बीशी में जो पाठकरम डीए घ्रीवल दीए गए उन पर ही डिपेंट होके बनाई गई है तो किस पिलर में कौन सा चैप्तर है यह चीज भी आपकी लिए इंपोर्टन होती है तो सबसे पहले इसमें टोटल नौ अध्याय होत जो NEP का कौन सा चेप्टर एक दो चार और चौगिस तो यह चेप्टर फॉलो करेगा ठीक है कौन सा करिकुलम कैसा होना चाहिए पैड़ाग होगी और असेस्मेंट बच्चों का मूल्यांकन चाहिए जिसे NEP में बताया गया है 360 डिगरी असेस्मेंट होगा बच्चों का ठीक 2020 का अध्याय कौन सा है तीन और साथ ऐसे से इन इंफ्राइस्ट्रेक्चर किस प्रकार से होगा तो चैप्टर फ्री और साथ के हिसाब से इसका श्रक्से रखा गया है ठीक है इस्तम थिरीक यह मानव शंसादन और स्कूल नेत्रत्रो जो किस में आते है चैप्टर फाइफ में आते हैं आपकी NEP 2020 चैप्टर फाइफ और फिफ्टीन में इसका नेश्ट्र में देखते हैं इस्तम चार समावेसी प्रताइन लेंगिग समानता यह कौन से चैप्टर में आते हैं NEP की अध्याय 6 में, चैप्टर 6 में आता है, फिर इस्तम 5, प्रवंदन, निगरानी और सासन, ये किस में आता है, अध्याय 8 में आता है, इस्तम 6, लाभावती, संतोष्टी, NEP 2020 का अध्याय कौन सा है, 8 है, तो ये आपके कितने पिलर है, 6 पिलर है, इसमें कितने टो तो इस योजना के तहट चैन के लिए केवल प्राफिक विध्याले, जिसे कच्छा 1 से 5, 1 से 8 और मादिमिक सीनियर, केंदर, राज, केंदर, सासे प्रदेश, सरकारों, इस्तानिये, स्वासाशंदारा, और हंदित, मादिमिक विध्याले, कच्छा 1 से 10, 1 से 12, 6 से 10, 6 से 12 प चैलेंज मोंड के मादिम से किया जाएगा, जिसमें इसकूल आदर्स इसकूल बनने के लिए समर्था के लिए प्रतिस्पल्दा करेगे, ठीक है, तो यहाँ पर एक टेस्ट भी रखा गया है, जिसके इसाब से जिसके बेस में बच्चों का सिलेक्शन लिया जाएगा, ठीक राप करने के लिए इन स्कूलों का समतर करने के लिए प्रतिवद्दिताओं को निधारिज करते हुए केंदर के साथ समझोरता ग्यापन पर हस्ताक्चर करेंगे, ठीक है, केंदर और रास सरकार जो भी है, तो जो भी इसकी requirement है, उसके हिसाब से ही काम करेंगे, उसकी गुर दुसरा सेकेंड क्या है, कि पीम स्री स्कूलों के रूप में चुने जाने की योग स्कूलों के साथ एक समू आईडी, पहचान आईडी जिसको गुंते है कि माद्यम से निरधारिज नियुनतम बेचमार के आदार पर की जाएगी, ठीक है, यहाँ पर सिलेक्शन केंडों को पूरा करने के लिए चिनोती पद्दती के आधार पर प्रतिस्परजा करेंगे, सर्तों की पूरति को राज्य, केंड, सासित, प्रदेश, केविएस, एंविएस द्वारा भावतिक निरच्षड के रूप में प्रमारित किया जाएगा, ठीक है, चरल तीन क्या है जो इस ऊपर दोनों चरलों को फुल्फिल करेंगे, उसके बाद जो आपके केंड केंड के एंविएस और केविएस हैं, उनके द्वारा ये स्कूल्स का निरच्षड भी किया जाएगा, उनकी गुडवत्ता को चेक करने के लिए, ठीक है, तो ये स्कूल्स का फूरे ढाचा इसमें क्या क्या चीजें, जो 21 सेंचुरी की स्किल्स हैं, उनके फूरी तरह ध्यान दिया जाएगा, जैसे कि NEP बात करता है, तो पार्टिसिपेसर इन ग्रूप और टीम्स, ठीक है, ये चीज पर ध्यान दिया जाएगा, मिनिंफुल यूज और क्रियेटिविटी, को सॉल कर पाएं, ठीक है, उनके जो आपके ब्लूम टेक्स्टनोमी के हिसाब से तीन रूप दिये गये हैं, ठीक है, कोगनिटीव, एफेक्टिव और साइको मोटर उन सब पर ध्यान देने की बात की गई है, इनोवेटिव एं यूजिग इनोवेशन तु डिवलप क्रिये पाएं और उस पर एकसल भी ले पाएं, इसके अब कम्मिकेशन, उसका कैसा हो, अच्छा कम्मिकेशन को और अच्छा करने के लिए क्या क्या चीज़े की जाएगी, एवेल्टी तु प्रोसेस इंफॉर्मेशन, इसके अब बिल्डिंग वोकेशनल स्किल्स, अब वोकेशनल करना चाहिए, कैसे बात करना चाहिए, इन सब पर भी ध्यान दिया जाएगा, ठीके, अब बिल्डिंग लीडर्शिप, स्किल्स, इसके अब इनहांसिंग डिश्टल लिटरेसी, और सबसे ज़रूरी की ICT का यूज कैसे करेंगे, सिच्छा में इन सब पर ही ध्यान दिया ज पड़ा था, आप कहीं भी जिसे हम लोग ने पिछली क्लास में सखल पड़ा था, दीक्चा पड़ा था हो, जहां पर भी इस टर्म का यूज हुआ था, तो ये FLN आखिर होता क्या है, तो इस पे देखेंगे हम लोग, तो सबसे पहले कि FLN की नीट किसलिए हुई, सीखने का निम इस तर, कि मलब जो बच्चों की सीखने का इस तर है, वो काफी निम देखा गया, अनुपियोक्त भासा और गरती है, कौसल, बच्चों मलब जिस क्लास तक भासा का सही से विकास होना चाहिए, वो नहीं होता है, इसकर गरती है, वो उनको नहीं आती है, गरिस से सम्मं अब कैसे कि बच्चा कोई सामान माननों कहीं लेने गया ठीक है दस रुपे लेके गया तो पाँच रुपे का सामान है तो उसको यह नहीं पता है कि पाँच रुपे बापस होंगे या कुछ पच्छा कभी-कभी ऐसे ही बापस आ जाता है तो इस सब को ध्यान में रखे और इ कि वो जो भासा का ग्यान है गड़तिय ग्यान है वही नहीं सीख पा रहे तो बच्चे जब उची क्लास में जाते हैं तो बहुत अंकमफर्टेवल भी फील करते हैं कि उनको छोड़ी-छोड़ी चीज़े नहीं आती है तो यह पूरा FLN इसलिए बनाया है कि बच्चे को छो पढ़ने और लिखने में सक्चम मनाना जब क्लास तीन में जाएंगे तो उनका भासा का ग्यान और गड़ित का ग्यान ने नॉर्मल है वह होना ही चाहिए ठीक है ग्रेड टू तक के युवा सिछातियों के बीश संख्यात्मक इसे संबंदित अब भाराणां से संबंदित बुल्याली समझ और दक्षताओं का विकास करना तίο प्लास वन और टू में उनकी ये जो भासा सम्वनिद ग्याण है, इसके वाद संख्यात्मात्मक सम्वनिद ग्यान है, बिसिफ घड़ती ग्यान है, उनकी दक्षता प्राउप्थ हो जाने चाएँ. टीचर्स भी इस प्रकार से पढ़ाएगे कि उनकी ये जो दो में समस्या आती हैं भासा को लेके और गड़ित को लेके तो ये नॉर्मल सी उन्हें आनी ही चाहिए जब वो कच्छा तीम में प्रिवेस करेंगे बुनियादी सक्षर्टा और संख्यात्मक ग्यान को बहता तरीके से प्राप्त करने के लिए सिच्छार्तियों के बीच अपने स्कूल के बाहर के अंगोमों को कच्छा में चेने के लिए कौसिल विएधित करना है ठीक है बुनियादी सक्षर्टा का क्या मतलब है कि मतलब जैसे भासा कर ग्याने कि मतलब आसानी से बोला है का खागा क्या होता है उनको ये पहचान हो ठीक है पुरी उनको ओलम आती हो इसके संख्यात्मक है कि बच्चों को नॉर्मल जैसे तीन अगर फूल दिखाए गए तो पैड़ागोगी खेल पूद और भावात्मक गत्विदिया सामिर होनी चाहिए मतलब पैड़ागोगी इस प्रकास से रखी जाने चाहिए कि जो बच्चे की खुद के एक्स्पीरियंस है उन्होंने अपने स्कूल आने से पहले सीखे हैं वह वहां पे यूज कर पाए ठीक ह गरतीय सोच और इसमें क्या है कि संक्य का ज्यान हो, संक्य का बोद हो म जो कि एक दो तीन पैसे होते हैं और संक्य का बोद का मतोब है अगर उनको कोई चीज दिखाए जाए तो पता कर पाए ये कितनी है ठीक है इसके संसादन है राश्ट्रिय दिसानेजेसों के अनुशार इस्थानिय रूप से विख्षित मलब जो भी इस्थानिय ए मलब लोकल एरिया पर जो भी चीज़े मौझूद है वो ही संसादन यूज़ किये जाएंगे कैसा रही कि अलग से कहीं से कुछ लाया जाएंगे इसके लिए एक चीज़ और लॉच्च कियेगी हम लोग उसके बारे में भी एक क्लास में देखेंगे जादुई पिटारा नाम का यह भी बच्चों के लिए ही पोरा गया है जिससे कि उसका विद्देश से कि FLN पे पूरी तरह ध्याँ दिया जाए ठीक है रचनात्मक मूल्यांकर अंकूली मूल्यांकर इसके समद के साथ पढ़ना समद के साथ लिखना सुसंगत विचार के साथ बोलना ठीक है वहलों उन्हें पढ़ने का समझ हो इसके लिखने की समझों की क्या लिख रहे हैं इस सब चीजों पर ध्याँ दिया जाएगा इसके बात foundation literacy में क्या है पूरी इसका फूला फुरकों क्या है foundation literacy and numeracy जिसमें हम लोग सबसे पहले देखेंगे कि foundational literacy की जो बात हो रही है वो क्या चीज है पढ़ना समझ है सुनना और समझ कर बोलना विविन प्रियोजनों के लिए लेखन ठीक है तो भासा समंद्र जो भी चीज़े हैं उस पर ध्यान सबसे पहले देना चाहिए कि उनको अच्छे से पढ़ पाएं ठीक है कुछ सुन रहे हैं उसको समझ पाएं इसके जब वो लिखे तो अपने एक्सपीरियंस जो है वो भी उसमें मतलब सही से लिखे ऐसा नहीं कुछ भी लिख रहे हैं इन सब चीजों का ग्यान उन्हें होना चाहिए फाउंडेरस अन लिट्रेसी में ठीक है इसे यहां पर आप लोग देख सकते हैं जब वो पढ़ रहे हैं तो पूरा आनन लेके पढ़ रहे हैं ऐसे बोजिल तरीके से नहीं पढ़ रहे हैं लिख रहे हैं तो वो जो बच्चे के खुद की एक्सपीरियंस से वो भी उसमें इंक्यूट कर पाएं ठीक है मलता भासाई ग्यान की यहां पर बात की गई है जो आपके भासाई ग्यान से रिलेटेड़ चीज़े हैं इसके बात है इसके बात है फाँंडेक सनल्ड नूं्डेश सी अब यहां पर मैथ की बात कीगी जैसे बच्चे को एसको चाहां लाए यह लिए पर देख सकते हैं जिस Creating Store है यहां साथ है तो बच्चे को ऐसा उन दिखाए क्लास वन और क्लास टू में इसके बाद है अंडरस्टेंडिंग इबाउड नंब्रनेस संख्यातमत्या के बारे में समझ ठीक है तो इस प्रकार से कोई चीज़ें तो उन्हें उसकी समझ होनी चाहिए जिसे उन्हें बोला गया है कि तीन फूल बड़ा के दिखाओ तो वो तीन ही बना के दिखाए ना कि दो बना दे या चार बना दे ठीक है तो इस चीज़ की समझ उन्हें विखसित हो इसके बाद है development of numbers, development of mathematical thinking, applications, basic operation on numbers ठीक है जिसे संख्या बोत का विकास हो गड़ती सोच का विकास हो इसे समस्या समाधान के लिए संख्याओं पर बुनियादी धाचे भी हो जिसे आप लोग यहां पर देख सकते हैं जिसे इस प्रकार से यह नंबर लिखे गए हैं तो उनको पता होनी चाह पतान और गड़त का ग्यान उनको होना चाहिए एक फैलन उसी के लिए बनाया गया है उस पर ही मेल फोकस करेगा ठीक है इसके बादे नुमेरेसी एंड मैथमेटिकल अंडरस्टेंडिंग का क्या मतलब है कि पूर्व संख्या अब धारड़ाएं इसके इस नांतिक समस्य स् है तो उनको आकार का ग्यान होना चाहिए इतना नौर्मल लेवल पर विजुलाइजेशन मनलब वह अच्छे से उसको डिस्क्राइब कर पाएं कि यह जिसे आयत है तो आयत किस पकार से होता है ठीक है संख्या का समझ गड़ती है सब जावली तो इन सब चीजों पर ध्यान बच्चों को बहुत ही वस्तुएं जादा जादा दिखाए जाए तभी वहाँ पर बताया है कि जो भी आपके लोकल में रिसोर्स उपलब्द है उसको ही आप यूज करके पढ़ा सकते है ठीक है इसके दियल का मतलब इस्पोकेन लेंगविज डैट डिस्क्राइब दा एक् चित्र ऐसे हो जिसमें भी अनभब का यूज हो कि बच्चे अगर कोई चित्र बनाने है तो उनके जो भी अनभब है उसके हिसाब से उसको क्रियेट करता है इसका क्या मतलब है एसका मतलब है written symbols that generalize the experience कोई भी symbol अगर लिखते हैं वो उनके experience को दिखा पाए तो LF approach 7 में आगी अगर पूछा जाता है एक्जाम में तो आपको पता होने चाहिए ठीक है नेश तो लोग देखेंगे integration of literacy and numeracy अभी अब लोग ने अलग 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 देखा कि literacy क्या होनी चाहिए numeracy और फिर इनका integrate जो form है उसको ही FLN बोलते है देनिक भासा के एक भाग के रूम में गरतिये सब्दावली गरतिये विचारों को समझे कि भासा को उपियोग गरतिये सोच के सुभाव के लिए भासा संचार मलब communication भासा सटीक संचार गरतिये विचार वाली भासा मलब भासा में गरित का यूज हो गरित में भासा का इसके SPM एक है, School Preparation Module, Preparatory Class, जो आम लोग वालवाटका का भी आपने वर्ड सुनाओगा, NEP में भी हुआ था, इसके आम लोग जब दीच्छा पड़ा था उसमें भी, तो वालवाटका क्या है? कि 3-month play-based learning for all grad 1 student, ठीक है बालवाटका, लग जो class 1 का student होगा, वो आपके लिए इसके लिए क्या-क्या, ECC हम लोग जब बात की थी, उसमें भी बालवाटका की बात की गई है, कि 3-month play, सबसे पहले बच्छों को खेलने के लिए ही सावी सीजे, स्कूल में ही प्रोवाइट जाएगी, क्योंकि आपको पता है भच्छा school क्यों नहीं जाता है, क्योंकि उसको खेलना होता है, गर पे उसको खेलना ही मिनता है, तो इसलिए school का ही पुरा system ऐसा कर दिया गया है, कि वहां पर ही सारे उसके खेल दिखाय जाएगे, ठीक है, अब खेल खेल में ही, आप साउ तो यह सारी चीज़ें यहां पर दिखाएगी, आपके आंगनवारी स्कूल्स को ले जाएंगे, ठीक है, उसमें include किये जाएंगे, या फिर KBS, NBS में यह सब चीज़ें लागू भी होती है, NBS तो Class 6 से होता है, KBS में होता है, क्यों कि वहां से Class 1 से बच्चे पढ़ना इस्टा कार बनना चाहिए, इसका ऐसी activity कराने चाहिए, जिससे की उनका जो mental level पर develop हो, ठीक है, इसके breakfast भी nutrition से भरा हुआ होना चाहिए, ठीक है, ऐसारी कि खाके उनको Class में पूरे टाम मेल ही आ रहे है, तो इस सब चीज़ों पर ध्याम देने की बात किये, FLN ने, इसके resources यहां दीक्षा, यहां पर दीक्षा, यहां पर दीक्षा, यह पार्साला, NRO, ER, इसका learning kit है, play based, material, जादूई पिटारा की हम लोग बात कर रहे हैं, इसको भी एक Class में में ले के आऊँगी, तो यह भी इसमें ही included है, बच्चे की भासाई, जो ज्यान है, और उसकी संख्यात्मात् गड़तिये जो सिच्छा है, उसको कैसे ज्यान दिया जाएगा, ठीक है, तो यह आपका F.L.N था, आसा करती 7 में आ गया होगा, इसके बादे बिद्या प्रिवेस एक term और है, तो 3 month based school preparation module for grade 1, अब यह केवल grade 1 कच्चा 1 के लिए है, ठीक है, तो यह आपको याद रखना है, अगर डालेक पूछा जाता है, बिद्या प्रिवेस किसके लिए है, तो आपका कच्चा 1 के लिए है, ठीक है, ग्रेड बन के बच्चों के लिए 3 महिने का खेल आधारित, school तैयारी module राष्टी सिच्छा नीती 2020 के सिफारिसों के अरसार विक्सित किया गया है, ठीक है, कच् सिच्छकों को यह सुरिशित करने में मदद करेगा, कि जब सभी बच्चे grade 1 में प्रिवेस करते हैं, तो उन्हें एक गर्म जोसी और स्वागत योग वातावरार मिलें, इसे शुरूप से COVID महावारी के दरान जिससे स्कूल में अंतरल आसानी से हो सके, ठीक है, यह विद्य इसे की बच्चा उसमें सही से ढल पाए, ठीक है, अभी तक आपका क्या था, जब वो सबसे पहले ECC, आपके बाल बाट का आंगनवारी हैं सब में रहेगा, वहाँ पे तो सारी खेल की ही चीजे हैं, जब वो ग्लास बन में जाएगा, तब तीन महेने का खेल आधारी स्कू सिर्फोन उसके लिए प्रोवाइड करवाया जाएगा, तो में इसके लिए बिद्ध्या प्रवेश के लिए, पिछा क्लास बन में जाएगा, तो विद्ध्या प्रवेश इसी को बोला गया है, बच्चे को वहाँ पर कैसे उसका स्वावारत करना है, उसको उस पुरे बच्चे उसमें सहज महसूस करें, सुरच्छित महसूस करें, यह लाधारी सिच्छा सास्त्र दिसा निज्यस का महतपूर पहलू जो बच्चों की सीखने के लिए आनंद में तनावमुक्त वातवरण दिया जाएगा, उनकी जो भी मात्र वासा है, घरेलू वासा है, उसमें उनको पढ़ाया और सिखाया जाएगा, ठीक है, अब विशेश रूप से जो यहाँ पर दिव्यांग और विकलांग बच्चे हैं, उनकी सीखने की चीजों पर ज्यादा ध्याम देनी के आवसकता है, उनको भी उतने ही उस सासे विध्या का प्रिवेस करवाया जाएगा, ठ चीजों पर ध्याम देनी के आवसकता है, तो मैं यह किसके लिए, क्लास वन में, सैच्ट्रिक सस्त्र की सुरुआत में प्राथों विध्याले के पार्टक्रम के साथ, ग्रेड वन ही, यह आपको याद लखना है, विध्या प्रिवेस किसके लिए, ग्रेड वन के लिए, प् प्रिवेस कितने का, तीन महीने का, शुरू में तीन महीने का, ठीक है, और यह माडूल निपूर भारत का अभिन अंग है, भारत सरकार का मूल साथ चक्ता और संख्यात मक्ता और एक राश्ट्रिय मिसन है, इसे एक अंत्रिम उपाय के रूप में देखा जा सकता है, अभी जो हम लोग ने फलन पढ़ा था, और निपूर भारत भी हम लोग पढ़ चुके हैं, तो उसका ये एक अभिन अंग बताये गया है, जब तक कि गोड़वत्तापूर रारंबिक बच्पन देखवाल और सिच्छा का सारववमि प्राभधाल एक लच्छ तक हासिल नहीं हो ज जाएगे टीचर कैसे काम करेंगे, कारकरम की योजना बनाना, कारकरम का संचालना, बच्चों की प्रगति पर नजर रखना, बच्चों की सिच्छा में माता पिता और समदाय की भागीदारी करवाना, विकलांग बच्चों की आवसरताओं की संबोधित करना, इसके मास्ति स्वास्त है और उनकी हेल्थ पर ध्यान देना ठीक है मेंटल हेल्थ और वेल्विंग तो यह टीचर्स के रोल है जो बच्चे उनकी लिए छोटे बच्चे उनकी लिए प्लानी किया हो सकता बहुत ज्यादा होती है कैसे उनको उस पूरे धांचे में ढालना है तो आप लोग देखें यह पूरा FLN है आप लोग देखें फांडेशनल लिटरेसी और नुमेरेसी कितना छे वर्स कितने एयर तक यह आपके याद रखना है तीन साल से नौ साल तक इसमें आपकी फांडेशनल लिटरेसी की बात की गई जो भी अम लोग पढ़ वी चुके हैं ठीक है पूरे छे साल मतलब फांडेशनल लिटरेसी और ध्यान दिया जाएगा जिसमें सबके पहले क्या है प्री स्कूल वन जब बच्चा एंटर करेगा एक चीज और याद रखनी है यह कोस्टन भी पूछा जाता है कि बच्चे की अब स्कूली सिच्छा कब कितने साल से सुरुआत होगी तो तीन साल से बच्चा की सुरुआत हो जाएगी को जिस्कूल में चला जाएगा मतनलब à players school वन प्री स्कूल वन प्री इसको बोले जाएगक इसको विद्ly फ्रिवस्च प्री जा जायेगा उसको क्या बोलेंहें बाल बासटा उन्हें इसको बन चला जाएगा कितनी साल साल अमर और खीक है सबी यहां पर तीन महीने का एक खेल आधारित मॉडूल रखा जाएगा जिसे की बच्चा स्कूल के लिए तयार हो पा है तो आपको इस फिगर से काफी चीज़े ख्लियर हो रही होगी ठीक है बालबाटका कब से कब तक है फैलेन कब से कब तक है ठीक है तो यह काफी इंपोर आधारी को भावा देना ग्रेट मिन में बच्चों का सुचारी रूप से इस्तानान तरह सुनिश्चित करना ठीक है इसके समद्र विकास के लिए आनन दायक प्रेड़क वातावरण खेल आधारित उम्र विकास की दरश्चित से उपयुक्त सीखने के अनवब प्रदान करा ठीक है उनको जो FLN की बात कीगी उस पर ध्यान देना भासाई दक्सताओं के साथ तयार करना ठीक है पढ़ना लिचना संख्या का बहुत करवाना तो यह सब चीजें रखी गएंगे इसको भी विध्या प्रिवेस बोला गया है ठीक है तो विध्या प्रिवेस कबसे क्लास बच्छा एंटर करेगा बाल बाटकर के बाद तो तीन महिने के एक मोडूर रखा गया है तो इसको प्रिवेस करना है उसको भी विध्या प्रिवेस बोला गया है यहां आप लोग देख सकते हैं अच्छे से आज जब लोग ने FLN देखा ठीक है इसके पीम सरी स्कूल के बा बच्छी जाने वाली है क्योंकि आपको पता है कि अभी हाल ही में G20 समिट हुई है जो भारत ने करवाई है ठीक है तो हम लोग स्टार्ट करते हैं तो से पहले आप लोग यह दे सकते हैं G20 का लोगो है ठीक है जो इस वार किसने कंड़क्स करवाई है भारत में थोड़ा इ क्या है कि 20 तो आपकी कंट्री है और प्लस एक आपकी यूरोपियन संग है ठीक है यह 19 देश 19 देश कौन से अर्जेंटीना ऑस्टेलिया ब्राजील कनाड़ा चीन फ्रांस जर्मनी भारत इंडोनेसिया इटली जापान कोरिया गडराज मैक्सिको रूस साओधी अरब इन नम और संयोकतराज अमेरिका और यूरोपिये संग तो यह 19 कंट्री प्लस एक यूरोपिये संग मिलके कितने आपके पूरे 20 हैं इसमें जिसमें आपके 20 सदस मौझूद हो जी 20 सदस वैस्वी सकल घरेली उत्पात का लगवग 85 से अधिक और 20 संख्या का लगवग 2 तिह प्रतनिजित करते हैं तो जो भी यह जी 20 की सदस हैं आप लोग दे सकते हैं यह लोग इस प्रकार से इन सब चीजों का प्रतनिजित करते हैं G20 अंतराश्टी आग्षिक सहयोग का प्रमुख मंच है यह सभी प्रकार सभी प्रमुख अंतराश्टी है आग्षिक मुद्द पर वैस्विक वास्तुला और सासन को आकाल देने मज़ूद करने में महटपूर भूंका रिवाता है तो G20 है कि जैसे आपके global से related कोई भी समस्या है education से related है इसके आद finance से related है economy को कैसे और अच्छा करना है कैसे इस पर काम करना है इन सब चीजों को ध्यान में रखे यह summit वगरा कराई जाती है ठीक है इसके G20 के पास कोई इस्थाई सचवाले या करमचारी नहीं है तो यह point काफ सचवाले या सदस नहीं है इसके बजाए G20 प्रेसिडेंसी सदस्यों के बीच सालाना घूमती और देसों के एक अलग छेत्रिये समू से चुनी जाती है बहुत हर साल कोई ना कोई country इसको conduct करवाती है जो भी G20 में सामिल है ठीक है इसलिए उननी सदस देसों को 5 समू में वि विवाजित कर दिया गया है जो इसको conduct करवाते हैं अधिकान समू चेत्री आधार पर बनाया जाते हैं अर्थात एक ही चेत्र के देशों को आमतवर पर एक ही समू में रखा जाता है ठीक है केवल एक समू जिसे ऑस्टेलिया, कनाड़ा, साथी, अरब, संयुक्त, राज, अमेरका और समू दो भारत, रूस, दक्षिड, अफ्रीका, तुर्किये इस पैटरन का पालन नहीं करते हैं ठीक है केवल यह जो दो है यह पैटरन का पालन नहीं करते हैं अधर्वाइ समू पांच में चीन, इंडोनेसिय, जापन और कोरिया, गणराज सामिल है तो यह पांच समू है जी ट्वेंटी के इसके बाद यूरोपिय संग जो 20 सदस है जिसे 19 कंट्री है और आपका 20 यूरोपिय संग है इन में से किसी भी छेते समू का सदस नहीं है प्रतिक बस एक अ अपने समू की बारे में आने पर राष्ट्पती पत समालने के लिए समान रूप से हगधार होता है ठीक है मतलब राष्ट्पती होते हैं वो इस कह सकते हैं समू का जो भी पत है उसको समालते है ठीक है अब भारत की अब लोग बात करेंगे समू 2 से है जो एक कब से कब तक इसकी रहे एक दिसम्बर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक G20 की बरतमान अद्था रखता है तो यह important point है आप आप से पूर सकते हैं कि भारत G20 की अद्था कब से कब तक रखेगा तो एक दिसम्बर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक ठीक है यह आपकी खुल 20 सदस है जिसमें 19 country है ठीक है 19 country और एक क्या है European Song इसके बाद हम लोग देखते हैं कि इस बार का जो G20 हुआ है वो कितना है अठारवा यह आपको याद रखना है यह पोसकते हैं कि अठार कौन सा G20 हुआ है तो अठारवा हुआ है इस बार का जो हुआ है ठीक है जी ट्वेंटी से का सम्मेला 9 और 10 सितंबस 2023 को नई दिल् नई ली थी ठीक है और डिली में काफी चीजें बंद भी कर दी गई जैसे 8 9 और 10 सितंबर को यह सिकर सम्मेला पहली बार था जब भारत पहली बार ही जी ट्वेंटी में भारत ने इन सब की मेजवानी की थी सिकर सम्मेला का विष्य क्या मतलब है इसकी थीम क्या थी यह जनकी का मतलब है दुनिया एक परवार है। G20 नेताओं की नई दिल्नी गोसरा में रूस- यूकरेन तनाओं तरह सतत विकास dan शुरक्षा वैस्विक जैव यद्धन गठवन्दन शुरू करने से ब्युविद्ध वैस्विक मुद्दों को सम्वोधित करते हुए सर्व सम्मा साइध हासिल की गई थी मतलब इन सब मुद्धों पे बात हुई थी जो रूस और यूकुरियन में तनाव चल रहा है युद्ध चल रहा है ठीक है इसके सतर विकास जो है आपके उनके बारे में ठीक है ठाथ से सम्मद्धि जो भी चीजे हैं उनकी सुरच्छा को लेके सम्मद्धों पे इसमें बात हुई थी इसके मेजर आउटकम क्या निकल के आए है अफरीकी संग की सुईक्रियती जी-ट्वेंटी वन हो गया है अब जी-ट्वेंटी-वन के पहले तो जी-ट्वेंटी में 20 सदस है ठीक है अब इसमें क्या किया गया है एक और इस्थाई संग है ठीक है पहले क्या था अफरीक का जैसे अफरीक के बहुत सारे दीवप मिलके एक पूरा संग बनाते हैं तो उसमें से एक जो दीवप है वो जी ट्वेंटी में सामिल था लेकिन अब पूरे अफरीकी संग को सथाई सदस बना दिया गया है तो यह काफी संग जो जी ट्वेंटी में स्थाई सदस बनाए गया है वो किस प्रकार से कहां का हिस्सा है ऐसे कुछ भी गुमाफरा के पूर सकते हैं तो पूरे अफरीकी संग को इसमें सामिल कर लिया गया है वो भी एक स्थाई सदस के रूप में जी ट्वेंटी में एउ के सामिल होने का प्रभाव यहां पर देखेंगे क्या राय जी ट्वेंटी में एउ की सदस्ता का वैसिव ग्यापार वित और निवेस नए आकार देने का अफसर प्रदान करती है जी ट्वेंटी के भीतर ग्लोबल साउथ एक बड़ी आवाज सामिल किया गया है उसमें भी इंटरनेशनल लेवर पर व्यापार उसकी एकनोमी इन सब मुद्धों पे भी काम किया जाएगा जिससे वो देश भी विकास सील देशों में सामिल हो ठीक है जी ट्वेंटी के भीतर अपरीकी हितों और द्रश्टी कोड़ों को सुनने और मानता देने की अनुवति देता है ठीक है अब उनको भी हम लोग एक परवार के रूप में लेके चलेंगे वाज़ा साथ में लेके चलेंगे इसके बाद है कौन कौन से टॉपिक पर में बात हुई है जिसको जी विय बोलते हैं तो जी विय भारत की नेतरत वाली पहले जिसका जैवीधन पे अच्छे से काम होगा जिससे कि हमारे इन्वायर्मेंट को भी नुक्सान ना पहुचे इस पहल का उद्देश जैवीधन को उर्जा परवरतन एक प्रमुख गटक के रूप में स्थापित करना रोजगार सरजन करना और आर्थिक विकास पे योगदान देना इसके क्या होगा कि एक जैवरतन पर काम करेंगे हम लोग काम करेंगे इन्वायर्मेंट के इसके बाद लोगों को रोजगार भी मिलेगा क्योंकि इसके लिए एक आर्थिक इस्तिति पर भी इंडिया और अच्छा साबित होगा ठीक है यह भारत के मौझूदा जैवीधन कारकुमों जैसे पीम, जीवन, योजना, सतत, गोबर्धन, योजना को गती देने में मदद करेगा जो अभी भारत में इसे रिलेटिटी जोजनाएं चल लेए उनको और गती पर दाहन होगी इसके बाद है आपका आईएं के अनसाल नेट जीरो लक्ष के कारण 2050 तक 3.5 से 5 गुना जैवीधन विकात चंता होगी जो भारत के लिए बड़ा अफसर पैदा करेगी ठीक है तो जीरो एक ये कुस्ष्ण है नेट जीरो जैवीधन का लक्ष कब तक रखा गया है 2050 तक ये लक्ष रखा गया है कि हम लोग जीरो एमेशन के काम करेंगे जिससे की जो आपका पता है CO2 गैस का ज्यादा एमेशन होने की CO2 गैस जितनी ज्यादा बढ़ती जा रहे है उससे क्या है बहुत सारी हानिकारक गैसे और उत् हाइट करती है ठीक है अब इसका एजेंडा क्या है आप लोग जैसे से क्लाइमेट चेंज पर ध्यान दिया जाएगा सस्टेनवर डवलम्मेंट जिसके सत्रा गोल है इसके बारे में भी आप आज हम लोग पढ़ेंगे एल्थ पर एग्रिकल्चर इनर्जी में में जिन पर बात हुई है ठीक है इसके बाद है फॉर्मेशन और फांडिंग मेंबर अब यहां पर कैसे कैसे मेंबर हैं कैसे स्काम किया है गटवंदन को नौ आरंबिक सदस्तर के साथ लांच किया गया था भारत अमेरिका अगजीर ऑस्टेलिया बांगलादेश इटली मौरिसस दक्षिल अफ्रीका और सैयुक अरव अमीराथ ठीक है जीबियाई सदस्ट जैव एदन के प्रमुक उत्पादक उपभोगता है प्रमुक जिसमें से सैयुक तराज अमेरिका कितना जीबियाई मतलब जो आपका जैव एदन की आपर बात हो रही है बावन परसेंट ब्राजिल 30% और भारत 3% एथनोल के उस पादन में लगवक 85% और खपत में लगवक 81% का योगदान करते हैं तो आप लोग देखें भारत भी इसमें कितना बड़ा योगदान मतलब तीसरे नमबर पर यह आता है ठीक है जैव एदन के रूप में जो आपका जीबिया की हम इसको भी बाग कर रहे थे यहां पर अपने देखा था ग्लोबल बायोक्यूल एलाइंस में तो जब इन सब चीज़ों पर काम होगा इस पर और ज्यादा काम होगा तो भारत की अपने आप आर्थिक स्कितिक और अच्छी होगी ठीक है उनमें इस देश बारा अंतर समर्थन करने वाले आमंतरित देश किसने किसने जी बीए का समर्थन किया है बांगलादेश, सिंगापूर, मौरिसर, सैयुकता, अमीराज, गैर जी ट्वेंटी समर्थन जिनोंने समर्थन नहीं किया है वो हैं आइसलेंड, केन्या, यूगाना, पैरागवे, सेसेल्स, स्री लंका, यूगानडा और फिलेड इन लोगों ने समर्थन नहीं किया है बाकी इन लोगों ने जो जी बीए पे समर्थन किया है ठीक है अब इसके जी ट्वेंटी के कुछ की हाइलाइट्स हैं जो हम लोग देखेंगे यहां पर आप लोग देख सकते हैं 2030 तक बैस्वी नवी अब इसे 2030 के भी साथ अरब टन कारवन डायाकसाई उक्सरजन से बचा जाएगा अगर इसके काम होता है तो हम लोग CO2 के जो दुस्प्रभाव हो रहा है उसे पूरा साथ अरब टन उसको कम कर सकते हैं ठीक है ग्लोबल वार्मिंग जो 1.5 डीगरी सेलसियस तक सीमित करने के बैस्वित प्रयासों का अरूफ किया जाएगा ये जीवास विदन के स्वच उज्जा विकल्पों की और एक महत्पूर बदलाओं का प्रतनिजत करता है जो हम लोग इन सब चीजों का यूज करेंगे तो हमारा एंवार्मेंट भी अच्छा रहेगा फिलस इससे बिजली ब प्राप करने के लिए खर्वों डॉलर के विच्टियस अंसाबनों की आवसक्ता पर प्रताश डालता है इस प्रमाने पर नवीनी कर लिए उर्जा संक्ता का विस्तार करने विजार तेईस और दोजार तीस के बीस लगों साथ बिलियन टन सीयो टू उस सरजन से बचा जा सक करते हैं कि हम सब एक परिवार के रूप में काम कर रहे हैं तो सब को ही इन सब पर ध्यान देना है इसके आदा फूट सिकॉर्टी और न्यूट्रिशन पर भी काफी बात हुई है कि इन सब पर भी काम किया जाएगा जी ट्वेंटी ने तक हाद और उर्जा की कीमतों सहीद कोमेडिटी कीमतों को समोधित करने के महत को पैचानेंगे तो जीवन यापन के दवाव में योगदान रहेगा ठीक है कि कुपोसर को खत्म करेंगे भूग को खत्म करेंगे जैसे कि हम लोगे जो SDG गोल है उनमें भी बताय गया है कि 2030 तक इन सब को खत्त करना है भूग और कोपोसर को ठीक है कि ये स्विकार करते हैं गरीवी जलवाई परवलतन महामारी संगर्स जैसी वैस्विक चिनोतियां कमजोर आबादी विसेश कर महिलाओं बच्चों को प्रत्पूल रूट से रभावित करेंगे इससे की महिलाओं बच्चों भी सुरक्षा होगी जो हम ल पूर्जा, सुरच्चा, अपूर्ती, स्रंकला, मुद्रा, इस्पिती, आर्थिक इस्तिता पर पढ़ने वाले प्रभावों पर प्रकाश डाला गया जो आपका रूस और उक्रेयन का यूद्ध हो रहा है उन सब्सक्रे भी भात की गई इस पर ठीक हैं तो यहां पर देख स जो बाजरा का अपका उस्पादर होता है भारत उसमें काफी एक बड़ा रोल फ्ले करता है इसका इंडिया कल्चरल सोकेस अब यहां पर G20 में कौन से इंडियन चीजों को में प्रदर्सनी की रूप में दिखाया गया था तो वो चीज़ें यहां पर बताईए जिसे भारत का मंदपव की भगवान नटराज की कांस प्रतिमा लगाई थी जो कहां से चोल सैली से विलॉंग करती है उडिसा की सूर मंदिर का कोडार चक्र नालंदा में सुझ्धाले की छवी दिखाए गई थी इसके तंजावर पैंटिंग और धोकरा कला दिखाए गी थी बोधी व् पुद्ध की पीतल की मूर्ति दिखाए गी थी विवित संगीत विरासर जिसे हिंदुस्तानी लोग करनाटक भागती तो यह सब चीजे जो कल्चरल सो केस हुआ था जी ट्वेंटी में उन समय अलग-अलग देश से जो भी चीजें फेमस हैं उन सब को दिखाए गया था ठी कि हम लोग ऐसी चीजों से भिजली बनाएंगे इससे की इन्वार्मेंट को कोई नुकसान ना हो और हर जगा भिजली पहुंच भी पाएं इसके हेल्थ हो लेके डिश्टल इंडिया आइसीटी बगारा का हम लोग कैसे यूज करते हैं डिश्टल लिटरेसी को कैसे बढ़ा करेंगे इसके बारे में भी इसके मल्टी लेटर रिफोर्म है ट्रेड एन इंवेस्टमेंट है ठीक अग्री कल्चर से संबंदित और स्टार्ट अप कुछ अपना खुद का विजने से स्टार्ट करना कल्चर हो गया एजूकेशन इंप्लाइमेंट है स्किलिंग रोजगार से संबंदित जो वोकेशनल चीज होती है उन पर ध्यान दिया जाएगा इसके फाइनेंशल इंक्लीजिव मतलब महिलाओं के लिए भी अलग से बहुत सारे प्रावधां रखे गए हैं टूरिजम है वूमें लेट डवलमेंट महिलाओं को भी सक्षम बनाए जाए जाएग झिए को वह अपना कुछ काम कर पाए अपना जीवन यापन अच्छे से कर पाएं इस्के आज एंटी करफशन prata सब्सक्रायों क्रिक्राव sap टरे अंब करने की बात की गई हैं किकने टिर्म इंडिया की बात की गई है इसे इंडिया में क्या है रोडमेंब पुठ मृट उस 2030 तक क्यों कि हमारे SDG गोल है उनका लख्ष ही रखा गया है 2030 तक उसमें जितनी चीज़ आती है वो सब इसमें रखी गए ठीक है कारवन हम लोग कम करें 2030 तक इसका रिड्यूस कारवन जिनकी वज़े से पैदा होता है उन चीज़ों को कम करेंगे और कितना लख्ष रखे 45 पर से इंडिया विल अचीव टार्गेट और नेट जीरो बाइट जीरो बाइट जीरो मतलब विल्कुल ही कारवन को खतम कर देंगे तो कब तक का रखा गया है 2030 तक का यह लख्ष रखा गया है ठीक है इसे लाइफ है जिसे मैंने बताया कि आप पूरा इंवायरमेंट पर काम करेगा लाइफ अगर हमारे आशपास की चीज़ें अची रहेंगी सुद्ध रहेंगी ठीक है कि बहुत सारी बीमारी आप लोग देखते हैं उसी बज़े से होते हैं पल्यूशन होते हैं वायू प् है तो इन सब चीजों को ही काम किया जाएगा जिससे हम लोग अपने इंवायरमेंट को अच्छा बना पाएं ठीक है इसके अलावा कुछ गेस्ट कंट्री भी बलाएगी थी जीट रंठी में जैसे आपका यहां पर है बांगलादेश है इजिप्त है मोईटर्स है नीदर ल जो पूरा जी 20 या फिर जो भी आजकल जितनी भी कह सकते हैं कि इन्वायरमेंट पर कमीशन बनते हैं या फिर इन्वायरमेंट से चीज़ी होती है मलाब पूरे होलेश्टिक डवलमेंट की बात की गई है वो कहीं न कहीं जो SDG गोल है इन पर ही डिपेंड करते हैं कितने है यह सत्रा गोल है आपको तो यह पता होना थे यह सत्रा गोल है ठीक है और इसका में उद्देश क्या है ट्रांसफोर्ट अवर वर्ड मलब सत्रा गोल ऐसे जो अपने पूरी जो दुनिया है उसको बदल दें सबसे पहला क्या है आपका नो पवर्टी मलब कोई भी गरीवी कोई भी गरीवी यह कब तक का रखा गया है दो हजार तीस तक का यह रखा गया है तो यह भी आपको पता होना चाहिए इसके जीरो हंगर कोई भूका ना रहे इसके गुड़ हेल्थ एंड वेल विंग अच्छा स्वास्त हो और अच्छे से रहे यहां पे हम लोग हिंदी मे साफ सफाई इसके वाज़ है सस्ती और प्रदूसर मुक्त यूर्जा हो उत्करश्ट स्रम और आत्री विकास हो उत्भोग नवाचार एवं बुन्यादी सेवाएं हो इसके नेर समर्ण देखते हैं दस्मा क्या है असमानता है कम करना सतत एवं संतुली समधाय हो उत्तर दाय पूर्ष खपत रुस्पादन और जलवाई परवतन कारवाई ठीक है जलवाई पर भी अब जलिये जीव उनकी सुरच्छा का भी ध्यान रखा जाएगा और जो थलिये जी मतलब जो ऊपर है पेड पौदे हैं उन सबकी भी सुरच्छा का ध्यान रखा जाएगा इसके उद्देश हैं मिलके सब इस पर काम करें क्यूंकि इन्वायर्मेंट जीज़ें यह सब जो सबकी ही समस्यां होती हैं इसके इसके उद्देश कितने यह आपको याद रखना है 169 एकसो उनत्तर उद्देश हैं और गोल कितने है 17 गोल है इसके ठीक है यहां पर जीसे आप ल प्लेइनेट, इन्वारुमेंट पे ध्यान दिया जाएगा, लोगों पे ध्यान दिया जाएगा, प्रोस्परिटी, अच्छे से रहे, एक संवान की जिंदीगी जी है, पीस, सांती से रहे, ठीक है, पार्टनर्स्शिप, मतलब सब लुग मिल जूलकर काम करें, ठीक है? तो य चीजों पर काम किया जाएगा और इनको पूरा करने की पूरी कोसिस की जाएगी जितने ये सत्रा दिये गए इसके बाद उद्देश कितने रखे गए हैं उद्देश हम लोग देख सकते हैं 169, 179 उद्देश रखे गए हैं ठीक है तो ये पूरा दिया गए है यहाँ पर लो लागू कब से होगा जो सबसे ज्यादा बहस का बिसेफ बना हुआ था कि अभी क्यों लागू किया गया है क्योंकि यह अभी ओफिस्यल रूप से तर लागू होगा नहीं तो आरेक्षड हैनाओ को मिलेगा नहीं तो देखते हैं इसके कुछ मुक पॉइंट तो उससे पहले है तो यह 971 करोड की लागस से बना है मैंने पूरे PDF में में पॉइंट ही रखे हैं वैसे भी मैं जितनी वी क्लासे बनाती हूं सारे में ही इसको ही रखा जाता है ठीक है फिर भी कुछ बचों की जिसे कमेंट आते हैं कि इतना लंबा क्यों बता रही है या तो आपके एक त पूरी क्लास देखें फिर डिसाइड करेंगी क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं क्योंकि अगर आजकल जिसे परिक्षा में प्रस्त पुछ जाते हैं काफी घुमा के पुछा जाते हैं आपको पता एकदम सीधे से प्रस्त नहीं पूजा चाहता है कुछ चीजें हैं जहा आकार चाह को प्रत्यविद्नित करता है इसमें ऐसे चीजें रखी गई और इसका आकार कैसा है त्रिकोरिया आकार है इसका ठीक मलब ट्राइंगल सेफ में इसको बनाये गया है और इसमें जो भी विदाई कर्च हैं वो काफी बड़े रखे हैं जो पुरानी संसर्थ थी उ 48 सीटे होगी जो कमल थीम राष्टी फूल पर अधारित होगी ठीक है नई मंजील योजना के अंसार लोकसभा हॉल संयुक्त सत्र के लिए 1272 सीटों को समायवजित करने की छमता है इसमें ठीक कि कलाकृती है वहां से भीविन-विन तरीकों के लोगों ने आके यहां पर काम किया है वहला पूरा एक इंडियन कल्चर को यह नई संसत दसाती भी है यह कुछ इंपोर्टेंट सी है जो आपको पता होनी चाहिए और सबसे ज़्यादा है कि नई संसत में पहला विल कौन पास हुआ है अभी तो वह विशेश सत्र बुलाकर आपका विल पास किया गया है तो उस पर हम लोग में बात करेंगे तो आप लोग समझी है कि कौन सा है महला आरक्षड अद्मियम ठीक है महला आरक्षड अद्मियम इस पर काफी बहस भी हुई है बहसे क्यों ही है वो भी हम लोग देखेंगे लोग सभा में सबसे पहले यह पारित हुआ जहां पे 214 इसके बाद अब हम लोग इसके जो इंपॉर्टेंट चीजें है वो देखेंगे भारती चुनावी राजनीतिक पर व्यापक प्रभाव डालने के लिए कदम उठाते के भारती सरकार ने संसेत के चर रहे पांच दिवसिये विशेश सस्त्र बुलाये मतलब इसके लिए थाएं सवा समवैधानी संसोदन विद्यक है जिसमें क्या बात की गई कि महलाओं को 33% आरक्षड दिया जाएगा लोग सवा और सभी राज विदान सवाओं में महलाओं को कितना 33% आरक्षड दिया जाएगा और SCST के लिए आरक्षड सीटों तक कोटा बढ़ाता है और जो SCST की आरक्षड सीटे हैं उनको उसी प्रकार से होगा बाकी जो महला है उनको 33% का आरक्षड दिया जाएगा राज सवा ने गुरुवार को महला आरक्षड विद्यक को मन्जूरी दे दी जिसमें सभी 215 सरस्यों ने प्रस्तावित कानून के पक्षड में मतदान किया अब पूर बहुमस से यह पारित हो गया ठीक है तो यह पारित होने के बाद अब यह राश्पती के सिगनेचर वगयरा होगे इसके बाद यह एक कानून बन जाएगा अब यहां पर देखेंगे कि आखर यह विल है क्या और इस विल को क्या नाम दिया गए नारी सक्ति बंदन तो आप लोग यहां पे कोई और चीजें कमेंट में ना लिखें थीक है क्यूंकि वो सब अलग चीजें हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं हम लोग पढ़ाई के साब से बात करेंगे तो इसका नाम क्या रख़ा गया नारी सक्ति बंदन अध्मियम रखा गया नामक बिद्धिक लोग सभा राजसभा विधान सभाओं और दिल्ली विधान सभाओं में महिलाओं के लिए 33% आरक्षित करने का प्राध्धान रखा गया है ठीक है इतनी चीज़ समझ में आगी एक तो इसका नाम क्या है नारी सक्ति बंदर अद्लियम ठीक है इसके बाद लोग सभा में ये प परसते हैं उहां पर ये लागू नहीं होगा पहली जनगर्णा के प्राशंगी आकड़े प्रतासित होने के बाद परसीमन किये जाने के बाद सीटों का आरक्षर प्रभावी होगा अब यहां पर ये चीज़ बहुत समझगी है कि इसमें एक चीज़ लिखी गई है कि जब पहली जनगर्णा होगी और वो होगी आपकी 2026 में ठीक है उसके बाद ही पारित होगा मतलब ये कहीं 2029 में पारित होगा जाके तो जो बहस का मुद्दा बना हुआ था यही बना हुआ था कि जब तक जनगर्णा नहीं होगी तक तक ये कैसे पारित होगा अगर पारित नही तो इसको अभी क्यों लाया गया है वो सब political regions है अपने लेकिन यहां पर यही बताए गया है कि पहली जर्णा के बाद ही पारित होगा मतलब आपका जो यह अधलियम है जहां तक दो हजार उल्टीस में पारित होगा फूरी तरह ठीक है अब इसकी कुछ historical point है वो हम लोग देख लेते हैं यह 2010 में बात हुई थी जहां पे भी 33% reservation की बात की गई थी लाए गया था लेकिन वहां पर पारित नहीं हो पाया था ठीक है अब हाईलर यह कौन सा है constitutional amendment 128 constitutional amendment है लोग समा में पेस किया गया विजय केंद्रिय कानून और न्याय मंत्री द्वारा केंद्रिय कानून मं अंत्री उनके द्वारा यह पारित किया गया है ठीक है नए विद्यक के अनुसार लोकसवा के लिए चुनावदारा भरी जाने वाली सीटों की कुल संख्या में लगवग एक तहाई अनसूचित जन जाती और अनसूचित जाती की महलाओं के लिए आरक्षित सीटों सहित आ विद्यक राजियों और दिल्ली में विधान सवाओं के लिए समान प्रावधान का प्रस्ताव करता है हाला कि कोटा राज सवा में यह लागू नहीं होगा यह बात लोग पहले भी कही चुके है ठीक है पिछले विद्यक की तरह नया विद्यक क्रमशा लोकसवा विदान प्रस्ताव करता है ठीक है तो आपसे जिसे कोट्चन कैसे पूछा जागी किसने इस बिल्कों पेस किया तो जो केंद्री कानून मंत्रिय है एससी गौड़ा उन्होंने पेस किया है कि किसका नाम क्या है इसके कौन सा यह सम्विदान संसोदन यह सब चीज़ें आपसे पतवान विद्यक में एक सूर्यास्त खंड जिसमें कहा गया है कि आरक्षण अद्मियम के प्रारम होने की तारीक से 15 वर्स की अवदि के लिए होगा ठीक है अलगा कि पिछले संस्क्रण के मुख अंतर यह है कि विद्यक महिला आरक्षण के कार्यान में को परसीमन प्रत्र होगा ठीक है इस पर ही यह निर्वर करेगा अब जंगलना कब हो रही है तो आप लोग टैंक के साथ देखेंगी इन इस्तितियों का नतीज़ा यह है कि दोजार उनतिस के आम चुनाओं से पहले लोग समा में महिला आरक्षण प्रहावी डंग से लागू नहीं हो पाएगा मतलब दो हजार उनतिस के जो अगले चुनाओं होंगे तब तक ही यह लागू हो पाएगा ठीक है तो ब्यालिस में संसोदन के बाद पहली जगर्णा के बाद अभी कोई जगर्णा नहीं हुई थी 2021 में जो होई थी कि कोरोना की वज़े से डिले हो गई थी ठीक है 2001 जो 14 इसमा संसोधन में इसे 25 वरसों के लिए बढ़ा दिया गया इसका मतलब है 2026 के बाद पहली जगर्णा के नतीजे आने के बाद प समझ गये होगे कि क्यों बना हुआ है कि अभी जब यह लागुर नहीं हो सकता है अभी मतलब इसका कोई लाव नहीं उठा सकते हैं लोग तो फिर यह अभी क्यों लाए गया वह अलग चीजें है ठीक है तो यहां पे यह सब शीजें आपको थोड़ी थोड़ी पता होनी चा होते हैं जो पूरे समाज को ही एक सुसर्जित रूप से सजाते हैं जो उनके स्टुडेंट हैं उनको उस मुकाम तक पहुंचाते हैं जहां तक पहुंचना चाहते हैं ऐसे बोला राता है कि सबसे पहली सिक्षा आप अपने परिवार में शीखते हैं लेकिन जो गुरू होत सिच्छा नीती है 2020 की उसको कैसे अच्छे से इंप्लीमेंट किया जाए उसको ध्यान में रखे सार्थक आपका बनाए गया है तो सबसे पहले देखते हैं नेशनल अवार्टू टीचर्स ठीक है तो यह किसके ज़रा लॉंच किया गया है किसके मनलब कौन से मंत्राले के अंदर आता है तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन आपके सिच्छा मंत्राले के अंदर यह आता है ठीक है इसका इंट्रोटेक्शन देखेंगे कि क्या है से पहली बार कप शुरू किये गए थे उनिस सो अठावन में क्यूकि माना जाता है कि जितना भी दिमाग है बच्चे हैं उनको उनकी क्रेटिविटी को एक अच्छे लेवल तक ले जाना में टीचर ही काम कर सकता है ठीक है 60 दसक के मद से भारत के पूर राष्ट पती डॉक्टर सर्व पल्ली राधा क्रिशन के जनम जिनके अफसर पर समारोग के लिए 5 सितंबर की तारीक तारीक की गई है तो आपको पता है कि 5 सितंबर को टीचर्स जे जो होता है तो वो किसलिए मनाया जाता है जो राष्ट पती दॉक्टर सर्व पल्ली राधा क्रिशन जीके जनम जिनके अफसर पर मनाया जाता है यह प्रुस्कार प्रात्मिक और मादमिक विध्यालों में कार्दयत जो मेधावी सिच्चकों को सारवजनिक मानता प्रदान करता है जो आपके प्रामरी और सेकेंडरी में ठीचर्स काम क किस प्रकार से बच्चों को अच्छा एक मोड देते हैं की क्रेटिविटी को कैसे और अच्छे से यूज कर पाते हैं ठीक है तो उस सबके लिए प्रुस्कार रखे गए हैं अब इसकी कुछ कंडिसंस भी है कि मतलब किन किन लोगों को यह दिया जाएगा तो यहां पर आप सरकार केंदर सासित प्रदेश प्रसासन द्वारा संचालित स्कूल इस्थानी निकायों द्वारा संचालित स्कूल राज सरकार द्वारा सायता प्राप्त स्कूल और ड्यूटी और यूटी प्रसासन और राज यूटी से संबंदित निजी स्कूल बल्लब जब कि केंदर सा से रिलेटिटिट से स्पूल है प्राइमरी और सेकेंडरी के लिए तो उनके लिए ये वार्ड रखा गया है केंद सरकार स्कूल यानि केंद्री विध्धाले से आपके के इसको क्या मुलते हैं एटॉमिक इनर्जी एडुकेशन सोसाइटी से टीचर्स की वेकैंसी निकलती हैं उनको इसके बाद आपके जो जन जाती हैं मावलों के मंत्रालें संचालित किये गए हैं एकलब मोडल आवासी विद्धाले जो इसकी आप लोग तैयारी भी कर रहे हैं इसकोल के जो टीचर होते हैं켜कि यह भी केंद सरकार के अंदर ही हम सारे इसकोल तो इन स्कूल के टीचर को मेरे यह अवार्ड देया जाता है। इदर यह मादंफल इसस्च्छा डोर्ड सीबीसी समंग्द स्कूल मनलब जो सीबीसी बोर्ड से लिंग करते हुए स्कूल है動 उनके टीचर्स इसके आध काउंसिल फॉर इंडियन स्कूल साइटिफिकेट एक्जामिनेशन के द्वारा जो आपका CISC बोर्ड होता है उससे जो रिलेटिट स्कूल है या फिर उससे मानता प्राफ्ट स्कूल है जो चलते हैं विविन विविन जगहे पे तो उनके स्कूल के इसकी तो तरही टीचर्स को यह पूरुस्कार दियाना सकता है तो मेरे यहां पर आप लोग यही समझो कि जो जितने भी सेंट्रल गवर्वर्वेंट है आपके श्टेट गवर्वर्वेंट है यूटी है केंद सासे प्रदेश बगरा होते हैं उनसे रिलेटिड जोगी स्कूल है या फिर आपकी CVSC से रिलेटिड इसकूल है उन छेत करते हैं तो उनको ये नेशनल टीचर्स अवार्ड दिया जाता है ठीक है गूगल पे जो सर्च करेंगे ठीक है तो यहां पे अभी 2022 में जो हुए थे ठीक है तो यह रखा गया है अभी इसकी ये इसके अप्लिकेशन फॉम भी खिल के जाते हैं जो टीचर अवार्ड लेना चा जो हुए जो अभी हाल फिलाल में अवार्ड किनको किनको दिया गया है जैसे यहां पर अभी 2023 का दिया गया है मिश्टर सटपालशिंग है कहा के है हिए हरेाड़ा से इनको यह अवार्ड दिया गया है इन्होंने कुछ ऐसी 5 किताबा ले लिखीए क्लास 7 और form 6 से 5 ख की icon बनाते हैं दीक्षा जो प्लेटफॉरम है इसके बारे उन्हों पड़ भी चुक है उस पे उसको देते हैं ठीक है तो इनकी इस उसक्रश्टा के लिए इनको यह वाउड दिया गया है इसके दा मिश्टर विजय कुमार की माचर प्रदेश से ठीक हैं इसके अमरत पाल सिंग है लुद्धाना पंजाब से तो यह आप लोग देख रहे हैं यह दोजार टेश के टीचर्स हैं जिनको अभी एवार्ड भिला है ठीक है ऐसे कुल पचास लोगों को दिया है ऐसे आप दोजार बाइस का भी देख सकते हैं यहां पे दोजार बाइस की पूरी लिस्ट दी गई है तो इउन्होंने कुछ अच्छा काम किया है अब यहां पर पढ़ना तो इसको सम्मान करने के लिए प्राब्धार रख सब्रकुर्ट कीया है कि उसको अच्छी तरीके से कैसे पूरा किया जा सकते हैं कैसे हम लोग काम करेंगे तो सार्थक कर सबसे पहले तो फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए क्योंकि डायेक्ट फुल फॉर्म भी पूछ लेते हैं तो इस्टुडेंट थे टीचर्ट होलेश्टिक एडवांस्मे उनके पूरे ही हॉलिस्टिक डवलमेंट के ध्यान देने के लिए उनके हॉलिस्टिक डवलमेंट की क्वाल्टी और बहाने के लिए यह सार्थक लॉंच किया गया है तो देखें कि सार्थक क्या उदेश है कैसे है जब राश्टी सिच्छा नीति आपकी आई थी 29 जुलाइ जो 2020 को आई थी, तो उसके जो भी लक्ष हैं, उद्देश हैं, उनको अनुसरण करने के लिए, राज जो केंसासित प्रदेश की सायता से, जो भी उस सिच्छा में स्टुडेंट हैं, या फिर टीचर्स काम कर रहे हैं, उनके पूरे होलिष्टिक डवलम्मेंट पर धान देने निसंख द्वारा आजादी के 75 वर्स पूरे होने पर अमरस मौसब के जस्ट के हिस्से के रूप में जारी की गई थी, तो उस समय पे सिच्छा मंतरी कौन थे, स्री रमेश को खरियाल, तो ये भी आपको याद रखना है, कब 8 अपरेल 2021 को स्री रमेश को खरियाल निसंख ज द्वारा जो उस टाइम पे सिच्छा मंतरी थे, उनके द्वारा जो आजादी के 75 वर्स पूरे होए हैं, उसमें ही अमरस मौसब के जस्न के तौर पे सार्थक लांच किया गया था, ठीक है, जिससे की राश्टी सिच्छा नीती की जो भी गाइडलांस हैं, उनको पूरा किय सिच्छा की संवर्ती प्रकृति को ध्यान रखते हुए संगबाद की भावना का पालन करती है, इसके लाएर राज्यों के अंसासी प्रदेशन को ये योजना को इस्थानी संदर के साथ अनकूल लिप करने और अपने आवसकताओं के अनुसार संतोजित करने की छूट देत करती है, ये कार्यान वे योजना अगले 10 वरसों के लिए NEP 2020 के कार्यान वेन के लिए रोड मैप और आगे की रा को रिखामकित करती है, जो इसके सुचारू और प्रभावी कार्यान के लिए बहुत महत्पूर है, अलब जो भी राश्टी सिच्छारीती 2020 है, उसको कैसे स्वायत निकायों और सभी हित धारकों के प्राप्ट सुजाओं के साथ व्यापक और गहन परामर्श प्रक्रिया के माद्यम से विख्षित किया गया है, तो सार्थक को बनाने से पहले अलग-अलग स्टेट के जो भी अच्छे संस्थान है, उनके टीचर से, उनके हेड़ म किया गया था, ठीक है, NEP 2020 की विविन सिफासों और इनकी कार्यान में रणीतियों पर चल्चा के लिए 8 से 25 सितंबर 2020 तक एक सिख्षक उस सब जिसको सिख्षक पर विशेश रुख से आयजित किया गया है, उसमें लगबक 15 लाग सुजाओं आये थे, ठीक है, तो 8 से 25 सितं 15 लाग से अधिक विचारों को एक्सेप्ट करके फिर सार्थक को लांच किया गया था, ठीक है, सार्थक इंट्रेक्टिव लचीला समावेशी है, सार्थक का मुख फोकस गत्विदियों के इस तरह से परिवासित करना है, जो लक्षे परड़ामों समय सीमा को इस पर श्रू कारें से जोड़ता है, मतलब आप ऐसे समझे लो की जैसे, मतलब आप कोई एक्जाम की तयार ही कर रहे हैं, ठीक है, तो आप पहले से एक तरह नहीं मनाते हैं कि मुझे इतने टाइम में यह वाला कोर्स खदम करना है, इतने टाइम में प्रिवेस एर कॉस्टन करने है, इस ताइम पर रिविजन करना है, तो सार्थक भी इसी प्रकार से जो आपकी राष्ट्रे सिक्षानीती 2020 की है, उसको कैसे हम लोग अच्छे से चड़ा सकते हैं, कैसे उस पर काम कर सकते हैं, उसके लिए पूरा प्री प्लान जो कह सकते हैं रोड मैप है, उसको ही सार्थक बोल करने का मार्क ससक करने, और आश्टी सिच्छा नीती 2020 में कलपना कीगी भारत की परंपरा, संस्कृति मूल प्रडाली के साथ साथ 21 सदी के जो भी स्किल्स हैं, जो भी कौसल हैं, उनको पूरा करने के लिए डिजाइन किया गया है, तो आप समझ गया है, आप लोग इहां प पढ़ ली पढ़ ली तो कैसे हो पाएगा, तो पहले से ही उसके लिए पूरी प्लानिंग करने पढ़ेगी ना, तो उसी प्लानिंग को कैसे NEP को अच्छा किया जाएगा, NEP जो 2020 है, तो उसके लिए साथ तक बनाएगा, इसका पढ़ेंगे, इसके बाद है N-D-E-A-R, ठी और यह आपकी जितने भी teaching exam है, सबके लिए ही important है, तो आप लोग अगर D-S-S-B की तयारी कर रहे हैं, चंडीगर में form फिल किया है, जहां पर JVT और TGT special के लिए vacancy निकली हुई है, और इसके अलावा भी कोई अधर exam है, आपके state में कोई अलग से exam होता है, या फिर कुछ तो वहां सारे में ही, यह scheme काफी important होने वाले हैं, तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे की निष्ठा क्या है, जैसे हम लोग पिछली class में किया था सार्थक, तो उसमें बताया गया था सार्थक किसके लिए आपका student और teacher के लिए उनके holistic development पे ध्यान दिया जाएगा, तो सार् education policy को कैसे कैसे हम लोग काम करेंगे, जैसे मैंने बताया था कि आपको परेक्षा की तयारी कर रहे हैं, तो उसके लिए पहले पूरी planning बनाते हैं, यह वाली चीज इतने time में खतम करेंगे, यह वाला topic इतने time में खतम कर देंगे, तो इसी प्रकार से सार्थक आपका बनाया जो राष्टी सिच्छा नीती है, उसमें हम लोग कौन-कौन से चीज़ें करते हुए चलेंगे, जिसे की टीचर का holistic development हो पाए, और student का भी holistic development हो पाए, तो उसी प्रकार से कुछ है, लेकिन यह जो निश्था है, यह आपकी teacher training एक program है, हम लोग देखेंगे, इसमें कैसे कैसे रखा गया है, कैसे कैसी चीज़ें work करती है, तो निश्था एक online है, जो आपकी समग्र सिच्छा है, उसके अंदर यह आता है, ठीक है, तो सबसे पहले तो वही कि, इसकी full form क्या है, national initiative for school heads and teachers holistic advancement, मैंने बोला है कि जब भी आप देखें, तो सबसे पहले full form बहुत अच्छे से पढ़ें, तो national initiative, एक मतलब राश्टी है, initiative चलाया गया है, किसके लिए, school की जो head होते हैं, जैसे आपके principal हो गए, head master होते हैं, ठीक है, इसके बाद जो teachers होते हैं, ठीक है, उनके holistic development, advancement के लिए, सार्थक इसके लिए था, student और teacher के लिए, और ये head master और teacher के लिए, head मतलब जो head principal आ सकते हैं, उसमें, ठीक है, और teacher जितने बर करते हैं, तो sound में आगें, तो यहां से आपको sound में आ रहा है, किसलिए बनाया गया, किसलिए, teachers और head के लिए, यहां पे student का कोई, उस तरीके से रोल नहीं है, ठीक, अब इसमें भी निष्टा के चार, इसको उसमें डिवाइ तो वो किसमें आएगा, elementary education में, तो ECC, early childhood care and education, किसमें आता है, elementary education में, जब सुरुवाती दोर में बच्चे admission लेगी, सबसे पहले उनका ECC के ही क्रम में वो चीजें आएगी, तो जो अब अगर आप से पूछा जाता है, निष्टा 1.0 किसके लिए यूज किया जाएगा, तो यह आपको मैंने करवाया है, foundational literacy and numeracy, जो FLN आपको करवाया था, FLN में क्या बताया था, कि बच्चे की भासाई, जो छमता है, उसको, मतलब बच्चे जब class 1 से, मतलब प्राइमरी स्टेस के है, उनके सुरुवाती दोर में है, तो उनकी भासाई छमता, प्लस उनकी गड़ती है, ठीक है, तो foundation, literacy and numeracy, जिसने यहाली class नहीं देखी, वो देख ले, तो आपको यह चीज़ के तर्म अच्छे समझ में आ जाएगा, तो निश्टा जो 3.0 है, वो किसके लिए है, FLN के लिए में बनाए गया है, कि वहाँ पे मतलब, पीचर और जो हेट्स हैं, वो काम करते ह हैं, उनके development के लिए कैसे work किया जाएगा, कैसे चारी चीज़े plan में लाए जाएगी, कि इसको FLN को और अच्छा बनाए जाए, ठीक है, इसके निश्टा 4.0 जो है, वो किसके लिए है, आपका early childhood care and education, इस पेसल, ECC, E के लिए ही आपका निश्टा 4.0 वर्क करता है, ठीक है, इतनी चीज़ समंगना आगी, केवल यह वाली slide में आपकी बहुत सारी question, बहुत सारी चीज़े हैं, अगर आप इसको अच्छे से समझता है, ठीक है, अब आप लोग देखते हैं, निश्टा जो है, आपका elementary level, मतलब face to face, और निश्ट निश्टा में क्या किया जाता है, तीचर और जो head masters है, या head है school के, उनकी पूरी training दी जाती है, कि वो बच्चों के लिए कैसे काम करें, कहों से method यूज करें, कैसे चीज़ें अपनाएं, ठीक है, या फिर उनके और quality बढ़ाने के लिए, बच्चों की creativity बढ़ाने के लिए, teachers कैसे कर सकते हैं, सारी training उनको दी जाती है, ठीक है, इसकी जबाद है, निश्टा elementary level, online, ये online है, इसमें भी काफी teachers participate करते हैं, और training करते हैं, और, क्योंकि teachers जो अच्छे से आपको समझा पाएगा, तब बच्चे भी अच्छे समझ पाए अच्छे से इन्हांस किया जाए, उसके काम किया जाए, ठीक है, इसके निश्टा ECCE, early childhood care के लिए, अलग से, मलग ये अलग-अलग program बनाएगे हैं, सारे जो अपके system चलने उनके लिए, ठीक है, इसके आद हम दोग देखते हैं, तो इसकी फुलपम क्या है, national initiative for school head and teacher holistic advancement, ठीक है, तो राश्टी शिक्चा नीटी 2020 में कहा गया है, कि सिच्चक बास्तम में हमारे बच्चों के और इसके लिए हमारे राश्ट के भविस को आकार देते हैं, मलग टीचर एक ऐसा है, जिसे आपके doctors हो गए, ठीक है, इसके आप कोई भी field में जाते हैं, तो आप कहीं न कहीं हमेसा एक teacher की आवसकता होती है, ठीक है, तो अच्छा teacher होना, क्योंकि teacher आजकल जो ICT का यूग च ठीक हा पाएगा, ठीक है, तो सिच्चकों के लिए एक प्रेड़ना का स्रोत भी होना चाहिए, कि सिच्चक भी तो motivate होते हैं, मतलब वह भी इंसान है, कभी ऐसे चीज़े होती है, तो इसके लिए time to time उनके कोई नग प्रोग्राम या फे ट्रेनिंग उनको दी आनी चाहिए राश्ची सिच्चा नीती, 2020 के सिपारिस के अनुसार प्रते एक सिच्चक और मुख सिच्चक से अपेक्चा की जाती ही, अपने स्वयम के हीटों से प्रेड़िद हर साल कम से कम 50 गंटे सर्थ वेबसाइक विकास, CPT अपसरों में भाग लें, CPT मतलब क्या होते है, continuous professional development, तो अगर पूछ ली तो आपको पता होने चाहिए, तो CPT प्रोग्राम मतलब जो निश्टा के थुरू आपकी ट्रेनिंग वगरा करवाई जा रही है, ठीक है, तो कम से कम 50 गंटे तक का उन्हें कुछ न कोई प्रोग्राम ये ट्रेनिंग में पार्टिसिपेट करना चाहिए, CPT के अफसर विशेश रूप से मूलबू साक्षरता, सांख्यात्मक्ता, सीखने के परड़ामों से रचनात्मक्त और अनकूली मूल यांकन योगता अधारी सिक्षा और संबन्नी सिक्षा चेत्र जैसे अनभावत्मस, सिक्षा, कला, एकरिक्रत, खेल, एकिक्रत और कहानी क के बारे में नविंतर, शिक्षा, साथ को वेवसितर रूप से कवर करेंगे, यहां पर देखो, CPT में कौन कौन सी चीज़ें होंगी, इन तो आपके FLN से रिलेटिज चीज़ें आपको सिखाए जाएंगी, जब बच्चे शुरू में स्कूल में आएंगे, ठीक है, जिसे न कि बच्चे को क्या क्या activity करानी है, कैसे उनके जो mathematical portion है, उसको खेल खेल में ही creative और अच्छा बनाना है, ठीक है, और उनकी भासा ही समता है, उसको कैसे use करना अच्छे से, इन सब को लेके इसके खेल आधारे उनके अनुभब से, मतलब बच्चे की need के हिसाब से, जो teacher है, व 2020 की दरश्टिकोड को साकार करने के लिए हाली में सिक्षा मंत्राले, MOE, School, सिक्षा, साक्षरता, विभाग, DSE, and L, सरकार की तत्वाधान में, NCIT के थुरू ये सब launch है, तो ये निश्चा किसके द्वारा किया गया है, NCIT के थुरू ये आता है, ठीक है, तो ये सारी चीजे है, यहाँ पर मैं आपको 1.0, 2.0, 3.0, 4.0 क्या-क्या है, कैसे वर्क करेगा, वो सब भी आपको बता चुके है, ठीक है, इसके हाइलाइट से यहाँ पर कुछ दिये गए, जैसे 4.2, मिलियन सिच्चकों का छमता निर्मान प्रमुख सैचलिक सायता के रूप में किया जाए सिच्चर, इसके प्रतमिस्तर के परामस दाताओं के रूप में, प्रतमिस्तर, मतलब जो FLN में काम करेंगे, जो ECC में काम करेंगे, टीचर्स, उनके लिए अलग-अलग, सबके लिए कोई ना कोई अलग-अलग गत्वी दिया और ट्रेनिंग का प्रामधान रखा गया है, इसके इसमें फीचर्स के हैं, पार्ट करम, सामगरी, हाल की गज़ितियां, वेबसाइट, टुटोरियल, उसमें आपको अलग-अलग वेबसाइट के टुटोरियल बताए जाएंगे, कि आप किस चीज का यूज़ करके, जिससे मोक्तेस बना सकते हैं, क्विज बना सकते हैं इसका संसादन पर एक्षर, रिपोर्ट, सोकेस, अभ्यास, गैलरी, वीडियो, चबियां, ये सब चीजें मतलब सारी कुछ इसमें इंक्ल्यूट की जाएंगे, तो ये निश्टा के बारे में आप समझ गये, मतलब जो स्कूल हेड्स हैं, प्लस टीचर हैं, उनकी ट्रेनिं हैं, क्योंकि उन सब टीचर की अलग-अलग ही ट्रेनिंग होती है, सब को जैसे अब जो ECC के लिए टीचर जाएगा, उसको हम लोग सेकेंडरी वाला तो सिखा नहीं सकते हैं, तो इस पतार से ये 1.0, 2.0 कप रखा गया है, ठीक है, इसके दूसरा हमारी जो टर्म है, सबसे पहले संदो, मालो आप लोग घर बन रहा है, ठीक है, तो पहले जो भी आर्किटेक्चर होता है, उससे पूरा नक्सा बन वाते हैं, कि यहाँ पर किचीन होना चाहिए, इधर बैड रूम होना चाहिए, यहाँ पर यहाँ पर गहरी निकलेगी, यहाँ बरामदा होगा यहाँ लोग बैटके खाएंगे, सारी चीजे निकलती है, आर्किटेक्चर का क्या मतलब है, कि कोई भी चीज आपका घर बनने जा रहा है, तो उससे पहले एक ब्लूप्रिंट पूरा तयार किया जाता है, पुरा एक धाचा, एक नक्से के रूप में, ठीक है, तो वही सेम यहाँ पर प्रिक्रिया की जा रही है, उसके लिए ही आपका क्या है, एक ब्लूप्रिंट है, ठीक है, यह कोई पूर्टल नहीं है, कोई स्कीम नहीं है, यह सीरा सीरा एक ब्लूप्रिंट है, इसके लिए, जो आपकी राष्टी सिच्छा नीती है, अब उसकी जो भी हाइल तो राष्टि डिश्टल सिच्छा वास्टिकला सिच्छा पारिस्ति की तंत को सक्रिय उत्रेरिस करने के लिए एक इकरित राष्टि डिश्टल बुन्यादी धाचा बनाने की दिरश्टि के साथ आता हैं तो समझ गये ना जिसे आप घर बनवाएंगे तो सबसे पहले इसका नक्सा बनता है ना सेम वही यहां पर है कि जो राष्टि एन इपी है आपकी तो हजार बीस ठीक है अब उसको पूरा अच्छे से चलाने के लिए पहले से एक ब्लूपिंट बना दिया गया क्या-क्या इसके अंदर आएगा क्योंकि सारे ही एन इपी से कनेक्ट करते हैं ठीक है इसके राष्टि इसके फीचर्स यहां बताए गए है तो एन डी इयार का मुख विचार सिच्छा पारिस्ति की तंत्में नवाचारों के लिए डिस्टल बुनियादी धांचे के मात्यम से सभी कि अब घर बनाएगे तो उसके लिए पहले आप एक नक्सा बनाते हैं ऐसे नहीं कहीं भी कुछ भी बना देगे एक प्रॉपर धंसे कि अच्छे से चल पाएं तो जो आपका एंडी इयार है यह भी इसे पकार से काम करता है कि कि इनकी चीजों का कौन से एंजियो काम अब प्रण करने का मार्ग प्रसक्त करेंगा यह मतलब एक आपको मार्ग बताएगा उसे साब से सारे लोग वर्थ करेंगे इसके अलावा अंतर संचाल नियता डेटा प्रसासन डेटा गुडवत्ता डेटा मानको शुरक्षा गोपनेता जैसे पहले उपर दीर-कालिक द्र ट्रेनिंग वगरा सारी कुछ इसके अलावा मतलब किसी भी इस्टिट्यूट की क्या गोपनियता है उनके माना क्या है सुरच्छा सारी चीज़ों पर ही यह वर्ग करता है ठीक है इसके आद इसके आउटकम्स क्या क्या रखेंगे चात्रों का on-demand सिच्छड सामगरी सिच्छा कौसल परवतन पर नजर रखी जाएगी सिच्छकों को पार्थ योजनाओ तीलम उप्योग सैच्छिक लेंदेन ऑन-लाइन संदर्व सामगरी योगता आधारित मूल्यांकन उपकरर आध के लिए ऑन-लाइन समस्थन तक पहुंच मिलती है ठीक है बंदर जो टीच प्रास में तो कैसे पढ़ाएंगे तो उस सबका ही यह ब्लूप्रेंट है ठीक है उन्हें पेसे बर्मान को सुधार के लिए ऑन-लाइन मॉडूल तक भी पहुंच सकती है तो भी ऑन-लाइन मॉडूल है तो कहां-कहां से कैसे कैसे किस प्रास से यूज़ करके सारी चीज़े पढ़ाली डेटा Häumen तक पहुंच मिलती है मातामटा कि बच्चे की समरक प्रगत रिपोर्ट सकूल के प्रदर्शन और शिच कों के प्रदर्शन तक पहुंच मिलती है मदल्ब पैरेंट्स भीoda सारी चीज़े देख भाएंगी अई बच्चे की हमारे कैसे प्रोग्रेस हो ह पादूगी तो वह सारी चीज़े तो ये किस प्रकार से उसके लिए भी सारी पहले से प्लानिंग ही होती है आप लोग दीख्चा कोई एप दीख्चा पॉर्टल खोलते हैं आउन करते हैं उसमें एक साइड लिखा होता है कि यहाँ पे बुक्स मिलें यहाँ पे बुक्स मुल कि पेचह कि पूरी प्रिक्रिया है त्हिक है कि उसको लुपींड से चीज आऊने कि गेंदे करते हैं ब्लुपेंड टयार क्लिक सारी चीजGreen्स कि अच्छे क्वारणीए ठीचतिये हैं ने हैं कि ओन्टेशिव very अच्छे से ठीक है इसके सहचिक प्रिसासक बुनियादी धाचे की कमी सिच्छक उपलबता कमी ड्रॉप आउट को संबोधित करने सूचित नीती उपिकल्फ बनाने के लिए डेटा एनलिस्टा उप्यों करेगा इसके आज मतलब जो कमियां भी है कहां पे कौन सी कमी हो रही ह ठीक है इसके प्रोजेक्ट में क्या के चीजें सामिल हैं यह हम लोग देखेंगे जिसे दीख्चा का इंफ्रास्ट्रॉक्चर है अब दीख्चा के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं एक टीचिंग लर्निंग प्लेटफोर्म है ठीक है यहां पर मैंने उसको आपको गू संदी करेंद्रव मिली चीछन पूरे को प्रमुक हिदकार को दार्डय अदारिद मिलिम्रATOR लेने और कारवाई को बढ़ाने के लिए एक इक्रत असाजा देखने को सक्चम करेगा और इस तरह सीखने के परड़ानों में सुधार करेगा ठीक है समीच्छा केंद्र मतलब जो पूरे जो भी सिस्टम चल रहा है उस पर समीच्छा उस पर एक कह सकते हैं कि बी सुच में चेकिंग होती रहती है कि सबको सही चल रहा है कि नहीं इस सबका भी इसके थूरू एनालेसिस किया जाएगा बी एसके को राशिष इस तरके साथ नौ राज्येद्वारा पी शुरू किया जा रहा है तो यह सारी चीजे अलग-अलग स्टेट में खोले गए हैं यह केंद्र है जो समीच्छा करते हैं ठीक है इसके बाइक्रो इंप्रूब्मेंट में क्या होगा जो भी छोटी छोटी गद्वितियां है उसमें और क्या इंप्रूब्मेंट करना चाहिए क्या और हम लोग आड़ाउन कर सकते हैं कि सिछा को और क्वाल्टी प्रोवाइड हो ठीक है और बच्चे जो है उनकी और बिवीटी अच्छे से निखर के सामने आये इसके बादी स्कूल टीचर एस्टुडेंट रेजिस्टरी करते हैं तो इस प्रजिज़ंड के सामने आती है सारी चीजिये क्या इस पकार से कौन सा है यहां पे देख लेते हैं यह सिच्छक और छात्य की जानकारी तक पहुंचने के लिए मुख संगिये चौथी पीडी की रेजिस्ट्रियां केंद्रिये नहीं रखेंगे बलकि विविन राज केंद्र भाग प्रडानियों की बीतर रखेंगे इस डे अब हम लोग इसके बार में एक बार और बात करेंगे जिसे आपका आप टेस्ट बुक चलिए आपने एंसे आटी बुक्स देखें तो वहां पे पुरा क्यूर कोड जैसा बना होता है इसके स्कैन करके आप वो बुक अपने मोबाइल वगरा में पढ़ सकते हैं तो इस प्र सब्सक्राइक करेंने प्रश्चाइब नियंत्र तरीके उचुरता वाली सामगरी प्राफ करने का कारकम जिसमें सामगरी बेविश्ताल आती है अब जैसे कोई बच्चे हैं जो जैसे ऐसे के वीश बगरा में आपने देखा होगा आप उससे फोड़ा से जुड़े हुए है आप पर पढ़ाई की हैं तो वहां पर क्या होता है कि आप आपके जो जूनियर हैं उनको आप अपनी बुक्स बगरा दान में देते हैं जिससे क्या है कि वह भी अच्छे से उस परकार से पढ़ पाएं तो उसी को बताई है तो आप यह सब चीजे डिश्टल भी कर सकते हैं त इसके पिरियोडिक असेस्मेंट बीच वीच में आपका असेस्मेंट भी होता रहेगा ठीक है मुल्यांकन करते रहेंगे माइक्रो लेर्निंग कोर्स और स्टुडेंट इसके अदे स्टुडेंट के लिए बहुत सारे कोर्स लॉंच किये गये हैं उन पर कैसे काम किया जाए कि माद्यन से एनिफी द्वारा द्रधारिज लक्षों को पराप्त करने की सुगदा प्रदान करना है तो आपको इसको समझ में आ गया यह एक ब्लूप्रिंट है क्या एक अपका धाचा है किसके लक्षों को प्राप्त करने के लिए एन पीयी 2020 के लक्षों को करने के लिए ठीक है और यहां पर यह दिया है जैसे learning interaction administration कर पाएंगे एक दूसरे से इसके लर्ण, help learn, manage learn यह सारे यहां पर key point है यहां पर kin-kin चीज़ों में ध्यान दिया जाएगा एक तो student पर इसके parents है, teacher है administrative administration जो आपके हैं इसके बाद है open standard principle federated rt architecture इसके बिल्डिंग ब्लॉक्स एको सिस्टम तो यहां पर यहां पर थोड़ा सा point है जो आपकी exam में पूछा जा सकता है इसे building blocks क्या है ndr के सिच्चा के लिए digital बुन्यादी धाचों को शुरू करने के लिए 12 स्रेडियों में 36 building blocks की शुरुआत की गई है कितने 12 स्रेड़ी हैं और जिसमें कितने 36 building blocks हैं ठीक है ndr का विचार इन block को बनाने अब इसे शुरुप से समाधान के लिए block का उफ्योग करने का नहीं है कुछ building blocks मेजूद हो सकते हैं कुछ को विक्सित करने की आवस्त्ता हो सकते हैं अनको सिच्छा पार्षिजी तंद्र में पुना निर्मित किया जा सकते हैं कि इनको इसमें building blocks मतलब यहां पर आप समझ सकते हैं कि जैसे माल लोगर कहीं पर कुछ मोडिफाई करना है कोई चीज और add करनी है अच्छा करने के लिए तो वह भी हम लोग इसमें इसके द्वारा कर सकते हैं इसका पूरा नाचा बनाया गया है तो आपको समझ में आगे सिंपल से भासा में निश्टा किसलिए है निश्टा आपका बनाया गया है कि जो आपके school head है और teachers है उनका कैसे holistic development किया जाए क्योंकि जब teacher की परफग होगा तब ही बच्चे को भी इच्छे से पढ़ा पाएगा ठीक है तो निश्टा इस बज़े से है इसके बाद आपका जो NDR है तो मैंने बताए कि जो NPE है आपकी 2020 ठीक है उसके जो भी लक्ष रखे गए है उसको कैसे पूरा करना है उसके लिए एक पूरा कैसे कह सकते हैं कि पहले से ही एक धाचा बना दिया गया है एक blueprint बना दिया है कैसे कैसे काम करना है ठीक है उनमें सारी चीजों का प्रा मिलाएंगे और इसको समझना बहुत जरूरी है क्योंकि इसे question भी आपके मनते है टॉपिक है PME विध्या इसके बारे में बहुत से बच्चों ने सुना भी होगा इसके बाद एक है आपका HPC जिसको बोलते है holistic progress card ठीक है इसमें क्या होता है कि 360 degree holistic assessment का क्या मतलब हो गया हम ल PME विध्या जो है आपका एक आपका online digital platform है PME विध्या चात्रों सिच्चों के भी विविन प्रकार की digital online सिच्चर सामगरी तक multimode पहुंद की सुग्दा प्रदान करने के लिए सिच्चा मंत्राले किसके दारा है तो जो बीच विच में टर्म है जब आप क्लास अच्छे से आपको कैसे नोट्स बनाने हैं जैसे शिच्चा मंत्राले के दारा चात्रों सिच्चों के लिए अच्छा सा प्लेट्फॉम बनाएगा है आप सारे लोग इखटे होते हैं और कुछ ना कुछ सीखते हैं ठीक है PME विध्या की विच्चता सभी के लिए इसकी व्यापक मुझ में नीत है क्योंकि इंटरनेट रेडियो सामधाइक रेडियो पॉड्कास्ट टीवी सही दूरस्त सिच्चल प्रेटफॉर्मों के अपने मल्टी मोड सेटप के साथ सभी सिच्चल सामगरी प्रदान करती है बच्चों को ठीक है तो PME विध्या क्या है कि टीवी में आपके चैनल आते हैं आप देखा होगा कि आप कितनी सारी चीजे पढ़ते हैं सब के क्लास बन का अलग आता है क्लास टू का अलग आता है ठीक है तो एक क्लास 1 से 12 तक ही आपके ऐसे चैनल प्रोवाइड खरवाय जाते हैं ठीक है वह एक प्लेटफॉर्म है जहां पर आपके छोटे भाई भाई भहने आपे आसपास परोश हैं तो उनकों सब के वारे में बता सकते हैं इसे कि वह वहां से अपने अच्छी नौलिज ले पाएं ठीक है इसका पीम इविध्या की महतपूर्ट पहलों मैंसे कच्छा एक से बारा तक संबंदिश सहचिक सामगरी पारे में एक लारा थे हैंगी कास के लिए हैं करते हैं दूतर साथिक है। पहुचाते हैं जहां इस तर इंटरनेट उपलब नहीं है अब यह की सुद्देश से और बनाएगे कि जहां पर इंटरनेट की सुद्दा नहीं है जिन घरों में जिन बच्चों के पास इंटरनेट की सुद्दा नहीं है तो टीवी बगारा नौर्बन सबकी घर में होती है य आपका एन आई ओयस रोटरी आद जैसी अन एजेंसी उधारा विक्षित पार्टकरम आधारी सेच से सामगरी प्रसारित करते हैं तो आपकी जो इसमें एंसी आई टी बुक्स का स्लेवर से उसके हिसाब से ही सारी चीजे पढ़ाई जाती है ठीक है ऐसे वह आपने को पता है क जितने भी आपकी एक्जाम होते हैं आपकी एंसी आई टी बुक्स काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है उसमें से ही जारते करनेट आपकी एक्जाम में पूछा जाता है ठीक है वीडियो सामगरी होती है इसमें हिंदी अंग्रेजी और छेत्रिय भासा है मतलब जो भ क्यूआर कोड का भी तो हम लोग दीक्षा एप के बारे में जब हम लोग पढ़ा था देखर वहां पर क्यूआर कोड है तो जैसे यह जो पीम इविध्या चैनल आता है इसमें भी ऐसा क्यूआर कोड का सिस्टम रखा गया अगर आप वह मोबाईल से स्केन करेंगी दीक्ष मिल जाएंगे ओडियो मिल जाएंगे वीडियो मिल जाएंगे ठीक है तो बहुत सारी चीज़ों का प्राधान रखा गया है यह मल्टी प्लेटफों मोड में विभिद सैच्विक संस्तान प्रदान करता है बारा डीटीए टीवी चैनल और सामदाइक रेडियो दिव्यांग के लिए सामदाइक इसके बाद दिव्यांग जो बच्चे होते हैं ठीक है उनके लिए भी अलग से ही इसे बहुत सारी चीज़ें रखी गए यह पोड़कास्ट आज के माद्यम से डिश्टन ऑन-लाइन चीज़ें दी जा रही है आडियो वीडियो सामदाइक कैसे होती है कि पी-म-ई-विद्विया के माद्यम से सब जुड़ी हुई है एक दिश्री से करेंक है आपका एक दीख्षा है इसका स्वयम पोर्टल है ठीक है इसके बारा टीवी चैनल है आपके बारा डीटीएच चैनल दिए गए हैं इसके बाद है कि रेडियो के माद्यम से भी आपको प्रिशार दिया जाता है टीवी नहीं है रेडियो है उसमें भी आप लोग देख सकते हैं इसके आप इस पेसल इकंटेंट दियागे जो डिव्यांग बच्चे है ठीक है उनका भी पूरा क्या सकते है कि पूरी तरह से ध्यान रखा गया है कि उनकी भी पढ़ाई में कोई बाधाना आए ठीक है और यह पूरे लाइब टेलिकास मतलब लाइब चलता रहता है ठीक है इसमें स्पेसल रूप से क्लास बगरा होती है और यह कौन सी क्लास की एक से बारा तक के लिए और इसका में क्या है वन क्लास वन टीवी चैनल ठीक है यह यहाँ पर भी चीज़े क्लास बारा तक के चलते हैं इसके बाद आपके रेडियो पर भी कम्मुनेटी रेडियो सीवेसी पोडकास्ट जो आता है इसको क्या बोलते हैं सिक्षा बानी तो यहाँ पर यहाँ पर मैं बिलकुल क्या है तो उसका क्या नाम है तो अब सीडे से बता सकते हैं पर यह सारी चीजरा है इंपोर्टन्ट क्मिन अ इससे हैं आपको एजुटिसाद प्रवाइट कर वा रती है तीवी के माद्यम से लेडियो के माध्यम से ठीक है और जितने भी आपके गवर्मेंट के और प्लेटफॉर्म है जिसे दीख्चा है स्वेम है स्वेम प्रभा है और भी चीजें वो सारी इससे कनेक्ट है इसके बाद हम लोग बात करें इंदेश नमारे टॉपिक है होलेश्टिक प्रोग्रेश डवलमेंट अब सबसे पहले इसके बारे में देख लेते हैं यहां पर क्या है कि जो आपकी एन एपी है ठीक है 2020 की उसमें बोला गया है कि बच्चों का 360 डिगरी असेस्मेंट किया जाएगा इसके लिए एक अलग से वो भी बनाये गया जिसको पर सब्सक्राइब प्रक्राइब गया और इसके बाद है कोगरेटिव डवलमेंट मतलब संग्यान आत्मक विकास होता है तो मतलब बच्चे की जितने भी पहलू है ठीक है होलेश्टिक का मतलब क्या होता है संपूर पूरा तो उन सारे पहलू को ध्यान में रखे उसका असेस् क्या है यह बच्चों के मुल्यांकन के लिए बनाए जाती है और यह कार्ड दिया जाएगा पारेंट को जिससे वो भी इससे अब गत रहेंगी बच्चे की प्रोग्रेस किस पतार से हो रही है ठीक है समय प्रगति काड एक 360 डिगरी प्रगत की वहु आयामी रिपोर्ट है जो सन्यानात्मक, भावानात्मक, सामाजिक भावानात्मक और साइको मोटर, साइको मोटर क्या होता है आपका जो आपकी फ्वीलिंग से जुड़ी मलब कह सकते हैं कि जैसे आपका emotional development है यह सब चीज़े इसमें आ जाती है तो प्रगत की सासत विस्ष्टा को विस्तार से द काउसल का परिक्षर करने वाले योगात्मक जो अधिक फियमित और अशनात्मक योगात्मक आधारित है अब पहले होता था कि बहुत सारी अपने देखने कि बच्चे छोटे हैं उनको अपने एक्जाम के लिए कुछ भी याद करना याद कर लिया एक्जाम दे बस अब यह यह बच्चों की सीखने विकास को बढ़ावा देता है विशलेसर अलोशनात्मक सोंच और वैचारी इस परश्टा जैसे उचिस्तरी कौसल का मुल्यांकन करता है वह लग मैंने आपको यही पर सारी चीज़े बता दी कि कैसे कैसे मुल्यांकन करेगा ठीक है इसके अबजेक की बात की थी अपने पड़ा और क्लास भी देखे होगी जो लोग नहीं देखिए वो लोग देख करते हैं ठीक है तो बुन्यादी साक्षर्ता और संख्यात्मत जो है जो जैसे कि बच्चों को नॉर्मल भासाई ज्यान होना चाहिए ठीक है डेली यूज की जो चीज़े है कि किस एक्टिविटी के द्वारा किस बच्चे को वो सारी चीज़ें सिखा सकते हैं ठीक है तो चात्र की प्रगत की तस्वीर प्रस्तूत करना और साक्ष प्रदान करना साथी बच्चों को बरसों की प्रगत समच्चों में विरद्धी प्रस्तूत करने का अफसर देना ठी कि बहुत सारी चीज़ होती है जो बच्चे घर में अलग तरीके से करते हैं तो उन सब के बारे में जानकर ही ये जो रिपोर्ट कार्ड है वो तयार के जाएगा ठीक है और इसमें फीचर्स क्या क्या हो सकते हैं जैसे एक तो सारे लोगों को एक साथ सिखाया जाएगा समावे इसी बच्चों में एक दूसरे का रिस्पेक्ट करने के भावना सिखाया जाएगे खुद भी बुल्ल्यांकन कर पाएगे अपने साथ ही कम बुल्ल्यांकन कर पाएगे माता पिता करेंगे तो ये सारी चीज़ें इसमें सामिल जीएगी और सिक्षा को इसके द्वारा रोल इसके जाएगा जाएगा बच्चे आत्म जाबरुप समान करें इन सब चीज़ें पर ध्यान दिया है बच्चों को अपनी धर्ती से सीखने के लिए इस्थान जान जोना हैं आधारित हैं तिन पहली इसमें रखिए गये हैं एक तो स्वास्ट ये इंवेल्वी इसके प्रभ लर्नर्स इसमें सामिल है तो यह मेन गोल हैं डवलम्मेंट के इनको ध्यान में रखे ही पुरा रिपोर्ट का तयार के जाएगा ठीक है टीचर के लिए विकाफिस में गाइडलाइन्स दिये गए लोग देख लेते हैं तो राश्री सिख्षानीती 2020 प्रतेग व्यक्ति की रच जो भी ICT से रिलेटेड और नईनी चीज़ें आ रहे हैं उनके बारे पे टीचर को अपडेट किया जाएगा क्योंकि टीचर जो पुई तरह परपग हो पाएगा तभी बच्चों को उच्छे से सिखा सकता है ठीक है तो टीचर के लिए यहां पर काफी चीज़े रखी गए है कि इसके समग्र प्रगति कार्ड जो आपका HPC जिसको बोला गया है सक्रिय सिखार्टी केंद्रिय अनभावात्मक सिख्छर पद्धितियों की और बढ़ते हुए एक आदर्स बदलाव का संकेत्र है सिखार्टी उनके संधर उनकी रुच्छियों जैसे बागवानी कला का जो आपकी जैसे राष्टी सिख्छा नीती है उसमें पूरा इस्ट्रक्चर रखा गया है तो पहले बोलागी कि जब बच्चे स्कूल जाएंगे तो पहले उनकी क्लास या वस्ता या किताब हैं ऐसे कुछ नहीं होगा किवल दो साल तक वह बस जाके आराम से पढ़ेंगे तो उसी में यह सारी चीजें इंक्लीट की जाएंगी जिससे की बच्चे एक पॉस्ट्टिव वे में सोच सके और चीजें कर सकें ठीक है तो टीचर को सी तरह के से पूरा तयार किया जाएगा यहापे सारी चीजें पीडियो आपको दे दिये जिए इसमें आप डिटियल भ बनाया है कौन सी क्लास के लिए तो यह इंपोर्टेंट पॉइंट है एक दो तीन के लिए यह प्रोगरिक तवर पर चलाया जा रहा है वरत्वान दस्तावेज जो NPE है राश्टिये सिख्षा नीती सौरी NEP 2020 ठीक है तो उसमें बोलाएगे कि जब बचत 6 साल का होता है तब उसका जो मस्तिस्क का विकास बहुत ही तेजी से हो रहा होता है तो यहां पे जब NEP के इसाब से 3 साल का बच्चा होगा तो वो स्कूल इसका स्टार्ट हो एक टीचर के सरचड में ठीक है और फिर कि अगए एक दो तीन तक जाएगा तो इसलिए यह क्लास एक दो तीन के लिए रखे गई है कि वहां पे बच्चा जो है इन सर्क कहलियों पे थोड़ा थोड़ा सा डबलब होना स्टार्ट हो जाता है ठीक है यह दस्ता में सिच्चो पूरा सिच्चो को ही पहले ट्रेंड किया जाएगा उसके बाद वह बच्चों को इस चीज के लिए रेडित करेंगे और फिर उसका जो भी रिपोर्ट कारेंगे है वो बनेगा ठीक है इसके निपुन भारत की भी इसके कुछ गाइलाइंस रखेंगे निपुन भारत आपको पता है कि जो भारत की बच्चे हैं उनके अंदर भासाई और संख्यात्म को विकास कैसे करना है इन सब चीज़ों पर काफी ध्यान देता है मूल वह सिच्चा ए है तो कि खते हैं कि जब जड़ मजबूत होगी तो अपने आप से सारी तीने अच्छी होती चलिए आएगा इसके साथ पढ़ने लिखने और बुनियादी गड़ी संचालन करने में सच्चम होने के लिए बुनियादी कौसल हासिल नहीं करने से बच्चा ग्रेट टीन से आगे पार्ट करन की जटिलताओं के लिए तयार नहीं होताएगा निपुन के हिसाब से जब तक बच्चा सामान भासा नहीं सीख पाएगा अच्छे से और जो गड़तीय संचनाय हैं या फिर जो प्रारम भी गड़त होती है उसको नहीं सीख पाएगा जब टीन आगे जब तो पांच में आगे जब जाएगा तो उसको वह चीज और कथिल लगने लगती है आपने देखा बच्च जारा तक महत बगरा से काफी डरते हैं तो इसलिए यह सारी चीज रखी गई हैं यह सारी चीज जो बच्चा क्लास थीन में जाएगा तो उसके इसके आद three development goal हम लोग पहले भी बात कर चुने सबसे पहले आपका था health and well-being के ध्यान दिया जाएगा इसके बाद है आपका effective communication इसके आद जो learner उसमें काम कर रहे हैं वो सब ठीक हैं तो ये तीन goal हैं इसको भी आपको याद रखना है इसके आद holistic report card के क्या क्या aspects हैं वो हम लोग देखेंगी कि equitable हो इसके इंक्लिजिव हो ज्याइफूल holistic diverse knowledge equitable मतलब कि सारे बच्चे हैं उनको जिसको जितरी जरूरत है उससाब से teacher वो activity करा हैं क्लास में इतने बच्चे होते हैं ऐसा नहीं कि सारी एक ही विद्धी से सब सीख जाएंगे तो उसके लिए अलग अलग विद्धियों का उपयोग करें मतलब जिसको जैसी need है उसके एसाब से teacher उसको पढ़ाएं इसके inclusion का मतलब है कि सारे बच्चों को एक साथ पढ़ाया जाएं कि ऐसा नहीं है कि कि किसी बच्चे में जिसे दिव्यांग बच्चे बगरा हैं तो उनके लिए अलग से school है या class है ऐसा प्राभधान रखा गया है इसका joyful मतलब है हस के सीख है holistic मतलब संपूर विकास उनका हो इसका diverse knowledge का मतलब है कि अलग अलग तरीकों से अच्चों को सिखाया जाएं खीक है knowledge में इस सारी चीज़ें आपकी है skills competency पर ध्यान दिया जाए creativity हो इसके बाद कि कोई problem है तो उसको कैसे solve करना है इस चीज़ों पर भी ध्यान दिया जाएगे तो यह पूरे aspects दियेगे holistic report card जो आपका तयार होगा उसके लिए ठीक है इसके 4D framework for whole child अब यहां पर whole child क्यों लिखा है क्योंकि मैंने आपको बता है 360 degree assessment किया जाएगा assessment का क्या मतलब है whole yankan ठीक है 360 degree का मतलब है कि पूरी संपूर हर पहलू पर ध्यान दिया जाएगा ठीक है knowledge पे skills पे इसके character meta learning ठीक इन सारे पहलू पर ही ध्यान दिया जाएगा जो 21 सदी की education की need के इसाफ से काफ़ी important है तो आपको समय में आगा है कि PME विद्ध्या क्या है इसके वाद जो आपके HPC है holistic progress card इसको क्या बोलते हैं वादर उसमें क्या किया जाएगा 360 degree assessment मुल्यांकर किया जाएगा PM care और stars तो यह दोरों के बारे हम लग पढ़ेंगी कि यह चीजे क्या होती है जो आपके एक लब modern residency school है उसके लिए काफ़ी important है इसके अलावा डी ट्रकलेस्टी का exam होता है जे बीटी, टीजीटी, पीजीटी इसके लाव कोई भी teaching exam है क्योंकि education से relate करके सारी schemes होती है government की तो यह जितने भी आपकी teaching exam है ठीक है सारे में ही पूछी जा सकती है और अधर भी जो आपके परिक्षाएं होती है उसमें भी इनसे कभी-कभी question पूछ लेते हैं ठीक है तो सबसे पहले हम लोग देखनेंगे कि PM care जो scheme है वो किस लिए बनाए गए थी और यह कैसे work करती है इसके लिए बनाए गए थी तो यहाँ पर देख सकते है प्राइम मिनिस्टर सिटिजन असिस्टेंट एंड रिलीफ इन एमेरजेंसी सिटुएशन फंड अन्द एमेरजेंसी के टाइम पर जो एक फंड दिया जाता है किसी के हेल्प के नजरिये से तो उसके ही ऊपर एक बनाए गया है PM care ठीक है तो यहाँ पर देखते है कि क्या है यह में बनाए गया आपके बच्चों के लिए जिसे जो कोविट का टाइम आया था तब जिन बच्चों ने अपने माता-पिता कोविट की दवरान पे खो दिये थी तब यह योजना लागू की गई थी क्योंकि उसमें उनकी ध्यान दिया जाएगा उनकी पढ़ाई लिखा बच्चे हैं चोटे हैं तो माता-पिता से ही सबसे कनेक्ट होते हैं तो उसी सब को ध्यान में रखते हुए प्यम केर स्योजना चलाई गई थी ठीक है तो बच्चों के लिए प्यम केर स्योजना भारत के मानिये प्रधान मंतरी द्वारा 29 मई 2021 तो आपको डेट याद रखन होने वाली अबदी के दौरान अपने माता-पिता या कानूनी अभावक या दत्तक माता-पिता या जीवित माता-पिता दोनों को कोविट महामारी के कारत खो दिया था ठीक हैं तो ये किन बच्चों के लिए जिने माता-पिता खो दी है किसी अगर उनके माता-पिता पहले महामारी के वज़े से उनकी मरत्यू हो गई या किसी प्रकार से बच्चे जिनके उपर पूरे डिपेंट थे उनमें से दोनों को ही खो दिया है तो उनके लिए ही पीम केर्स योजना चलाए गई थी इसका उद्देश क्या था योजना का उद्देश निरंतर तरीके से कि माता-पिता उनके लिए करते हैं फिर माता-पिता की जगह तो कोई नहीं ले सकता है लेकिन फिर भी यह फाइनेश užट इमोशना सपोर्ट ठीक्षा के सिक्षा इस्पार रखती हैं उन्हें सिच्छा के मात्怎么了 से ससक्थ बनाना 23 वर्स इसलिए पहुंचने पर वित्तिय सह तो तब तक बच्चे अपने खुद डिपेंड हो जाते हैं इस इख्जाब से तो 23 वर्स आयू रखीगी तो यह भी कुस्षिन मल सकता है कि कितनी साल तक के बच्चों को लिए पीम केर्स में लाब मिल सकता है तो 23 वर्स के लिए ठीक है इसके बच्चों को किन कि चीजों पर ठिया जाएगा उनको भीतिय साहता दी जाएगी उनको पैसे से सपोर्ट किया जाएगा सबी बच्चों के लिए 10 लाख होपए की रासी दी जाएगी इसके अध्भोजन और आवास के लिए सायता बच्चों के लिए रहने की विवस्ता की जाएगी ठीक है उनकी खाने पीने पर ध्यान दिया जाएगा और अच्छा खाना दिया जाएगा जिससे वह हेल्दी हो सभी बच्चों का उनरवास मतलब उनके लिए रहने के लिए घर वगएरा सारी चीज़े प्रवाइट करवाई जाएगी ठीक है तो यह सारी योजनाई थी जो चलाई गई थी जब कोविट के दौरान विच्चों ने माता-पिता हो दिये थे उनकी वज़ए से ठीक है इसके और क्या चीज़ें इसमें की जाएंगी इसकूली सिच्छा के लिए सायता अब उनकी पड़ाई लिखाई भी पूरा ध्यान दिया जाएगा क्योंकि आपको पता है जो आप आइटी एक्ट है राइट टू एजूकेशन उसमें बोला गया है कि 6-14 साल के बच्चों के लिए तो उस चीज़ को भी यहां पर लावू किया गया है ठीक है और आइटी से एक कुस्टन और भी बनता है कि वहां पर आप लोगों से पूस लेते हैं कि एक तो 6-14 साल तक की बच्चों के लिए होता है अगर पूसने कि दिब्यांग बच्चों के लिए किस उमर तक होता है त तो कितना होता है 6-18 वर्स ठीक है यह सीज़ आपको याद लख लिए इसके बाद है कि उच्छा के लिए साहता दी जाएगी उनको कह सकते हैं कि लोन वगारा की विवस्ता की जो एजुकेशन लोन होता है अगर वो हायर इस्टुडी में जाना चाते है तो उसके लिए लोन पढूशन लिखाए पर ध्यान दिया जाएगा इसके अलावा और सब चीज़ों पर ध्यान दिया जाएगा इसके बाद है आपका चात्रवत्ती स्कूल जाने वाले सभी बच्चों 1-12 के लिए प्रतिवर्स 20,000 रुपे डिये जाएगे ठीक है चात्रवत्ती कितनी दी असानी से कर पाएं ठीक है इसके वाद है डेडिकेशन मतलब यहां पर बताएगी है कि में जो पीम केर्स योजना चलाएगी है उसका किन-किन पहलियों पर ज्यादा ध्यान देने की बात की गई है ठीक है तो हम लोग यहां पर देख लेते हैं किसी भी प्रकार की आपातकारी पूरा पीम केर्स फंड भी बनाई गया वहां पर जैसे जो भी लोग बच्चों की मदद के लिए आगे आना चाहते हैं कोई मदद करना चाहता है। ठीक है किसी प्रकास से उनके लिए कुछ घर रहने के लिए देना चाहते हैं ठीक है इसके अलावा उनकी हेल्थ के लिए कुछ करना चाहते हैं उनकी पढ़ाई के लिए कुछ करना चाहते हैं तो सारी चीजों का एक PM Care Fund बनाये गया है जिसमें वहाँ पे आप आराम से पूरे सही ओके साथ चीजे कर सकते हैं ठीक है इसके बाद आम लोग देखेंगे की fund दे सकता है pem case fund trust दिल 27 मार 2020 को नई दिल्ली में पंजी क्रार अद्मियां 1998 के तरे पंजी क्रत किया गया था थीक है तो यह जो trust है इसको पंजी क्रत भी किया गया था कब 27 मार 2020 को ठीक है इसके एवन महिला एवन बाल विकास मंत्राले बच्चों के कल्यार की देखवाल के लिए नोडल मंत्राले है अब ये जो भी PM केर्स आता है ये कौन से मंत्राले में आता है महिला एवन बाल विकास कल्यार मंत्राले ठीक है मंत्राले को हित भारग मंत्राले राज्यों जिला प्रसासर के सहयोग से बच्चों के लिए पीम कियर स्योजा के संचालन की जिम्मेदारी सौपी गई है तो महिला यवं बाल विकास मंत्राले जो है आपका वो इस चीज पे काम करता है क्योंकि वैसे भी बच्चों की जितने भी आपने पढ़े एक्ट हैं हम लोग पढ़ चुके हैं और पिछली भी जो भी हम लोग योजनाय पढ़ चुके हैं जाहतर किसमें आते हैं बुमें एंड चाइल वेलफेर ठीक हैं मिनिश्ट्री ओफ बुमें एंड चाइल वेलफेर तो आपको यह चीज भी याद रखी हैं कि किस मंत्राले से यह सारी चीजें जुरी होती हैं जो बच्चों से रिलेटेड होती हैं ठीक हैं तो समझ में आगया पीम केर्स किस लिए ब सिच्चा मंत्रारे से यह आता है इस्टार्स अब इस्टार्स है क्या यह चीज हम लोग देखेंगे सबसे पहले जिसकी आपको फुल फॉर्म पता होनी चाहिए तो इस्टार्स के मतलब है इस्ट्रेंथनिंग टीचिंग लर्निंग एंड रिजल्ट ऑफ स्टेट्स ठीक है इसको बोला गया इस्टार्स राज्यों के लिए सिच्चड और परिडामों को मजबूत करना इस्टार्स परियोजना को अक्टूर्ज दोजार बीस में करविनेट दारा अनमोधित किया गया था जिसे केंदर प्रियोजित प्रियोजना के रूप में लागू किया जाना था ठीक है, रिल्ड समझोते पर हस्तासर करने के बाद इस्टार्स परियोजना 23 फरवरी 2021 को 5 साल की अवदी यानि विद्धिय वर्ष 2024 तक प्रहावी हो गई तो आपको यह ची जाद रखनी है, इस अनमोधित कब किया गया था? अक्टूबर 2020 में इसके भी लागू कर भुगा था? 23 फरवरी 2021 को 5 साल की अवदी के लिए ठीक है, दो हजार चौविस पचिर तक यह अभी चल रहा है, ठीक है, इस्टार्स परियोजना 6 चिनित राज्यों में कारवेंग की जा रही है, जैसे अभी याँ आप कितने में चल ल आपको याद रखनी है, ठीक है, यह समगर शिच्छा, और केरल, ठीक है, इस्टार्स कारवेंग को समग सिच्छा से अलग किया गया है, जिसमें योजना के उन तक्त्यओं पर ध्यान किया गया है, जो सीज़े तोर पर इस्कूली सिच्छा में ब्रद्धी में समल्धन करते तो इस्टार्स पर्योजना एक तो आपके छे राज में हुई है वो राज आपको याद रखने पूछ सकते हैं ऐसे भी पूछ सकते हैं कि जिसे आपको जो राज इसमें इसमें पूछ सकते हैं एक आपको ऐसा आपसन दे सकते हैं जो राज इसमें नहीं है तो यह चीज आपक योजना को स्कूली सिच्छा साक्षत्ता विभास सिच्छा मंत्राले के तहत एक नई केंद्र प्रयोजित योजना के रूप में लागू किया जाएगा उद्देश और फोकस ये गुडवत्ता अधारी सिच्छर परणामों के राश्टिये सिच्छा नीती 2020 के उद्देश के स संरेखित हैं 2020 की जो भी नेतियां बनाए गई है उसके हिसाब से ये काम करेगा इसके बाद जो आपकी इसमें राश्टिये सिच्छा नीती में तो आपको पता है क्या कि चीजें आपका एफलन आता है ठीक है एक पीम इविद्द्या था जो हम लोग पढ़ चुके हैं जित सेखित करना साइन्टिफिक क्रियेटिविटी बढ़ाना इसका में उद्देश रहेगा ठीक है इसके में इसके एरिया क्या रहेंगे एक तो पहुच और प्रतिधार ऐसे से रिटेंचन सिच्छा का अधिकार ठीक है गुडवत्ता सिच्छक सिच्छा और प्रसिच्छ को भी सीखने का इंवार्मेंट है उसको अप्रेट करते रहें जैसे जैसी आपकी जो 21 सदी की स्किल्स हैं उनके एकॉर्डिन ठीक है जो आपकी है नेशनल एजुकेशन पॉल्सी जिन पहलों पर ध्यान देती है यह भी उन सब पर ध्यान देगी ठीक है इसके मेजर कंपोन लागू किया गया है तो अभी किसमें हुए छे राज में यह लागू हो गया है ठीक है ठीक है और टीचिंग लर्निंग प्रोसेस की जो भी है उसको और अच्छा मजबूत करना ठीक है और एन एपी की जितनी भी चीज़े है एफलन है ठीक है और आपका विद्धिया है इसके बाद दीच्छा निष्टा ठीक है बहुत सारी इसके इसके इंसाफ को पढ़ाई भी गई है तो उन सब पहलों पर ध्यान दिया जाएगा तो अभी यह कहां पर लागू हुआ छे राज्यों में यह लागू हो गया ठीक है बच्चों में एक साइंटिफिक अप्रोच को डवलब करना में इसलिए यह बनाया गया है ठीक है ठीक है और से लोग तो पता होगा क्या होती है इसके अलावा भी हम लोग देखेंगे प्रबंध पोर्टल क्या है और यह क्यों बनाया गया और कैसे इस पे काम करते हैं इसके अलावा डी ट्रपल एस भी की है टीजीटी पीजीटी यूजीशी नेट में जो आपका टीचिंग अप्टिट्यूट है और आइसीटी वहाँ भी कुछे जा सकते हैं इसके आप चंडीगर में जेवेटी की प्रेकंसी निकली रही है या फिर कोई भी अधर आपका ट लिक्षा एप है वहाँ पर इस चीज की प्रवंद किया गया है यह में QR कोड वाली बुक होती है आप कोई भी यहां पर देख सकते हैं QR कोड स्कैन करेंगे तो आप अपने मोबाइल पर या लैप्टॉप में कहीं भी बुक जो भी है उसको पढ़ सकते हैं और इसका पूरी इंडिया में कहीं भी कैसे भी आप इस चीज़े से को सकते हैं तो यह जो एटीवी बुक्स हैं इनका क्या काम है कैसे यह वर्क करती हैं हम लोग देखेंगे और कैसे हम लोग इसका यूज कर सकते हैं ठीक है कुछ नए टर्म ही यूज हुए है जो जाए लोग को नहीं पता होते हैं में जो टीचर्स है वो लोग यूज करते हैं तो पता होता है बाकी हम लोग यहां पर देख लेए ठीक है तो यह हितकारक QR को स्कैन करके डिश्टल सामगरी तक पहुंच सकता है अब आप QR कोड इसकैन करें जिसे आप Paytm चलाते हैं गूगल पे सलाते हैं तो QR कोड इसकैन करते हैं आप payment कर पाते हैं ठीक उसी प्रकार से ये पूरा प्रबंद रखा गया है ठीक है तो यह बुक्स आप पढ़ सकते हैं और यहां पे आप देख सकते हैं यह किसलिए बना क्या है कि कोई भी बच्चे है अगर कहीं से वुक्स नहीं ले पा रहे है और क Kirby दिक्रत है उनको तो क्यो और कोड करके वो अपनी सामगरी पड़ सकते हैं अपनी देख सकते हैं यहां पर आपको फ IP यल tomar क्रवाइड कर यह ठीक है, teacher की resource है, इसमें doubt resolution है, आपको कोई doubt है, वो भी आप पूछ सकते हैं, अब जैसे ये book है, यहाँ पे दिखाएगे, यहाँ पे QR code है, ठीक है, तो इसको आप scan करेंगे, तो अपने mobile में सीधे digital book आप देख पाएगे, ठीक है, और क्या instant relevant trusted help energized test book with QR codes, तुरंत आपको सामग गये होंगे न, और इस सबको, इसमें रखे जो आपको दीख्चा है, आप है, हम लोग पढ़ भी चुके है, तो वहाँ पे इस सखी बात की गई, वहाँ पे भी हम लोग ने इसकी बात की ठीक है, यह e-content student और teacher को connect करता है, FLN है, virtual lab है, आपके adult education, सबको कहीं नगी connect करता है सब से लिए काफी important भी है, ठीक है, तो जब हम लोग QR को scan करेंगे, तो हमको digital test group मिलेगी, DTV पारबरी मुद्रित पुस्तकों की electronic संस्क्रण, जिनने e-part पुस्तक या e-part पुस्तक की रूप में जाना जाता है, e-text book या text, ठीक है, तो समझ में आगया होगा, कि हम लोग QR से e पुस्तक पुस्तक देख सकते हैं, उन्हें संगत device की माद्यम से download, print या online access किया जा सकता है, उन्हें download भी किया सकता है, print भी किया जा सकता है, या फिर online आप देखना चाते हैं, तो वो भी online पढ़ना चाते हैं, वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है, और इसकी resource यहाँ पर दिखा अधिया के द्वारा बहुत ही interactive way में चीजें सारी इसमें दिखाएगे हैं, ठीक है, इसका अपयोग अकेले या संयोजन में किया जा सकता है, तो यह सारी चीजें वहाँ पर हो सकती है, अब इसका main देखो यहाँ पर दिखाएगे कि कैसे कान को लोग इससे ज्यादा benefit उठा कैसे कंडेक्ट करवाना, कैसे क्या करना है, सारी चीजें, इसका वर्चूल लैब हैं, आप जैसे chemistry का practical करते हैं, या physics की कोई चीजें हैं, तो वह पूरी virtual lab दिखाएगे हैं, आप वहाँ पर अच्छे से समझ सकते हैं, कि जैसे माँ लोग कोई chemistry का experiment आपको देखना है, ठीक आप देखते होंगे, जिसे mall बगएरा में जाते हैं, तो वहाँ पर लिखा होता है, virtual reality, कोई भी आपको specs ऐसा दे दिया जाता है, जिससे आपको लगता है, कि आप भी उस चीज में सामिल हैं, इस पकार की चीजें होंगी, और में student, teacher, parent, इन सब के लिए ये बनाए गया है, जिसमें images भी होंगी, audio, video, clips होंगी, interactive game है, worksheet है, parent, handbook है, ठीक है, इसके अलावा सबसे ज़्यादे इंपोर्टेंट, जो disabled child है, special need, इनको special need की आवस सकता है बच्छों को, उनके लिए भी यहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे प्रवन रखे गए हैं, तो ये पूरा है system, classes होंगी, वहाँ पर, जिससे आप लोग देख रहे हैं, यहाँ पर यह sign language का use करके teachers पढ़ा रहे हैं, क्योंकि यह teachers भी उससे पड़े हुए होते हैं, और पीछे background में जो भी बता रहे हैं, वो सारी चीजे आपको video के मार्देर से भी दिखाया जाएगा, तो क्या होगा, design for learning, इस प्रकार से यह design पूरा framework किया गया है, इस दीख्चा जो app उसमें कैसे use कर सकते हैं, mobile के द्वारा भी आप कर सकते हैं, application दीख्चा का download करेंगे, उसके वाद वहाँ पर सारी चीजे आपको provide कर वी दे आएंगी, इसके वाद पोर्टल जो दीख्चा पढ़ाया था, आपको पोर्टल ओपन करके भी दिखाया था, वहाँ से भी आप कर सकते हैं, इसके वाद QR code, तो यह सारी सुबदाएं दीख्चा एप में दी गईए, ठीक है, तो यह है, जिसे आप पहले download करेंगे, दीख्चा एप को अपने device पे, laptop में, या computer में, या फिर अपने mobile पे, इ इसमें होगे, ठीक है, तो यह था आपकी, इनराइजड बुक, मतलब जो QR code के आधारित चीजें बिखाई गए, डिश्टल कंटेंट आपको कैसे दिया जाएगा, वो, ठीक है, वह सिंपल सा है, आपके बस एक दो बार देखिन, तो समझ जाएंगे, इसके बाद लोग बात हैं, और किसके अंदर किया गया था, यह समझ सिच्छा अभ्यान जो चलता है, उसके अंदर यह चीजें किये गई, तो इसमें कहा है कि जिसे भी स्कूल में पढ़ा रहा हैं, जहां भी गवर्मेंट में, KBS में, NBS में कहीं भी, तो प्रभंध पोर्टल में उनका पूरा प् प्रवंध किया जाएगा, कहीं पर कोई चीज की कमी है, तो तुरंत उसको वहां पर कोची अगलेवल करवाए जाएगी, तो सबसे पहले तो आपको प्रवंध का फुल्पॉम पता होना चाहिए, प्रोजेक्ट, एप्रेजल, बजिटिंग, एचीवमेंट्स, एंड डेटा हैंडिलिंग सिस्टम, ठीक है, मतलब बजट से लेके, इसके आपके जो भी ब्लैक बोर्ड है, देखो यह टीचर है, यहाँ पर सारी यह बताएंगे, वहाँ पर पुरा डेटा फिल करेंगे, क्या क्या चीज़ें हैं, क्या क्या नहीं है, ठीक है, और यह कौन से मंतरा लेक हमारी के कारण बच्चों के डेटा को संक्लित करने के लिए एक ओनलाइन मॉडूल विखसत किया है, ठीक है, जो भी बच्चे ड्रॉप आउट हुए हैं, किस वज़े से हो रहे हैं, क्या कारण है, क्या चीज़ें हम लोग और कर सकते हैं, उन सब का प्रवंद करने के लिए ये प्रवंद पोर्टल उपन किया गया है, ये कित्री डेटा को समख सिच्चा के प्रवंद पोर्टल पर विशेश प्रसेस्चर के अंदरों के साथ मैप किया जाएगा, ठीक है, तो हाँ पे सारा डेटा रहेगा, उसके हिसाब से सारी चीज़ें खरी जाएगी, जिस भी आव सकता है, अगर कुछ स्पेसल ट्रेनिंग किया हुए सकता है, तो स्पेसल ट्रेनिंग दी जाएगी, प्रवंद प्रोजेक्ट मुल्यांकर बजटिंग उपलब्दियां और डेटा हैंडलिंग सिस्टम दक्षता बढ़ाने, इस्कूली सिच्चा के लिए केंद प्रियो कितने बजट और लगाए जा सकता है, ठीक है, इसके जो भी डेटा है, फिजिकल कीजिए, जो भी है स्कूल में, जिसमें आपको बता है, लाइब है, लाइब्रेरी है, स्टेशनरी का कुछ भी है, जैसे अगर रेजिदेंशल स्कूल है, तो हहां पे हॉस्टल में सारी जो विद्धिये संबन में सिस्टम को पार दर्स्ता और सटीकता रखना है, ठीक है, कार्यानवन के लिए धनकी वास्तिक आप सकते है, या अधिक सटीक आकलन करने में सच्छा मराने के लिए विद्धिये प्रबंध प्रणाली को सिर्वस्तित किया गया था, मैं ये फाइनेंस के साथ उपियुक प्रवेश की सुफधा प्रदान करेगा, ठीक है, साथी, सोला से इठारा वरसाई बच्छों के स्कूल से बाहर के जाने को ओपन डिस्टेंज लर्निंग मोन के मांद्या से अपनी सिच्छा चारी रखने के लिए पहली वाय दोजार एक्किस बाइस में व तो यह प्रवंध समझ में आगया, आपको प्रवंध पोर्टल किस लिए है, ठीक है, और गूगल पर भी आप प्रवंध पोर्टल ऐसे ओपर करेंगी, तो साथा कुछ आ जाएगा, तो मेन यह टीचर्स के लिए, लेकिन आपको थोड़ा सब आइडिया होना चाहिए, मेन इसकी फुल फॉर्म क्या है, इसके किस मंत्राले में आता है, और किसके अंदर यह चलाएगा है, कब इसकी में स्टार्ट हुई थी, ठीक है, तो और किन-किन चीज़ों पर मेन फोकस किया गया है, बस यतना आपके एक्जाम के लिए इंपोर्टन है, बाकि मेन यह टीचर्स के लिए ही है, उनका ज्यादा है, आज अब बात करेंगे कि चाइड लाइन 1098 नंबर एक है, तो वो किसलिए बनाए गया है, बच्चों की पुरी सेफटी के लिए उपस 24 घंटे वो लोग इस चीज में रहते हैं, कि कोई भी बच्चा कहीं भी कैसी इसकिती में है, तो उसक कैसे हेल्प की जाए, बस आपको ये नंबर याद रखना है, 1098, ठीक है, तो छोटा सा टॉपिक है, लेकिन काफी इंपोर्टेंट है आपके लिए, तो कि ये हो सकता है, इससे कुछ कुछ पूछ ले है, यही पूछ ले की चाइड लाइन के लिए कौन सा नंबर है, जो इसके जो भी नियम है, कानू है, जिसलिए ये बनाया गया, सब इसमें तत पर रहते हैं, तुरंत कोई भी समझ है, इसको सॉल्व करने के लिए, ठीक है, काफी इंपोर्टेंट क्लास है, आप लोग अच्छे से देखेंगे, एक बर बस आप क्लास देखेंगे, तो आपको अच्छे से समझ्या जाएगा, ठीक, तो इसको क्या है, चाइल्ड हेल्फ लाइन नंबर में इसका है, कि बच्चों की सेफटी के लिए, अब आप स्कूल से रिलेटेड है, तो ये जितनी भी आपकी टीजीटी, पीजीटी, बाइस प्रेंस्पल, या प्रेंस्पल, या फि या जारत भर के लाखों बच्चों के लिए आसा संचार करता है, ठीक है, मतलब एक हेल्फ लाइन नंबर है, कहीं भी कोई बच्चा कर कोई दिक्कत में है, तो वो बस खैसे भी या कोई उसके संपर्क में आ रहा है, जिसको उसकी हेल्फ करनी है, तो ये नंबर डायल करके इसको बता सकता है, जो भी आपकी जितने एक्ट है, ठीक है, चाइल्ड मोर्टिलिटी रेट का सिस्टम है, उससे संब्देद कोई चीज है, ठीक है, बच्चा आपको किसी भी स्किति में अगर दिखता है कि परिशान है या दुखी है, या बच्चा खुद भी इस नंबर पर कॉल करके संब्द कर सकता है, ठीक है, यह साहता और साहता की आवसकता वाले बच्चों के लिए दिन में 24 गंटे वर्स में 365 दिन निसुल्क आपात कालिंग फोन सेवा है, ठीक है, ठीक है, तो 24 गंटे होता है, पूरे टाइम अवलेवल होता है, ठीक है, हम ना केवर पता चला है कि किसी बच्चे का जो हम लों ने एक पढ़ा था, जिसमें बच्चों को बेच दिया जाता है, तो इस पतार से कोई चीज़े दिखती है, ठीक है, तो यह नंबर काफी helpful होता है, तो जिन बच्चों के मावाब नहीं है, उनके साथ ऐसा कुछ हो रहा है, तो उन 30,000,000 से अधिक बच्चे हैं, जो इसमें जुड़े हुए हैं, जुड़े मतलब कि यहाँ पे हैं, जिनकी देखवाल इसके द्वारा की जा रही है, ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, गिब देम अ हेल्पिंग हैं, एल्प देम रीच सेफ हैं, पतलब इनकी चाइड लाइन इंडिया फाउंडेशन CIF पूरे देश में चाइड लाइन 1098 सेवा की स्थापना प्रवंद और निगरानी के लिए केंद्रिय महिला एवं बाल विकास मंत्राले की नोडल एजेंसी हैं, तो यह सब यहाँ पे है कि किस मंत्राले से यह आता है, तो केंद्रि महिला एवं बाल विकास मंत्राले एग्नोरल एजेंसी हैं, वो इस पे काम करती है, ठीक है, CIF देश वर में चाइड लाइन सेवा इस्थापित करने, सेवा वितरड और वित्त की निगरानी, प्रसिच्चर, अनुसंधान और दस्ता वेजी करण, इसके अज्यागरुकता प प्रसिच्चर या फिर और भी जो चीजें मेडिकल से रिलेटेड या कुछ भी तो सारी चीजों की विवस्ता की जाती है, ठीक है, अब यहां पर बैक्ग्राउंड थोड़ा से देखेंगे कि क्यों यह बनाया गया, कहां पर सबसे पहले इसकी बात हुई थी, तो चाइड इसकी इस्थापना सुसरी जेरू बिली मोरिया ने की थी, जो उस समय जो चाइड इसकी प्रोफेसर थी, ठीक है, सुसरी बिली मोरिया ने रेलवे स्टेशनों या मुंबई के रहन बसेरों में रहने बच्चों के साथ बाचीत करना सुरू किया, दिरे दिरे संकट किरत इसी भी समय उनके संपर में आने लगे या संपर करने लगे, ठीक है, तो जो रेलवे के साइड में देखा आएगा कि बहुत से बच्चे हैं, जो रहते हैं, इनके घर नहीं है, परवार नहीं है, ठीक है, कोई सहारा नहीं है, तो उनसे इन्होंने बाच्चीत की फिर दिरे इन्होंने बच्चों की मदद करना स्टार्ट किया, तो वहीं से ये सब चीजों की सुरुआत होई, ठीक है, इसके तहाला कि सुसरी बिली मोरिया जरूरत मन्द बच्चों की कॉल का उत्तर देते समय अपने काम में वैता मिली, लेकिन उन्हें एहसास हो कि मदद की जरूरत वाले सैक्रों बच्चों को जवाब देना उनके लिए संबब नहीं है, तो बहुत सारे बच्चों से जब करनेक्ट होने लगे तो उन्हें लगा कि एक वो अकेली ही बहुत सारे बच्चों कैसे हेल कर सकती है, इसलिए ये सब को ध्यान में रखते हैं, उन्हें पूरा एक इंडियो टाइप का चलाया, ठीक है, जिसमें उन्हें का जो लोग इन सब में आना चाते हैं, बच्चों की हेल करना चाते हैं, या समासिवा के उद्देश से ही रहना चाते हैं, तो वो सब लोग इसमें जुड़ेंगे और सब हेल करेंगे बच्चों की, और उन्हें कहीं स तो उन्हों सबके लिए ही उन्होंने ये पुरी योजना बनाई और इसको शुरुआत की ठीक है इसके बाद है यहां पर डाइल 1098 1098 डाइल करके ठीक है फिर क्या वाद है यह आपको सहता की वह और फिर 60 मिनट के अंदर यह कुछन भी पूछा जा सकता है कि कितने मिनट के अंदर चाइड लाइन टीम है वह कितने मिनट के अंदर आ जाती है मझा एक घंटे में वह उपस्त हो जाती है ठीक है और बच्चों के लिए अलग से रिहाइवलेशन इंस्टिट्यूट भी खोले गए यहां पर उनको गाइडेंस और कांसिलिंग भी दी आती है अगर वो किसी बीमारी से या मांसी किसी चीश से ग्रस्त हैं तो उन सब का परी प्रापधान किया गया है ठीक तो आप इसमें ध्यान दिया जाता है ठीक है तो आपको में यह नमबर याद रखना है 1098 अब जो हॉस्टल वॉर्ण की पोस्ट है आप टीचर है आपके संपर्क में भी बच्चे ही रहेंगे उनके साथ भी कोई भी किसी पतार की कुछ चीज होती है याप कभी-कभी ऐसा ह होता है जैसे कि कहीं आप संस्ता में काम कर रहे हैं ठीक है बहुत सारी चीज़ें ऐसे होती है कि आप खुलके नहीं बोल सकते हैं बहुत सार ऐसा एंवायर्मेंट हो जाता है बहुत जगा होता भी है अगर आपने कहीं काम किया तो आपको यह सब चीजों का experience भी होगा तो आप इस नमबर पर कॉल कर सकते हैं ठीक है आपकी जो पैचाने इसको भी गोपनी रखा जाता है ठीक है तो यह बहुत अच्छा सिस्टर बनाया है सरकार ने इसकी वाद इनका उद्देश ही है कि बच्चों की सुरक्षा करना उनकी सुरक्षा की पूरी गारेंटी देना उ के अधिकार और सुरक्षा सुरिश्चित करना ठीक है और यहां पे 40 CS मॉडल विए कनेक्ट कैटलाइज सायोग और संचार वए प्रणाली है जो हमें हर साल अधिक से भी बच्चों तक पहुंचने में सच्छा मनाती है तो इनका पूरा अब तो पूरा एक कह सकते हैं कि ने जो आज फिल टेक्नलोजी यूज हो रही है उसका भी उपयोग करना चाहिए बच्चों से जुड़ने के लिए उत्प्रेहरित करें सक्रिय वकालत के मातने से सिस्टम को आगे बढ़ाएं जो भी वकील प्रोफेशन में हैं वो भी इस सब का यूज करके और इस सिस्टम को सागर active करें सद्विए लिए बच्चों के अनकूल समाज बनाने के लिए बच्चों राज नाघरिक समाच, कोपरेट उ समदाय के बीच प्रयासन को एक कि रत करें आज ऐस समदाब करें संद्भाभावी सं protecting शड को बनाएं तो उसी कहा है आप भी किसी रूप में सयोग कर सकते हैं तो ये पोक्सो के अंदर भी ये सब चीजें रखी गई हैं 1098 जे 24 गंटे निसुल्क होता है उम्र कितनी उम्र 18 वर्ट से कम है और आप मुसीवत में हैं अथ्वाद दुविदा गरस्त या संकट में हैं तो डायल करें तो आपने पोक्सो एक पढ़ा था उसके अंदर भी ये सब चीजें का भी बात की गई है और ये सब चीजें का ध्यान रखा गया है थीक है इसके गाइडिंग एकशन क्या क्या होते हैं कि हर कौल जो कितनी भी कौल आती सारी इनके लिए बहुत महत्पूर होती हैं बिना किसी उसके ये तुरंट वहां पर अबलेवल होते हैं किसी भी रूब में ठीक है जिसे रेलवे में हैं तो रेलवे जो परमचारी है व करके वे बच्चें को सामिल करना इससे बच्चें भी सारे सामिल होते हैं जैसे बच्चों से इस चीज इसना कुछ होता है तो आप भी कॉल घुर लिए कर सब का सिस्टम भी रखा गया है कि बच्चे अराम से अपनी बात खुल के कह पाएं हम बच्चे को समस्या की पैचान करने और समाधान प्यार करने में मदद करने के लिए करकर हस्चे प्रिकरिया में सामिल करते हैं हम कभी भी उनकी सहमयत की बिना उन पर कोई निर्णा नहीं ठोकते हैं ठीक है हमें सुने शित करते हैं कि बच्चे को ठीक ठाक पता हो कि चाईड़ाइन क्या है पेस्कस करती है और क्या नहीं है ठीक मदल्ब बच्चों को सही से जानकारी देना एसा नहीं के अब कुछ लोग ऐसे ही बहुती ही चाईड़ाइन के नाम फे भी गलत ठीजों का उपियोग करते हैं सारी चीजे कर सकते हैं बच्छों के साथ तो उनको सही से स्कूल में ही सारी चीजे बताई जाए्या आप ठَّॉंटल गॉर्ड than हैं तो आपIs बच्छों को बताईए क्या क्या चीजों होती है जिससे कि वो अच्छे से समझे और जाने क्या सही है क्या गलत है ठीक है इसे चाइड लाइन अकेले काम नहीं कर सकती इसको क्या मतलब है कि चाइड लाइन जितने भी लोग इसमें है तो अकेले तो कोई खुले हुए हैं, वो सब मिलके ही काम करेंगे, तब इन सब को बचाया जा सकता है, बच्चों की safety की जा सकती है, ठीक है, इसके बाद पारदर्सिता जवाब देगी, आवसकता, पूरी transparency काम होगा, ऐसा नहीं कि, वही system बताएगी, कि ऐसा नहीं कि किसी ने कुछ पैसे दे दि ठीक है, और अंतराश्टी ये लेवल पर जो भी संगठन है, उनसे कैसे, तो ये बहुत बड़ा एक आप देख सकते की network है, 1098, इतने भी WHO है, सब है, सारे में ही इस चीज़ का प्रियोग किया जाता है, ठीक है, इसके partnership model है, तो जो बड़े-बड़े संस्थानों के सलाकार ह है, किसी field में, या फिर इसे medical से related कोई समस्या है, तो medical में कोई expert है, ठीक है, psychological लेवल पर counselling लेनी है, guidance लेना है, तो उनसे भी साजयधारी होती है, एक बच्चा है, उसको हम किस तरीके से अच्छा कर सकते हैं, अगर कोई दिक्कत है, उसको कैसे दूर कर सकते हैं, इस सब ची की जाती है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें है, में, topic छोटा सा है, लेकिन काफी important है, आप question पूछा जा सकता है, तो आप लोग एक बार देखेंगे, इसका मंत्राले याद रखना है, प्लस ये याद रखना है, कितने वर्स के बच्चे, 18 साल से कम के बच्चे हैं, ठीक है, और ये सबसे बड़ा पूरे वर्ड में एक protection network है बच्चों के लिए, ठीक है, नमबर कितना है, 1098, इसके बाद, इसके 753 local NGO partner भी हैं, जो इसके वर्क करते हैं, ठीक है, और जो भी लोग है, वालब पुलिस है, या कोई और लोग इसके काम करते हैं, तो वो 60 मिनट के अंदर वहां तक पहुंचने का पूरा उनका अफ्राबधान रहता है, ठीक है, तो इंपोर्टेंट है काफी, आप लोग भी मदद कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि पुलिस कर्मी है, वो ही मदद करेंगे, रेलवे के कर्मी ही मदद करेंगे, ठीक है, या फिर NGOS चल रहे हैं, तो आप कई के काम है, वो स 10980 आपको डायल करना है, अगर आपको अपनी पैचान नहीं बताने हैं, ठीक है, उसमें ऐसा कुछ नहीं कि आपकी पैचान बता नहीं है, ठीक है, उसके नोरल संगठन है, एक सैच्छिडिक संस्तान या गैर सरकारी संगठन है, जो समन्वे नोडल निदे सर्व द्वारा की जाती है, जो सैर इस तर पर बच्चों के लिए सुरच्छात्मग वातावरा सुनिच्चित करता है, इसके आपाटकालिन हस्ट्चेप के अंदर भी बने हैं, ठीक है, यह स्वैच्छिक एजनसियां जो चाइड लाइन के लिए कर देती है, जो आगे की हस्ट्चेप प्रक्रियाओं को अंजाम देता है, ठीक है, केंदर समनवेग एक टीम का प्रभंदन करता है, जो आपातकालिन मामलों में हस्ट्चेप करती है, आउट्रीच और नेटवर्किंग गत्विदियों का संचालन करती है, अब जिसे कोई ब कामले को ट्रांसफर कर सकती है, ठीक है, तो यहाँ पर यही दिखाए भी बहुत से, वहलब ग्राउंड लेवल से लेके पूरा इंटरनेशनल लेवल तक यह एजनसी काम करती है, ठीक है, इसके चाइड लाइन, सलाकार बोर्ड बगारा बने जिला, सलाकार समयती, वहलब ज जाके भी कर सकते हैं, यह तो आप कॉल भी कर सकते हैं, एंग्यों बगारा इसमें काम करते हैं, और संसादन संगठन भी हैं, जो तुरंत मदद के लिए आते हैं, जैसे आपने देखा है कहीं भूकम बगारा होता है, कोई ऐसे एक्टिविटी होती है, तो बच्चों को बच 1098, 24 गंटे उपलब्द रहता है, 18 साल से कम के बच्चे होते हैं, जितनी भी गवर्मेंट की संस्था हैं, सब इसके काम करती हैं, जाए वो अस्पताल है, जाए श्कूल है, जाए आपके कोई खेयंद रहे हैं, जाए उसके सारे ही इसके काम करती हैं, पोक्सो के एक्ट और कब लॉंच किया गया है, राष्टे सिच्छा नीति की तीसरी वर्स गाट पे प्रधान मंतरी नरेन मोदी जी के द्वारा ये लॉंच किया गया है, जिसका नाम है उल्लास, ठीक है, तो ये काफी इंपोर्टेंट है आपके लिए, क्यूकि ये अभी 2023 में ही लॉंच हु इसकते हैं, नभ भारस, साफच्छता, कारकरम, उल्लाब 15 साथ से अधिक वाले जो लोग हैं, ठीक है, जिनकी फाउंडेशन, लिटरेसी, नुमेरेसी, उल्लाब बुल्यादी सिच्छा इनकी कंप्लीट नहीं है, उनको सिच्छित करने के लिए में मोबाइल एप बनाए ग किया गया है, जिससे कि वहाँ पर जो भी क्लासेस हैं, जो भी टॉपिक हैं, जो भी कोर्स हैं, वो सबको वो लोग देख पाएं, तो इसको थोड़े हम लोग देखेंगे, इसके लिए 15 साल से जो उपर के लोग हैं, ठीक है, यह उनके लिए में बनाए गया है, और इसका य कि क्या है, में है आपका, कि जो 15 साल से उपर की लोग है, उनके लिए बनाए गया है, उनको भी साक्षर करने के लिए, तो उल्लास जिसका संचिप्त रुप समाज में सभी के लिए आजीवन सीखने को समझना कि वले एक एप नहीं है, यह एक परवरतन कारी उपकरण है, ज जो भी हमारी डिश्टर साक्षर तक चल रही है, आजकल उनको भी उस धारा में लाने के लिए, जो लोग मोबाइल से पेमेंट नहीं कर पाते हैं, या फिर मोबाइल का जो में यूज है डेली लाइफ में, वो सब नहीं कर पाते हैं, तो उनको यह सब चीज़ें सिखाने के ठीक है, इसका प्रात्मिक 12 लाग से अधिक द्रोपाउट शात्रों और व्यक्तियों तक पहुंचना है, जो अपच्वारिक सिख्चा तक नहीं पहुंच सके हैं, उनने सीखने की दुनिया में बापस लाना है, मतलब किसी वज़े से जिनकी पढ़ाई नहीं हो पाई है, उ उनको फिर से एजूकेशन के थिरू जोडने का काम किया जाएगा यहां पे, ठीक है तो भारा सरकार ने राश्टी सिख्चा नहीं थी, 2020 और बजट घोसरा वित वर्स 2021 बाइस के साथ संरेखित करने के लिए सभी के लिए सिख्चा, जिसे पहले वैस्क सिख्चा कहा जाता था, कि सभी पहलों को करो करने के लिए, 2022 से 27 के लिए एक नई केंदर प्रायोजीत योजना जिसका नाम क्या है, उल्लास को मंजूरी दे दिये है, संसादरों तक पहुंच बढ़ाने के लिए वैस्क सिख्चा के संपूर डायरों को कवर करने वाले ओनलाइन मोडूल भी इ इसलिए है, इसका अब्जेक्टिव क्या है, कि जिनकी बुनियादी सिख्चा नहीं हो पाई है, किसी कारणवस, ठीक है, तो उन लोगों तक पहुंचने के लिए, उन लोगों को साक्चर करने के लिए ये एप बनाए गया है, इस योजना का उद्देश ना केवल मूलबू साक्चरता और संख्यात्मक्ता का प्रदान करना है, बलकि 21 सदी के नागरिकों के लिए, आवस्यक अन घटकों जैसे महतपूर, जीवन, कौसल, वित्तिय साक्चरता, ठीक है, इसके बाद है आपकी डिस्टर साक्चरता, वाडिजिक, कौसल, अलब हेल्थ से रिलेटेड़ जो भी आप बगरा है, तो उनको कैसे यूज करना है, इसके बाद जैसे कॉमेर्सिल में किया है कि पेमेंट कैसे करना है, आपको पता है, आज सकल पेटियम गूगल पे कहीं कोई चीज़ लेनी है, तुरन इन सब चीज़ों का चल रहा है, और नॉर्मल ये सारे लोग प्राप करने की दरश्टे से बहुत सारी रोजगार है, जो ऑनलाइन के थुरू भी हम लोग देखते हैं, जैसे कौन सी वेप साहिड है, कहां पे इसे फॉर्म भरना, इन सब को अच्छा करने के लिए इन लोगों को इस एप के थुरू जोड़ा जाएगा, ठीक है, तो यह योजना देश के सभी राज के अंदर सासे प्रिदेशों में 15 वर्स उससे अधिक आयू के गहर साक्षरों को कवर करेगी, ठीक है, इसका कब तक रखा है, यह भी आपको दो हजार वाइस से, दो हजार 27 के लिए मूलभू साक्षरता का लक्ष, NIC, NCRT, NI, OAS के साहियोग से, ओनलाइन टीचिंग, लर्निंग असेस्मेंट सिस्टम, और वियोग करके प्रतिवर्स 5 करोल सिचारती, जिसमें एक सिचारती ओनलाइन सिचार अधिगम और मुल्यांकन के लिए आवस्यक जानकर यह से, नाम, जन्म, तिथी, लिंग, आधार, लिंग, मोबाइल नमर, आध को याद रखना है, और जो दीच्छा पोर्टल अमनों ने पढ़ा था, उसका यह गेटवे कह सकते हैं, कि उसकी जो चीज़ें, उसको कैसे पढ़ा जा सकता है, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखे, यह बनाए गया, ठीक है, कितने आईवर्ग के यहां से 15 से 35 को लड़के और लड़कियां भी सामिल है, इसमें ऐसी ओवी सी, मतलब सारे वर्ग को एक जगा सामिल करने के लिए यह रखा गया है, ठीक है, उसको ध्यान में रखे, यह बनाए गया है, मतलब सारे लोगों को ही इसमें इंक्यूट के रखे, सब लोग सिच्छा ग्रैड कर यह उद्देश में रखा गया है, ठीक है, यह आजादी के अपरोस मौस्तब की तरह भी मनाया जाएगा, ठीक है, जिसमें 50 लाग सिच्छों भी भागीदारी और बहुत सारे बच्चे जो भी जिन्होंने अपनी बुन्यादी सिच्छा ग्रैड नहीं की है, किसी वज़े से उन सबको सामिल किया जाएगा, तो यह था आपका उन लास जो एक्जाम में जरूर पूछा जा सकता है, आपकी जितने भी इस समय एक्जाम चलना है, जिसे केवियस का इंटर्व्यू भी चल रहा है, तो वहाँ बेपी, वहाँ पे भी यह सब पूछा जा सकता है, इसका ने यह 20 February 2019 को किया गया था, स्रीव प्रकास चावेद कर जो उस टाइम पे सिक्षा मंतरी थे, ठीक है, तो MHRD ने देश वर में Operation Digital Board launch किया है, यह आपको याद रखना है कि इसने MHRD ने launch किया है, ठीक है, Ministry of Education, जो अब नाम चेंज भी हो गया उसका, ठीक है, ODB का लक्ष प्रते एक अच्छा में Digital और इंटरेक्टिव बोर्ड रखना है, जो Operation Blackboard की तरज पे है, जो पहले Operation Blackboard चलाए गया, उसी की तरज अब Operation Digital Board चलाएगी, आजकल Digital सारी चीज़े हो रही है, तो इसलिए उसी के तरज पे यह टेक्नलोजी से जोड दिया गया, ठीक है, सेम वैसा ही है, जिसे आपका Operation Blackboard चलाए गया था, इसके फीचर्स क्या क्या है, 2019 के आगामी सत्र से पूरे देश में कच्छा नभी से आगे के सरकारी और जितने भी गैर सरकारी हैं, संस्तान हैं, उसमें सम्मेट Digital Board की सुरुआत की जाएगी, और जो UGC है, आपका HEI है, में ODB के कार्यानोयन की एजेंसिया होगी, ये इन तो चलाएगी, ठीक है, उसे उच सिच्छा वित पोसड एजेंसी, एक हीफा, जो हायर एज प्रदेशन में funding करती है, ठीक है, स्कूल इस्तर पर केंद सरकारदारा, राज और केंद सासे प्रदेशों के सहयोग से सभी सरकारी और जितने भी NGO बगरा है, प्राइवेट स्कूल से सम्में, ये ऑपरेशन Digital Board लगाया जाएगा, इसका उदेश एक कछा को Digital कछा में परवर प्राबधान रखा जाएगा इसमें, ठीक है, तो मेर यही है, यहाँ पर focus area क्या रहेंगे, जो भी इतने भी आपके यहाँ पर अप्लुग दे सकते हैं, other initiative है, दीख्चा है, आपका NPTL है, SM है, SM है, SM प्रभा है, DTS channel जो भी है, वो सब मिलके इस पर काम कर रहे हैं, उस सब का material यहाँ पर provide करवाए जाएगा, ठीक है, इसे की बच्चे को हम हर तरीके से, जो NEP ने 360 degree assessment की बात की है, उसकी हिसाब से, उसको चीजे पढ़ा पाएं, फिर उसका मुल्यांकन कर पाएं, उसको बच्चे को हर पहलू से तयार करने की बात की गई है, operation digital board में, ठीक है, मार् की जाएगी, तो छोटे-छोटे topic हैं, लेकिन आपको एक बार पढ़ना जरूरी है, में आपको date याद रखनी है, ठीक है, operation digital board, इसके बाद उल्लास, जो भी 2023 में ही किया गया है, launch कब, राष्टे सिच्छा नीती की तीसी बर्स घांट पे यह याद रखना है, इसमें 15 साल स 35 साल के लोगों पे पहले ध्यान दिया जाएगे, उसके बाद 35 साल से जो उपर के हैं, उनको भी ध्यान दिया जाएगे, इसका आपको motto जो tag line है, वो भी याद रखनी है, जन जन साक्षर, लस्थ सब लोगों को साक्षर किया जाएगा, इसका नव भारत साक्षर, कारकरम, और आजादी का जो अमरत महसब है, उसके अंदर भी इसको रखा है, यह क्या है, एक mobile app है, आप लोग यहाँ देख सकते हैं, ठीक है, इसमें जो भी दिख्छा, चीज़ें, कोर्स हैं, सब कुछ इसमें प्रोबाइट करवाए जाएगा, तो छोटे से topic है, लेकिन आपको प अहीं जो आजाएगा, यह करो बनाएगा जोगा है, इसमें प्रताश अपना प्यारों से जो बनाएगा.